बेविलोन का सबसे अमीर आत्मी लेखक जार्ज एस क्लासन हिंदियोड्योपुक डोट कॉम प्रस्तावना किसी देश की सम्रदी इसके नागरिकों पर निर्भर करती है यह पुस्तक सफलता के बारे में है सफलता का आर्थ है हमारे प्रयासों और योगताओं के फलसोरूप मिलने वाली उपलवदिया हमारी सफलता की कुंजी है उचित तैयारी हमारे काम हमारे वीचारों जितने ही बुद्धी मतापूर्ण हो सकते है और हमारे विचार, हमारे ग्यान जितने ही बुद्धि मतापूर्ण हो सकते हैं खाली पर्स का इलाज करने वाली इस पुस्तक को आर्थिक ग्यान की मार्ग दर्शिका कहा गया है दरसल यही इसका लक्षय है यह महतव कांख्षय लोगों को आर्थिक सफलता का इसा ग्यान देती है जिसकी मदद से वे धन हासिल कर सकते हैं उसे अपने पास रख सकते हैं और उससे जाड़ा धन कमा सकते हैं आगे के प्रष्टों में हम बेविलोन में चलेंगे जहां धन के मूलबूत सी धांद विक्सित किये गए थे जिनें आज दुनिया भर में जाना और माना जाता है लेखक यह आशा करता है कि इस पुस्तक में पाठकों को अपने बैंक अकाउंट में व्रद्धी करने अधिक वितिय सभलता पाने और मुश्किल वितिय समश्याओं के समाधान की पर रहना मिलेगी दुनिया भर के हाजारों पाठकों ने इसके बारे में यही राय व्यक्त की है लेखक उन सभी बिजनस एग्जिक्यूटिवस को धन्यवाद देना चाहते हैं जिनोंने अपने मित्रों, रिष्टेदारों, करमचारियों और सहय योग्यों के यह पुस्तक बड़ी संख्या में बांटी है इस पुस्तक को सफल लोगों ने पसंद किया क्योंकि ये सफल लोग भी इनी सिदान्तों की बदोलत सफल बने थे बेविलोन प्राचिन विश्व का सबसे दोलतमन शहर इसलिए था क्योंकि इसके नागरिक बहुत अमीर थे वे धन का मुल्य समझते थे वे धन को हासिल करने, उसे बनाए रखने और उससे अधिक धन कमाने के दमदार आर्थिक सिदान्तों पर अमल करते थे इन सिदान्तों की बदोलत वे दोलतमन बन गए और हम भी यही चाहते हैं जार्जेस कलासन बेविलोन का सबसे अमीर आत्मी लेखक जार्जेस कलासन हिंदियोड्योगुक डोट कॉम अध्याए एक अमीर बनने की इच्छा बनजिर बेविलोन में रत बनाता था इस समय वहे अपने घर के आहाते की दिवार पर उदास बैठा था वहे अपने खस्ता हाल घर और आंगन को उदासी से देख रहा था आंगन में एक रत अधूरा पड़ा था बनजिर की पत्नी बार बार घर के बाहरी दर्वाजे पर आकर जहांक रही थी अपनी पत्नी के देखने के अंदाज से वहे समझ गया कि घर में खाने को कुछ नहीं है और उसे जल्दी से रत पूरा कर लेना चाहिए वह जानता था कि इस समय उसे हाथ पर हाथ दर कर बैठने की बजाए हतोड़ा चलाना चाहिए कुलाडी से काट चाट करना चाहिए पॉलिस और पेंट करना चाहिए पहियों के रिम पर चमड़ा चड़ाना चाहिए और रत को ग्रहाग तक मौचाना चाहिए तभी उसे अमीर क्राक से पैसे मिल सकेंगे बहराल सुगठित और मांसल देवाला बंजिर डिवार पर अलसाई अंदाज में बैठा रहा उसका दिमाग बहुत मंद गती से काम कर रहा था कुछ समय से उसके मन में एक एसी उलजन थी जिसका उसे जवाब नहीं मिल रहा था युकरेटस नदी की इस गाटी में सूरज आम तोर पर शोले बरसाता था आज भी यह निर्ममता से शोले बरसा रहा था इस वज़े से बंजिर की बहों पर पसीने के मोतित चलचला आई थे जो बहे कर उसके सीने के बालों में गुम हो गए दूर उसे समराट के महल की उंची दिवारें दिखाई दे रही थी पास में निले आसमान को छूती बेल मंदिर की मिनार थी इतनी भव्यता की चाया में उसका छोटा सा घर था उसके आसपास कई और लोगों के भी घर थे जिनकी हालत उसके घर से भी जाड़ा खराव थी बेविलोन का यही माहूल था यहां भव्यता और मलिंता साथ साथ रहती थी यहां प्रचूर दोलत और बेहत गरीबी आसपास रहती थी आमीर और गरीब दोनों तरह के लोग शहर की सुरुकशात्मक दिवारों के भीतर बिना किसी योजना या व्यवस्ता के साथ साथ रहते थे बंजिर के पीछे आमीरों के रत शोर कर रहे थे ताकि जूते पहने व्यापारी और नंगे पैर चल रहे बिखारी रास्ते से हट जाएं बहराल जब पानी लाने वाले गुलाम सड़क पर नजर आते थे तो उन्हें रास्ता देने के लिए अमेरों के रत नालियों की तरफ हट जाते थे वे एसा इसलिए करते थे क्योंकि वे गुलाम समराट का काम कर रहे थे इन सब की पीट पर पानी की भारी मशकें लदी थी जो हंगिंग गार्डन में डालने के लिए ले जाई जा रही थी बंजीर अपनी समश्या पर सोच विचार करने में इतना खोया हुआ था कि उसके व्यस्त सहर के कोला हल को ने तो सुना और ने ही उसकी तरफ ध्यान दिया उसकी तंद्रा तभी तूटी जब उसे एक परिचित वध्ययंतर की ताने सुनाई दी उसने पलट कर देखा कि उसका सबसे पक्ता दोस्त कोबी पास में खड़ा है कोबी संगितकार था और इस समय उसका संवेदन सील चेहरा मुस्कुरा रहा था कोबी ने जुख कर सलाम करते हुए कहा देवता आप पर महर्बान हो मेरे अच्छे मित्र लेकिन ऐसा लगता है कि देवता आप पर पहले से इतने महर्बान हो चुके हैं कि अब आपको मेहनत करने की कोई जरूरत नहीं है आपकी खुश किस्मती देखकर मुझे भी खुशी हो रही है इतना ही नहीं मैं तो यह भी चाहता हूँ कि आपकी खुश किस्मती से मेरे भी किस्मत पदल जाए आपका पर्स जरूर भारी होगा क्योंकि अगर यह सिक्कों की वज़े से भारी नहीं होता तो आप रत बनाने का काम कर रहे होते महरबानी करके आप अपने पर्स में से दो सिक्के निकाल कर मुझे उधार दे दे मैं आज रात को सामंत की दावत के बाद उधार चुका दूँगा आपको पता भी नहीं चलेगा इस से पहले कि आपका उधार वापस लोटाएगा मंजिर ने उधासी से जवाब दिया अगर मेरे पास दो सिक्के होते तो मैं उन्हें किसी को भी उधार नहीं देता तुम्हें भी नहीं मेरे सबसे पक्के दोस्त इसका कारण यह है कि वे दो सिक्के मेरी जिंदगी भर की दोलत होते मेरी पूरी दोलत कोई भी अपनी पूरी दोलत किसी को उधार नहीं देता बले ही वह उसका सबसे अच्छा दोस्त ही क्यो नहीं हो क्या कोबी ने हैरान होकर कहा तुम्हारे पर्स में एक भी सिका नहीं है इसके बावजूद तुम दिवार पर बुत बने बैठे हो उस रत को पूरा क्यों नहीं करते तुम्हारी तेज भूख को शान्त करने के लिए बोजन कहां से आएगा तुम ऐसे तो नहीं थे तुम तो दिन रात में इनत करते थे क्या कोई चीज तुम्हें दुखी कर रही है क्या देवताओं ने तुम पर कोई मुसिवत लादी है यह मुसिवत जरूर देवताओं ने ही लादी होगी बंजिर ने हामी बरते हुए कहा सारा जमेला एक सपने से शुरू हुआ था यह बे सिर पैर का सपना था इसमें मैंने देखा कि मैं अमीर बन गया था मेरे बेल्ट से खनखनाते सिक्कों से भरा परस लटक रहा था और मैं विखारियों की तरफ लाबरवाई से सिक्के उचालता जा रहा था मैं चांदी के सिक्कों से अपनी पत्नी के वस्तर और अपने लिए मन्चाही चीजे खरीद रहा था मेरे पास सोने के सिक्के भी थे इसलिए मैं भविश्य को लेकर आस्वस्त था और मुझे चांदी के सिक्के खर्च करने में कोई डर नहीं लग रहा था मैं बहुत ही संतुष्ट और सुखी महसूस कर रहा था मुझे देखकर तुम यह नहीं कह सकते थे कि मैं तुम्हारा वही महंति मित्र हूँ तुम मेरी पत्नी को भी नहीं पैचान सकते थे क्योंकि उसके खुशी से दमकते चहेरे पर जुर्यों का नामो निसान नहीं था एक बार फिर से उतनी ही सुंदर और खुश मेजाज लग रही थी जितनी हमारी शादी के समय लगती थी कोबी ने कहा सचमुच बहुत बड़ी असपना था परन्तु इतने अच्छे सपने की वज़े से तुम दुखी होकर दिवार पर क्यों बैठे हो क्योंकि जागने पर मैंने देखा कि मेरा पर्स खाली था मेरे अंदर विद्रो की भावना सुलगने लगी आओ, हम इस बारे में विस्तार से बात करें क्योंकि जैसा समुंदरियात्री कहते हैं हम एक ही नाव में सवार है, बच्पन में हम दोनों ने धहम गुरूं से एक साथ शिक्षा ली थी, कि सोरा वस्ता में हमने साथ साथ मोज मस्ती की, बड़े होने पर साथ साथ हम दोनों गहरे मित्र बन गई, हम संतुष्ट लोगों की तरह रहते हैं, दिन रात मेहनत करके और अपनी पूरी कमाई खर्च करने के बावजूद हम संतुष्ट रहे हैं, इतने सालों में हमने बहुत पैसा कमाया, परंतु हमें कभी दोलत की खुशी का जरावी एहसास नहीं हुआ, इसके लिए हमें सपनों का साहरा लेना पड़ता है, अब मेरे मन में यह विचार आता है कि क्या हम गूंगी बेड़ों जितने मुर्ख हैं, हम दुनिया के सबसे अमीर शहर में रहते हैं, यातरी कहते हैं कि इतनी दोलत दुनिया में और कहीं नहीं है, हमारे आसपास बेशुमार दोलत बिखरी पड़ी है, परंतु हमारे पास कुछ भी नहीं है, मेरे प्यारे दो मैं आज रात को सामन्त की दावत के बाद उधार चुका दूँगा इसका मैं क्या जवाव देता हूँ क्या मैं यह कहता हूँ यह रहा मेरा पर्स जिसमें से जितने सिक्के चाहो खुशी-कुशी निकाल लो नहीं इसके बजाए मैं यह कहता हूँ कि मेरा पर्स भी तुम्हारे पर्स की तरह ही खाली है आखिर इसकी क्या वज़य है हमारे पास धन टिकता क्यों नहीं है हम संपत्ति क्यों नहीं जोड़ पाते हैं हम इतना ही क्यों कमा पाते हैं ताकि हम जिन्दा रह सकें और हमारे भोजन तथा वस्तरों की मूल बहुत जरूरतें ही पूरी हो सकें बंजिर ने कहा और इस बारे में भी सोचो कि हमारे बेटे भी हमारे ही पच्चिनों बर चल रहे हैं क्या वे और उनके पुत्र भी इस सोने की नगरी में हमारी ही तरह गरीब रहेंगे क्या उन्हें भी बक्री के दूद और दलिये से पेट भरना पड़ेगा कोवी ने हैरान होकर कहा बंजिर हमारी दोस्ती को इतने साल हो चुके हैं परंतो तुमने पहले तो कभी ऐसी बाते नहीं की अब तक मैंने कभी इस तरह से नहीं सोचा था सुबह होते ही मैं काम में जुट जाता था और अंदेरा होने तक जुटा रहता था मैंने अपनी मेहनत से दुनिया के सबसे शांदार रध तयार किये मुझे आशा थी कि मेरे बहतरीन काम को देखकर देवता किसी दिन खुश होंगे और मुझे अमीर बनने का आशिरवाद देंगे परंतु देवताओं ने इसा कभी नहीं किया अब मुझे यह एहसास हो चुका है कि वे इसा कभी नहीं करेंगे इसलिए मेरा दिल उदास है मैं अमीर बनना चाहता हूँ मैं चाहता हूँ कि मेरे पास जमीन हो और क्षमता से मेहनत करने को तयार हूँ परंतु मैं यह भी चाहता हूँ कि मेरी मेहनत का मुझे उचित पुरुसकार मिले मैं एक बार फिर तुमसे पूशता हूँ आखिर क्या बात है दुनिया में इतनी सारी अच्छी चीजी है परंतु वे हमें क्यों नहीं मिल सकती है हमारे पास इतना पैसा क्यों नहीं है कि हम अपनी मंसाही चीजें खरिच सकें कोबी ने जवाब दिया काश मुझे इस सवाल का जवाब पता होता मैं भी उतना ही असंतुष्ट हूँ जितने की तुम संगीत बजाकर मैं जितना भी कमाता हूँ ततकाल खर्च हो जाता है मेरे परिवार को भूखों मरने की नोवत नयाई मुझे अक्सर इसकी योजना बनाना पड़ती है मेरे दिल में एक प्रबल इच्छ बहुत समय से है मैं एक एसा वाद्ययंतर खरीदना चाहता हूँ जिससे मैं अपने मन में तैर रही संगीत की दोनों को सच्मुच बहार निकाल सकूँ एसा वाद्ययंतर खरीदने के बाद मैं इतना बहतरिन संगीत बजा सकता हूँ जो समराटने भी कभी नहीं सुना होगा इस तरह का वाद्ययंतर तुम्हारे पास होना चाहिए बेबिलोन में तुम से ज़्यादा मधूर संगीत कोई नहीं बजा सकता है ने सिर्फ समराट बलकि देवतावी खुश होंगे परंतु तुम उसे खरीदोगे कैसे हम दोनों तो समराट के गुलामों जितने गरीब हैं घंटी के आवाद सुन रहे हो वह देखो समराट के गुलाम आ गई है उसने पसिना पसिना हो रहे अंधनंगे बिस्तियों को देखा जो नदी से पानी ला रहे थे और संकरी सडक पर बोज लाद कर चल रहे थे पांच गुलाम एक साथ चल रहे थे और हर एक की पीट पर पानी की भारी मशक का बोज लदा था जो आदमी सबसे आगे चल रहा था उसका सरीर कितना सुगठित है कोबी ने सबसे आगे गंटी लेकर चलने वाले व्यक्ति की तरफ इसारा किया जिसकी पीट पर मशक नहीं थी साप नजर आता है कि वह अपने देश में परतिष्टित आदमी रहा होगा बंजिर ने सहमत होते हुए जवाब दिया इन गुलामों में ज़्यादातर लोग हमारी तरह है लंबे और गोरे गुलाम उतरी देशों के है हस्मुक ऐस्वेट दक्षन के है और नाटे भूरे गुलाम आसपास के देशों के है सभी गुलाम एक साथ नदी से बगीचे तक और बगीचे से नदी तक आते जाते हैं ये लोग दिन भर साल भर यही काम करते है उनके जिवन में सुख नहीं है नए ही सुक मिलने की जराबी आशा है वे भूचे के बिस्कर पर सोते हैं घटिया अनास का दल्या खाते हैं बेचारे गुलामों पर तरस खाओ को भी मुझे भी उन पर तरस आता है परन्तु तुम्हारी बातों से मैं समझ गया हूं कि हमारी हालत भी उनी जैसी है हालांकि पहले मैं खुद को सुतंत्र मानता था यह सच है कोबी हालांकि यह विचार सुकद नहीं है हम यह नहीं चाहेंगे कि हम भी हर दिन, हर साल गुलामों जैसे जिन्दगी जिये काम करना, काम करना और काम करना और इसके बाद भी कोई प्रगती, कोई तरकीन नहीं होना कोभी ने पूछा क्या हम यह पता नहीं लगा सकते कि अमीर लोग अमीर कैसे बनते हैं इसके बाद शायद हम भी उसी तरीके पर चलकर अमीर बन सकें अगर कोई व्यक्ती दोलत का रहश्य जानता हो और वहे हमें बता दे तो शायद हम भी उस रहश्य को सीख सकते हैं बन्जिर ने सोचते हुए जवाब दिया कोभी ने सुझाओ दिया आज ही मुझे अपना पुराना मितर अरकाद दिखा था वहे अपने सुनेरे रत पर सवार था उसने मुझे देखकर अंदेखा नहीं किया जिस तरह बाकी अमीर लोग करते हैं इसके बजाए उसने अपना हाथ मेरी तरफ हिलाया ताकि सब लोग यह देख लें कि वहे संगीत कार कोभी का मुश्कुरा कर अविवादन कर रहा है बंजिर ने कहा लोग कहते हैं कि अरकाद बेविलोन का सबसे अमीर आदमी है कोभी ने जवाब दिया इतना अमीर कि समराट भी खजाने के लिए समय समय पर उसकी मदद लेता रहता है बंजिर बीच में बोल पड़ा इतना अमीर अगर वह मुझे कहीं रात में अंदेरे में मिल जाई तो मुझे डर है कि मेरा हाथ उसके मोटे पर्स पर ने चला जाई कोभी ने जड़कते हुए कहा बकवास इनसान की दोलक उसके पर्स में नहीं होती अगर पर्स में लगातार धन ने आए तो मोटे से मोटा पर्स भी जल्दी ही खाली हो जाएगा अरकाद की आमदनी इतनी ज़्यादा है कि वह कितना भी दिल खोल कर खर्च करे उसका पर्स हमेशा बरा रहता है आमदनी ही तो सबसे बड़ी बात है बंजिर बोला मैं चाहता हूँ कि मेरे पर्स में भी आमदनी आती रहे बले ही मैं दिवार पर बैठा रहूँ या दूर देसों की यात्रा करने चला जाऊँ अकरम को मालूम था कि आमदनी कैसे बढ़ा ही जा सकती है क्या तुमें लगता है कि वह मेरे जैसे मंद बुद्धी व्यक्ति को यह बात स्वस्टता से समझा सकता है कोबी ने कहा मैंने सुना है कि उसने अपने पुत्र नोमाजिर को यह ग्यान दिया था इसके बाद नोमाजिर निनेवा गया और अपने पिता की साहिता के बिना ही बहुत अमीर बन गया कोबी तुमने एक बहुत बेहतरिन विचार दिया है बंजिर की आँकों में एक नई रोशनी चमकने लगी अच्छे मित्र की समझदारी बरी सलाम मुफ्त में मिलती है और अरकाद हमेशा हमारा अच्छा मित्र रहा है इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता है कि हमारे पर्स खाली है हमारी गरीबी अब हमें नहीं रोक सकती है हम सोने की नगरी में गरीबों की तरह रहते रहते तंगा चुके हैं हम अमीर बनना चाते हैं आओ अरकाद के पास चल कर उससे यह सीखें कि हम अपने आमदनी और दोलत कैसे बढ़ा सकते हैं तुमने मेरे दिल की बात कह दी तुम्हरी बातों से मेरे मन में एक नया विचार आया है अब मैं समझ गया हूँ कि हम कभी भी अमीर क्यों नहीं बन पाए सच तो यह है कि आज से पहले हमने कभी अमीर बनना ही नहीं चाहा तुम्हारा लक्षय यह था कि तुम बेबिलोन के सबसे मजबूत रत बनाओगे और तुम लगन से उस दिसा में मेहनत कर रहे थे तुमने अपने सर्वसरेश्ट परियास उस लक्षय को समर्पित कर दिये इसलिए तुम उस काम में सफल हुए मेरा लक्षय बेहतरिन संगीत कार बनना था और मैंने उस दिसा में मेहनत की अंततै मैं अपने लक्षय तक पहुंचने में सफल हुआ जिन लक्षयों की दिसा में हमने मेहनत की उन तक पहुंचने में हमें सफलता मिली देवताओं को इस तिते में यूँ ही चलने में कोई दिक्कत नहीं है बहराल अब हमें उगते सूरज की करण दिख रही है यह हमें आमंतरित कर रही है कि हम अमीर बनने का तरीका सीखें अगर हम अमीर बनने का तरीका सीख लेंगे तो हमारी सारी इच्छाई चुटकी बजाते ही पूरी हो जाएंगी बंजिर ने अग्रह किया हम आज ही अरकाद के पास चलते हैं इसके अलावा हम अपने बच्पन के उस दोस्त को भी ले चलेंगे जिसका हाल भी हमारी तरह ही है मैं चाहता हूँ कि वे अरकाद के ग्यान का लाव उठाई बंजिर तुम हमेशा अपने मित्रों का बहुत ख्याल रखते हो इसलिए तुमारे इतने सारे मित्र है तुम जैसा कहते हो हम वैसा ही करेंगे हम आज ही चलेंगे और अपने बच्पन के मित्रों को भी ले चलेंगे धन्यवाद हिंदी ओडियोगुक डोट कॉम अध्याए दो बेविलोन का सबसे अमीर आदमी प्राचिन बेविलोन में कभी अरकाद नाम का बहुत अमीर आदमी रहता था उसकी अपार दोलत के चर्चे दूर दूर तक फैले थे इसके अलावा उसकी उदारता भी मशुहूर थी वहे दिल कोल कर दान देता था और परुपकार के काम करता था वहे अपने परिवार के प्रती उदार था और खुले आद से खर्च करता था फिर भी हर साल वह जितना खर्च करता था उसके दोलत उससे ज़्यादा तेजी से बढ़ जाती थी उसके बच्पन के मित्रों ने एक दिन उसके पास आकर कहा अरकाद तुम हमसे ज़्यादा खुशकिश्मत हो तुम बेविलोन के सबसे अमीर आदमी बन गए हो जबकि हम मुश्किल से गुजारा कर पा रहे हैं तुम बेहतरीन कपड़े पहनते हो और बेहतरीन बोजन का आनंद ले सकते हो जबकि हमारा हाल यह है कि अगर हमारे परिवार को भरपेड बोजन और तन रखने को कपड़ा मिल जाए तो हमारी कुशी का ठिकाना नहीं रहता है परन्तु कभी हम एक जैसे थे हमें एक ही अध्यापक ने पढ़ाया है हम एक साथ खेले हैं पढ़ाई या खेल में तुम हमसे आगे नहीं थे और इसके बाद भी कई साल तक तुम्हारी हालत हमसे बेहतर नहीं थी जहां तक हम जानते हैं तुमने हमसे ज़्यादा कड़ी मेहनत भी नहीं की फिर ऐसा क्यों है कि किसमत तुम पर महरवान हो गई और उसने तुमें जिन्दगी की सारी खुश्यां दे दी जबकि उसने हमें नजर अंदाज कर दिया हलांकि हम भी तुमारे ही जितने हगदार थे इस पर अरकाद ने कहा अगर तुम लोगों को पैसे की दिक्कत आ रही है तो इसका कारण यह है कि या तो तुम दोलत इकठी करने के नियमों को नहीं जान पाए हो या फिर तुम उसका पालन नहीं करते हो किसमत एक एसी दुष्ट देवी है जो किसी का विस्थाई रूप से भला नहीं करती है जिस पर भी यह बिना मेहनत के धनकी बरसात कर देती है वहे लगबग हमेशा बरबाद हो जाता है उसकी महरबानी के बाद इनसान बे तहाशा खर्च करने लगता है और कुछ ही समय में सारी दूलत गवाँ बेखता है दूलत तो चले जाती है परन्तु उसके अंदर बहुत सी इच्छाओं की भूक बाकी रह जाती है जिने संतुष्ट करने का अब उसके पास सादन नहीं है जिन लोगों पर किसमत महरबान होती है उन में से कई कंजूस बन जाते है और अपनी दूलत को सेंत कर रखते है वे खर्च करने से डरते है क्योंकि वे जानते है कि अगर उनकी दूलत चली गई तो इसके बाद उन में दूलत कमाने की योगता नहीं है इसके अलावा उन्हें चारों और डाकों का डरभी सताता है इस तरहें उनकी जिन्दगी खोकली और कश्टकारी हो जाती है शायद ऐसे लोग भी होंगे जो मेहनत के बिना कमाई दूलत को लेकर उसे बढ़ा लें और सुखी नागरी के रूप में जीवन जीए परन्तु ऐसे लोग बहुत कम होंगे मैंने आज तक ऐसे किसी विक्ति को नहीं देखा है हलांकि मैंने इस बारे में कई अफ़वाएं जरूर सुनी है अगर तुम लोगों को यकिन नहीं हो रहा हो तो अपने जान पहचान के उन लोगों के बारे में सोचो जिने विरासत में अचानक दोलत मिली थी क्या ऐसा ही नहीं होता है अकराद के मित्रों ने स्विकार किया कि जिन लोगों को विरासत में दोलत मिली थी उनके बारे में यह सच था परन्तु मित्रों ने अरकाद से कहा कि वह अपनी दोलतमंद बनने की कहानी विस्तार से बताई इसके जवाब में अरकात बोला अपनी जवानी में मैंने अपने चारों तरफ सुक और संतूष्टी देने वाली बहुत सी अच्छी चीजें देखी इसके बाद मैंने यह भी देखा कि दोलत इन सब की शक्ति को बढ़ा देती है दोलत में शक्ति होती है दोलत हो तो बहुत सी चीजें संबव है आप अपने घर को सबसे महंगे सामान से सजा सकते है आप दूर देशों के यात्रा कर सकते है आप तूर के देशों के जायकेदार वेंजनों का स्वाद चक सकते हैं आप सुनार और जहुरी से आभुशन खरिच सकते हैं आप इश्वर के भव्य मंदिर बनवा सकते हैं आप ये सारे काम कर सकते हैं और इसके अलावा अनेक ऐसे काम कर सकते हैं जिन से इंद्रियों का आनंद तता आत्मा को सुख मिले और जब मुझे इन सब बातों का एहसास हुआ तो मैंने यह संकल्ब किया कि मैं जिन्दगी की तमाम अच्छी चीजें हासिल करके रहूंगा मैं उन लोगों जैसा नहीं बनूँगा जो दूर खड़े रहते हैं और सुखी लोगों से इर्शा करते हैं मैं सस्ते कपड़ों से संतुष्ट नहीं रहूंगा जिन में लोग सम्मान जनक दिखने की कोसिस करते हैं मैं गरीब आदमी की जिन्दगी से संतुष्ट नहीं रहूंगा इसके विवरित मैं बेहतरिन चीजों के इस जसन में खुद को एक सम्मानित अतिति पाऊंगा जैसा तुम लोग जानते हो मेरे पिता एक छोटे व्यापारी थे और हमारा परिवार बढ़ा था इसलिए मुझे विरासत में कुछ मिलने की जरा भी उमीद नहीं थी जैसा तुम लोगों ने कहा मुझे में तिवर बुद्धी या विसेस योग्यता भी नहीं थी इसलिए मैंने फैसला किया कि अगर मैं अपने इच्छा पूरी करना चाहता हूँ तो इसके लिए मुझे समय और ग्यान की चरूरत है जहां तक समय का सवाल है यह सब के पास परचूरता में होता है तुम सब के पास दोलतमत मनने के लिए काफी समय था जिसे तुमने बरबाद कर दिया तुम लोगों के अनुसार तुम्हारे पास समपत्ति के नाम पर सिर्फ तुम्हारे परिवार है जो सच-मुच गरों करने लाइक है जहां तक ग्यान का सवाल है तुम्हें याद होगा हमारे बुद्धिमान अध्यापक ने हम सब को यह बताया था कि ग्यान दो तरह का होता है एक तरह का ग्यान वह है जो हम सीखते और जानते है और दूसरी तरह का ग्यान यह परशिक्षन है कि हम उस चीज़ का पता कैसे लगाएं जिसे हम नहीं जानते है इसलिए मैंने यह पता लगाने का फैसला किया कि दोलत का संग्रै कैसे किया जा सकता है मैंने यह संकल्प किया कि इसका तरीका मालूम होते ही मैं दोलत का संग्राय करने में चुट जाओंगा और इस काम को अच्छी तरह करूंगा समझदारी इसी में है कि जब तक हम इस दुनिया में है तब तक जिन्दगी का आनंद लें क्योंकि इस दुनिया से जाने के बाद हमें प्रयाप्त दुख मिलेंगे मुझे रिकोर्ड रूम में नकल नवीश का काम मिल गया मैं हर दिन कई गंटों तक मिट्टी के टेबलेट्स पर मेहनत से लिखता रहा महीनों मेहनत करने के बावजूद मैं दोलत के नाम पर कुछ भी इकठा नहीं कर पाया बोजन, कपड़े, देवताओं के प्राश्चित और नेजाने कितनी चीजों पर मेरी सारी कमाई खर्च हो जाती थी लेकिन इसके बावजूद मेरा संकल्प कम नहीं हुआ फिर एक दिन शावकार अलगे मिस सिटी मास्टर के घर आए उन्होंने नवे नियम की, नकल मांगी और मुझसे कहा मुझे यह दो दिन में चाहिए और अगर यह काम उस समय तक पूरा हो गया तो मैं तुम्हें तांबे के दो सिके दूँगा मैंने मेहनत की परन्तु वह नियम लंबा था और जब अलगे मिश आए तो काम अधूरा पड़ा था वे नाराज होकर बोले कि अगर मैं उनका गुलाम होता तो वे मेरी खाल उदेड लेते बहराल मैं जानता था कि सिटी मास्टर उन्हें मुझबर हाथ नहीं उठाने देंगे इसलिए मुझे इस बात का डर नहीं था मैंने उनसे कहा अलगे मिश आप बहुत अमीर आदमी है मुझे बताएं कि मैं भी अमीर कैसे बन सकता हूँ अगर आप ऐसा करने का वाइदा करें तो मैं सारी रात मरदा पतर लिखूँगा और सुरज उगने तक आपका काम पूरा हो जाएगा वे मेरी तरफ देखकर मुस्कुराए और बोले तुम बहुत ही दुसासी हो परन्तु मुझे यह सोदा मनजूर है मैं पूरी रात लिखता रहा हलांकि मेरी कमर में दर्द हो रहा था तेल की बद्बू से मेरा सिर भूम रहा था और मेरी आँखों के सामने अंधेरा चा रहा था लेकिन जब वे सुबह आए तो नियम की पूरी नकल तैयार हो चुकी थी फिर मैंने उनसे कहा अब आप अपना वाइदा पूरा करें वे देयालुता से बोले तुमने सोदे का अपने तरव वाला हिसा पूरा कर लिया है बेटे और मैं अपना हिसा पूरा करने के लिए तैयार हूँ मैं तुमें वे सब बाते बताऊंगा जो तुम जानना चाहते हो क्योंकि मैं बुड़ा हो रहा हूँ और बुड़े लोगों को मुँ चलाना अच्छा लगता है जब यूवक बुड़े लोगों के पास सला लेने जाते है तो उन्हें अनुवव से हासिल ग्यान मिलता है परंदु अक्सर यूवक यह मान लेते है कि बुड़े लोगों के पास जो ग्यान है वह गुजरे जमाने का ग्यान है और वर्तमान में उससे कोई लाब नहीं होगा यही वज़े है कि वे उस ग्यान का लाब नहीं उठाते है मगर एक बात हमेसा याद रखना आज जो सूरज चमक रहा है वह वही सूरज है जो तुमारे पिता के जमाने में चमकता था और यह सूरज तब भी चमकता रहेगा जब तुमारे नातिपोते इस दुनिया से चले जाएंगे उन्होंने आगे कहा यूबकों के विचार उन धूम केतूं की तरह होते हैं जो अक्सर आसमान को चमकदार बना देते हैं जबकि बुढ़ापे का ग्यान सितारों की तरह होता है जिनकी चमक में कोई फर्क नहीं आता है इसलिए समूंदरी यात्रा करने वाले लोग सितारों के आधार पर अपनी दिसाने धारित करते हैं दूम केतूं के आधार पर नहीं मेरे शब्दों को अच्छी तरह से गाट बान लो क्योंकि अगर तुम मेरी बातों में छिपी सचाई को समझ नहीं पाऊगे तो तुम्हें लगेगा कि तुम्हारी रात बर की मेहनत बेकार चली गई फिर उन्होंने अपनी मोटी बोहों के नीचे से मुझबर तीखी निगाठ डाली इसके बाद वे धीमे परंतु शशक्त लहजे में बोले मैं दोलत की रहा पर तब पहुंचा जब मैंने यह फैसला किया कि मैं अपनी कमाई का एक हिसा खुद रखूंगा अगर तुम भी ऐसा ही करो तो तुम भी दोलत की रहा पर पहुंच जाओगे फिर वे मेरी तरफ पहनी निगा से देखते रहे पर बोले कुछ नहीं मैंने पूछा बस इतना ही उन्होंने जवाब दिया भेर चराने वाले की सोर को साहुकार में बदलने के लिए बस इतना ही काफी था मैंने पूछा परंतु मैं जितना कमाता हूँ वह सब मैं ही तो रखता हूँ क्या यह सच नहीं है उन्होंने कहा बिल्कुल नहीं है क्या तुम दरजी को पैसे नहीं देते हो क्या तुम मोची को पैसे नहीं देते हो क्या तुम बोजन पर खर्च नहीं करते हो क्या तुम बेविलोन में बिना खर्च किये जिन्दा रह सकते हो तुम्हारी पिछले महिने की कमाई कहा है और पिछले साल की कमाई भी मुर्ग तुम बाकी सब को पैसे देते हो परन्तु खुद को नहीं देते हो बेव को तुम अपने लिए नहीं दूसरों के लिए महनत करते हो इससे अच्छा तो यह है कि तुम गुलाम बन जाओ और मालिक तुम्हारी महनत के बदले में तुमें खाने तथा पहने को दे दे अगर तुम अपनी कमाई का दस्वा हिस्सा अपने पास रखोगे तो तुम्हारे पास दस साल में कितनी जोलत जमा हो जाएगी मेरा कणित ठीक ठाक था इसलिए मैंने तत्काल जवाब दिया मेरी एक साल की आमधनी के बराबर वे बोले तुम्हारी बात आदी सच है देखो तुम जो भी स्वर्ण मुद्रा बचाते हो वह तुम्हारी गुलाम बनकर तुम्हारे लिए काम करती है यह स्वर्ण मुद्रा जितने भी तांबे के सिखे कमाती है वे सब इसकी संताने है और वे भी तुम्हारे लिए धन कमा सकते हैं अगर तुम दोलतمن्द बनना चाहते हो तो तुम्हें अपनी बचत का निवेश करना चाहिए ताकि तुम्हारी बचत और इसकी संताने धन कमाए और तुम्हें तुम्हारी मनचाही दोलत परदान करें उन्होंने आगे कहा तुम्हें शायद यह लग रहा होगा कि मैं तुम्हारी रात बर की मेहनत के बगले में तुम्हें गलत सलाद दे रहा हूँ परंतु यकीन करो मैं तुम्हें हजार गुना ज़्यादा बुगतान कर रहा हूँ बसरते तुम में मेरी बातों के पीछे छिपी सचाई को समझने की बुद्धी हो अपनी कमाई का एक हिसाध खुद रखो चाहे तुम्हारी कमाई कितनी ही क्यों नए हो तुम्हें इसके दस्वे हिस्से यानि दस प्रतिस्द से कम नहीं बचाना चाहिए तुम इससे जितना ज़्यादा बचा सकते हो बचा लो सबसे पहले खुद को बुक्तान करो बची हुई कमाई में अपना खर्च चलाओ दरजी और मोची से इतना सामान मत करीदो कि तुम अपनी बची हुई आमदनी में से उसका बुक्तान ने कर पाओ इसके अलावा तुम्हें बची हुई कमाई में से ही भोजन, परोपकार और इस्वर के प्रैस्चित के लिए भी खर्च करना होगा पेड की तरह ही दोलत भी एक छोटे से बीज से उगती है तुम्हारे दवारा बचाया गया, तांबे का पहला सिक्का वह बीज है जिससे तुम्हारी दोलत का पिएड उगेगा जितनी जल्दी तुम यह बीज बोथोगे, पेड उतनी ही जल्दी उगेगा तुम जितनी निष्टा और निरंतर्ता से उस पेड में अपनी बज़त का पानी सिंचोगे उतनी ही जल्दी तुम उसकी च्छाओं के नीचे आराम कर सकोगे यह कहकर उन्होंने अपने मरदा पत्र उठाए और चले गए मैंने उनकी सलापर काफी समय तक विचार किया और वह मुझे तरक पूर्ण लगी इसलिए मैंने उस पर अमल करने का फैसला किया जब भी मैं कुछ कमाता था तो तामे के दस चिकों में से एक निकाल कर अलग रख देता था और अजीब बात यह थी कि मुझे खर्च चलाने में पहले से ज़्यादा दिकत नहीं हुई मुझे कोई फर्क मैसूस नहीं हुआ था और मैं अपनी आमदनी के दस्वें हिस्से के बिना ही गुजारा करने लगा धीरे धीरे मेरे बचत काकार बढ़ने लगा अपनी बढ़ती बचत को देखकर मेरा मन ललचाता था कि मैं इसे खर्च करके व्यापारियों से अच्छी अच्छी चीज़ें खरीद लूँ जो उंटों और जहाजों से फिनिसियंस के देश से आती है परंतु मैंने समझदारी से काम लिया और ऐसा नहीं किया एक साल बाद अलगे मिश्ट दोबारा आए और उन्होंने मुझसे पूछा बेटे तुमने पिछली साल जितना कमाया है क्या तुमने उसका कम से कम दस्वाई सा अपने लिए बचाया है मैंने गरव से जवाब दिया हाँ मैंने इसा ही किया है उन्होंने मुश्कुरा कर कहा यह तो बहुत अच्छी बात है और तुमने उस पैसे का क्या किया मैंने इसे इत बनाने वाले अज़मर को दे दिया जिसने मुझसे कहा था कि वह दूर देसों के यत्रा करने जा रहा है और वह टायर से मेरे लिए फिनिश इनिया के दुल्लव रतन खरीद लाएगा उसके लोटने के बाद हम उन रतनों को ज़्यादा कीमत पर बेच कर मुनाफ़ा कमाएंगे और मुनाफ़े को आपस में बांट लेंगे वे गुर्रा कर बोले हर मुर्क अपनी ही गलती से सिखता है परन्तु तुमने रतनों के बारे में इंट बनाने वाले पर भरोशा क्यों किया क्या तुम ब्रेड बनाने वाले से जोतिस की बविश्यवानी कुस्ते हो नहीं अगर तुम में जराबी बुती है तो तुम इसके लिए जोतिसी के पास जाते हो तुम्हारी पूरी बचत अब चली गई है बेटे तुमने अपनी दोलत के पेर को जड़ से उखार दिया है परन्तु तुम इसे दोबारा बो सकते हो दोबारा कोशिस करो और अगली बार अगर तुम्हें रतनों के बारे में सला की जरूत हो तो जोहरी के पास जाना अगर तुम्हें बेडों के बारे में सचाई जानना हो तो गड़रीय के पास जाना सला एक ऐसी चीज है जिसे लोक मुफ्त में बाढ़ते है परन्तु इस बारे में सतरक रहने की जरूदत है वही सला मानो जो मानने योग्य हो जो व्यक्ति अपनी बचत के बारे में अनुवव हीन व्यक्तियों से सला लेता है वह गलत सला के कारण अपनी बचत कमा देता है इतना कहकर वे चले गई और जैसा उन्होंने कहा था वैसा ही हुआ क्योंकि बदमास फिनिशियन ने अजमर को रतनों की तरह दिखने वाले कांच के सस्ते टुकड़े पकड़ा दिये परंतु जैसा अलगे मिश ने मुझसे कहा था मैंने दोबारा अपनी कमाई का दस्वा हिस्सा बचाया अब मेरी बचत करने की आदत पढ़ चुकी थी इसलिए यह काम मुझस्किल नहीं था एक साल बाद अलगे मिश फिर से नकल नविशों के कमरे में आए और मुझसे पूछने लगे हमारे पिछली मुलाकात के बाद तुमने कितनी तरिक्की कर ली है मैंने जवाब दिया मैंने खुद को बुक्तान किया है और अपनी आमदनी का दस्वा हिसा बचाया है मैंने अपनी बचत धाल बनाने वाले अगर को कांसा खरिदने के लिए दे दी है वह मुझे हर चोथे महीने ब्याज देता है यह तुमने अच्छा किया परंतु यह तो बताओ तुम उस ब्याज का क्या करते हो मैं उससे बहतरीन जश्न मनाता हूँ मैं शहद बहतरीन शराब और केक का लुट उठाता हूँ मैंने एक लाल जैकेट भी खरिद ली है और जल्दी ही मैं सवारी करने के लिए एक खचर भी खरिदने वाला हूँ इस पर अलगे में शहां से तुम अपनी बचत की संतानों को खा रहे हो फिर तुम यह उमीद कैसे कर सकते हो कि वे तुम्हारे लिए काम करेंगी और फिर उनकी संताने कैसे होंगी जो तुम्हारे लिए काम कर सकें सबसे पहले सिक्कों के गुलामों की सेना बनाओ इसके बाद तुम बिना पस्ताए बेहतरिन जस्न मना सकते हो इतना कहकर वे चले गए इसके बाद मैंने उन्हें दो साल बाद देखा बुढ़ापे के कारण उनके चेहरे पर छुरियां पड़ चुकी थी और उनके कंदे जुक गई थे उन्होंने मुझसे पूछा अरकाद क्या तुमें वह दोलत मिल चुकी है जिसका तुमने सपना देखा था मैंने जवाब दिया उतनी तो नहीं मिली जितनी मैं चाहता था परंतु मेरे पास कुछ संपती जमा हो गई है यह संपती ब्याज कमाती है तथा इसका ब्याज और ब्याज कमाता है और क्या तुम अब भी इंट बनाने वालों से सला लेते हो मैंने जवाब में कहा इंटों के बारे में वे अच्छी सला देते हैं यह सुनकर वे बोले, अरकाद तुमने मेरे सबक अच्छी तरह से सीख लिये है, पहले तो तुमने यह सीखा कि अपनी आमदनी से कम में अपना खर्च कैसे चलाया जाए, फिर तुमने उन लोगों से सला लेना सीखा, जो उस ख्षेतर का अनुभव और ग्यान रखते हों, और तुमने यह सीखा कि धन से अपने लिए कैसे काम करवाया जाता है, तुमने यह सीख लिया है कि धन को कैसे हासिल किया जाता है, इसे अपने पास कैसे रखा जाता है, और इसका प्रियोग कैसे किया जाता है, इसलिए तुम जिम्मेदारी का पद संभालने के योग्या बन च मैं अब बुड़ा हो चुका हूँ, मेरे पुत्र हमेशा खर्च करने की योजनाए बनाते रहते हैं और कमाने के बारे में जराबी नहीं सोचते हैं, मेरी जायदात बहुत फैली होई है और मैं उसे नहीं संभाल सकता हूँ, क्योंकि अब मैं बुड़ा हो चुका हूँ, अग क्योंकि मुझ में प्रवल महतव कांक्षा थी और मैंने तीन नियमों में निपुनता हासिल कर ली थी, इसलिए मैंने उसके जायदात के लाप को बहुत बढ़ा दिया। परेणाम यह हुआ कि मेरे पास काफी पैसा आ गया और जब अलगे मिश इस दुनिया से चले गई, त तुम सचमुच खुश किशमत थे कि अलगे मिश ने तुम्हे अपना वारिश मनाया, मैं सिर्फ इस मामले में खुश किशमत था कि उन से मिलने से पहले मेरे मन में दोलतमन बनने की इच्छा थी, क्या चार साल तक अपनी आमदनी का दस्वा हिसा बचा कर यह साबित नहीं क किया है ताकि वह हर बदलती हवा के साथ उन पर अपना जाल फेंक सके। आउसर एक गमंडी देवता है जो उन लोगों पर समय बरबाद नहीं करता, जो तैयार नहीं हो। एक और मित्र बोला, आप में इतनी द्रड इच्छा सकती थी कि आप पहले साल की बज़त डूपने के बाद भी यह काम करते रहे, इस मामले में आप ऐसा दारण है। अरकाद ने कहा, इच्छा सकती, बकवास, क्या तुम्हें लगता है कि इच्छा सकती मनुश्य को वह बोज उठाने की शक्ती दे सकती है, जो उन्ट नहीं उठा सकता, क्या इच्छा सकती मनुश्य को वह भारी बैल गाड़ी खींचने की शक्ती दे सकती है, जिसे बैल नह करने का फैसला किया है तो चाहे वह कितना ही चोटा क्यों ने हो मैं उसे पूरा करता हूँ वरना मुझ में महत्वपूर्ण काम करने के लिए आतम विश्वास कैसे आएगा अगर मैं खुद से यह कहूँ शहर जाने वाले पुल को पार करते समय मैं सो दिन तक हर दिन सडक से ए तो मैं ऐसा हर दिन करूँगा अगर साथमें दिन पुल पार करते समय मैं कंकर डालना भूल जाओं तो मैं लोटकर यह नहीं कहूँगा कल मैं दो कंकर डाल दूँगा इससे कोई परक नहीं पड़ेगा नहीं मैं दुबारा पुल तक जाओंगा और कंकर डालूँगा नहीं एक साथ डाल दो, और इस जhotड को खत्म करो। नहीं, मैं ऐसा नहीं कहूँगा, मैं ऐसा नहीं करूँगा, जब मैं किसी काम को करने का फैसला करता हूं, तो मैं उसे पूरा करके ही दम लेता हूं। इसलिए मैं इस बात का ध्यान रखता हूं, कि मैं कठिन और एव यवारिक काम शूरू ने करूं क्योंकि मुझे फुर्सत में रहना और आराम करना पसंद है फिर एक मित्रो और बोला आपकी बातें तर्क पूर्ण है और अगर ये सच है तो यह काम बहुत आसान है अगर सब लोग ऐसा ही करने लगें तो फिर दोलत इस हाथ से उस हाथ तक कैसे पहुँच पाएगी अरकाद ने जवाब दिया जहां भी मनुश्य सरम करते हैं वहां दोलत बढ़ती है अगर कोई अमीर आदमी एक नया महल बनाता है तो क्या उसका खर्च किया हुआ पैसा गाइब हो जाता है नहीं इंट वाले को इसका एक हिसा मिलता है मजदूरों को इसका एक हिसा मिलता है कारीगर को एक हिसा मिलता है जो भी उस महल को बनाने में मेहनत करता है उसे उस धनमे से हिसा मिलता है और जब महल बनकर तैयार हो जाता है तो क्या यहे इसके लागत जितना मुल्यवान नहीं होता है क्या महल बनने के कारण उस भूमी का मुल्य नहीं बढ़ जाता है जिस पर वह बना हो और क्या महल बनने के कारण इसके आसपास वाली भूमी की कीमत नहीं बढ़ जाती है जो धन कमा कर लाते हैं क्या उस धन से विरान समूंदरी तटों पर बड़े शहर नहीं बना दिये हैं एक और मित्तर ने पूछा तो फिर आप हमें अमीर बनने के लिए क्या करने की सला देते हैं हमारे बहुत साल बरबाद हो चुके हैं हमारी जवानी चली गई है और हमारे पास बचत के नाम पर कुछ भी नहीं है मैं सला देता हूँ कि आप अलगे मिसकी समझदारी से सीख लें और खुद से कहें मैं जितना कमाऊंगा उसका एक हिसा खुद रखूँगा इस वाक्य को सुबह उड़ते समय दोराई इसे दोपैर में दोराई इसे रात में दोराई इसे हर दिन हर गंटे दोराई आप खुद से तब तक यह कहते रहें जब तक कि ये शब्द आस्मान में आग के अक्षरों की तरह साफ नजर नए आने लगे अपने मन पर इस विचार की मोहर लगा लें अपने मस्तिस्क में इस विचार को भर लें फिर आमदनी का जितना हिस्सा तरक संगत लगता हो उतना बचाएं आपकी यह बचत आपकी आमदनी के दस्वे हिस्से यानि 10% से कम नहीं होना चाहिए फिर इस हिसे को अलग रख दे अगर आवशक हो तो अपने बाकी खर्च कम कर दे परन्तु सबसे पहले दस्वे हिसे को अलग रख दे जल्दी ही आप खुद को एक ऐसे खजाने का स्वामी पाएंगे जिस पर सिर्फ आपका हक होगा इससे आपको बहुत सुक मिलेगा जब आपका खजाना बढ़ेगा तो इससे आपको प्रेड़ना मिलेगी जिन्दगी का एक नया आनंद आपको रोमान्चित करेगा फिर आप ज़्यादा कमाने के लिए ज्यादा कोशिस करेंगे क्योंकि आपकी आमदनी जितनी बढ़ेगी आपकी बचत भी उतनी ही बढ़ेगी इसके बाद अपने खजाने से अपने लिए काम करवाना सीखें इसे अपना गुलाम बनाएं इसकी संतानों और इसकी संतानों की संतानों से अपने लिए काम करवाई भविश्य की आमदनी सुनिश्चित कर लें बूड़े लोगों को देखें और यह याद रखें कि किसी दिन आपकी गिंती भी इनी लोगों में होगी इसलिए अपने खजाने का निवेश बहुत साउधानी से करें ताकि आप इसे गवाने दें बदले में बहुत ज़्यादा मुनाफ़ा वह दोके बाद जलपरी है जो अपने मधूर गीत से ऐसाउधान व्यक्ति को मोहित करके चट्टानों की और आकर्शित करती है जहां वह नुकसान और पश्चाताप की चट्टानों से तकरा कर त्वस्त हो जाता है इस बात की व्यवस्ता भी कर लें कि अगर देवता आपको अपने पास बुला लें तो आपके परिवार पर आर्थिक संकट ने आए समय समय पर बीमे का थोड़ा बुप्टान करने से एसी सुरक्षित व्यवस्ता करना संभव है इसलिए समझदार व्यक्ति ऐसे समझदार रिपोर्ण ओदेश्या के लिए धन खर्च करने में देर नहीं करता है बुद्धिमान लोगों से सला लें धन संबंदी काम करने वाले लोगों से सला लें वे आपको उस तरह की गलती से बचा लेंगे जो मैंने अपने धन की इंट बनाने वाले अजमर के हवाले करते समय की थी कम परंतु सुरक्षित लाग जो खिम लेने से बहतर है जब तक आप इस दुनिया में हैं इसका आनंद ले अपने ख्षमता से ज़्यादा मेहनत नहें करें बहुत ज़्यादा धन बचाने की कोशिस भी नह करें अगर आप अपनी आमदनी के दस्वे हिस्से को आराम से बचा सकते हैं तो इतना बचा कर ही संतुष्ट रहें इसके अलावा अपनी आमदनी के इसाफ से जिन्दगी गुचारें बहुत ज़्यादा कंजूस नह बने नए ही खर्च करने से डरें जिन्दगी बहुत अच्छी है और जिन्दगी में एसी बहुत सी चीजें है जिनका आनंद लिया जाना चाहिए अरकाद के मित्रों ने उसे धन्यवाद दे कर उससे विदा ली लोटते समय कुछ मित्र तो खामोस थे क्योंकि उन में कल्पना शक्ती नहीं थी और वे अरकाद की बातों का पूरा मतलब नहीं समझ भाए थे कुछ हालोजना कर रहे थे क्योंकि वे सोच रहे थे कि इतने अमीर आदमी को अपने दोलत का कुछ हिसा अपने गरीब दोस्तों में बांट देना चाहिए परन तो कुछ की आँखों में एक नई चमक थी वे जानते थे कि अलगे मिश हर बार नकल नविशों के कमरे में लोटा था क्योंकि वे अरकाद को अंदकार से निकाल कर परकास की और जाते देख रहा था जब अरकाद को ग्यान का परकास मिल गया तो एक आउसर एक पद उसका इंतजार कर रहा था कोई भी उस जगे को नहीं भर सकता था जब तक की वहे अपने ग्यान को बढ़ाने ले और आउसर के लिए तैयार ने हो बादवाले लोग कई सालों तक अरकाद से बार बार मिलने गए जिसने खुशी शे उनका स्वागत किया उसने उने काफी समझदारी भरी सला दी जैसा अनुबवी लोग हमेशा खुशी-खुशी करते हैं और उसने उनकी बज़द के निवेस में मदद भी की ताकि उन्हें सुरक्षित ब्याज मिल सके और उनका मूल धन सुरक्षित रहे या वे एसे निवेसों में ने उलज जाएं जिन में उन्हें कोई लाब ने हो इन लोगों की जिंदगी में बदलाओ का ख्षन उस दिन आया जब उन्हें उस सत्य का एहसास हुआ जो अलकेमिस से अरकाद ने और अरकाद से उन्होंने सीखा था अपनी आमदनी का दस्वा हिस्सा खुद के लिए बचा कर अलग रखें धन्यवाद हिंदी ओडियो बुक टोट कॉम अध्याए टीन खाली पर्स के साथ इलाज बेविलोन बहुत ही प्रसिद शहर था इतने यूगों बाद भी वह दुनिया के सबसे शम्रद शहर की रूप में मशुहूर है जिसका खजाना हमेशा भरा रहता था परन्तु हमेशा से ऐसा नहीं था बेविलोन की अमेरिका कारण यह था कि इसके नागरिक बुद्धिमान थे उन्होंने अमीर बनने का फार्मूला सीख लिया था जब समराट सारगन अपने सत्रूं को पराजित करने के बाद बेविलोन लोटा तो उन्हें गंबिर स्थितिका सामना करना पड़ा उनके वजीर ने उन्हें बताया महा महीम ने सिंचाई के लिए बड़ी नहरे और पूजा अर्चना के लिए उंचे मंदिर बनवाए जिस वज़े से परजाजन कई साल तक समरद रहे परन्तु अब ये काम पूरे हो गए है इसलिए ज्यादातर नागरी अपनी गुजर बसर नहीं कर पा रहे है मजदूर पे रोजगार है वेपारियों की ग्रहा की बहुत कम हो गई है किसानों की फसल नहीं बिक रही है लोगों के पास सामान खरीदने के लिए प्रयापत धन नहीं है राजा ने पूछा हमने नहर और मंदिर बनवाने में इतना सारा धन कर्च किया था आकिर वेधन गया कहा वजीर ने कहा महराज वेधन हमारे शहर के मुठी वर अमीर लोगों के पास चला गया है वेधन हमारे अधिकांस नागिरिकों की उंगलियों में से उसी तरह फिसल गया जिस तरह बकरी का दूद छलनी में से फिसल जाता है चुंकि अब धन की नदिया बहना बंद हो गई है इसलिए ज्यादातर लोगों की आमदनी भी खत्म हो गई है समराट कुछ समय तक सोचते रहे फिर उन्होंने पूछा इतना सारा धन मुठी वर लोगों के पास कैसे चला गया वजीर ने जबाब दिया क्योंकि वे इसका तरीका जानते थे हम सफल लोगों की इस कारण निंदा नहीं कर सकते क्योंकि वे सफल होने का तरीका जानते है इसके अलावा यह भी उचित नहीं होगा कि वैद रूप से कमाए धन को जबरदस्ती छिन कर कम योग्य व्यक्तियों में बाट दिया जाए समराट ने पूछा सब लोग यह क्यों नहीं सीखते कि धन इकठा कैसे किया जाता है ताकि मेरे शहर का हर आत्मी अमीर बन जाए क्या यह संभव नहीं है बिल्कुल संभव है महराज परंतु उन्हें सिखाएगा कौन पूरोही तो और पुजारी तो निश्चित रूप से ऐसा नहीं कर सकते क्योंकि उन्हें धन कमाने के बारे में रत्ती भर्वी ग्यान नहीं है समराट ने पूछा वजीर तोलतमंद बनने का तरीका हमारे शहर में सबसे अच्छी तरह कौन जानता है आपके सवाल में ही जवाब चिपा है महराज बेविलोन में सबसे ज़्यादा दोलत किसके पास है मेरे काबिल वजीर तुमने बहुत अच्छी बात कही है अरकाद के सिवा और कौन हो सकता है वह बेविलोन का सबसे अमीर आदमी है उसे कल मेरे सामने पेश करो अगले दिन समराट के आदेश के अनुसार अरकाद उनके सामने उपस्तित हुआ हालांकि उसकी उमर सतर वर्सो चुकी थी परंतु वह अब भी चूस्तोर पुर्तिला था समराट ने कहा अरकाद क्या यह सच है कि तुम बेविलोन के सबसे अमीर आदमी हो लोग ऐसा कहते हैं महामहिम और कोई भी इसका विरोध नहीं करता तुम इतने दोलतमन कैसे बने उन आउसरों का लाव लेकर जो हमारे स्रेश्ट सहर के सभी नागरिकों के लिए उपलब्द है तुम्हारे पास शुरू में तो कुछ नहीं था सिर्फ दोलत कमाने की प्रबल इच्छा थी इसके अलावा और कुछ नहीं था महाराज समराट ने आगे कहा अरकाद हमारे शहर की स्थिती बहुत कम्वीर है सिर्फ मुठी वर लोग ही दोलत कमाने का तरीका जानते है इसलिए धन पर उनका एका अधिकार हो गया है जबकि हमारे अधिकांस नागरिक यह नहीं जानते कि वे अपनी आमदनी में से बचत करके दोलत मंद कैसे बन सकते है मैं चाहता हूँ कि बेबिलोन दुनिया का सबसे अमीर शहर बन जाए इसलिए इसमें बहुत से दोलत मंद लोग होने चाहिए इसके लिए हमें सब लोगों को यह सिखाना होगा कि अमीर कैसे बना जाता है मुझे बताओ अरकाद क्या दोलत मंद बनने का कोई रह्षय या फार्मूला है क्या इसे सिखाया जा सकता है महा महीम जो एक व्यक्ति जानता है उसे दूसरों को भी सिखाया जा सकता है समराट की आँखों में चमका गई अरकाद तुमने वही शब्द बोल दिये जो मैं सुनना चाहता था क्या तुम इस महान काम में अपना सहयोग दोगे क्या तुम कुछ लोगों को सिखा सकते हो जो आगे चल कर दूसरों को सिखाएं जब तक कि हम अपने शहर के हर नागरिक को अमीर बनने का फार्मूला नए दिखा दें अरकाद ने सिर जुका कर कहा मैं आपका विनमर सेवक हूँ और आपके आदेस का पालन करूँगा मेरे पास जितना भी ज्यान है मैं उसे अपने साथी नागरिकों की बेहतरी और समराट की संतुष्टी के लिए खुशी खुशी दूँगा अगर वजीर साहब मेरी कक्षा के लिए सो लोगों का प्रबंद कर दें तो मैं उन्हें खाली पर्स के साथ इलाज बताऊंगा कभी मेरा पर्स भी बेविलोन का सबसे खाली पर्स था परंतु मैंने इन साथ इलाजों से उसे मोटा कर लिया पंद्रे दिन बाद समराट के हुक्म से सो लोग शिक्षन मंदिर के बड़े हाल में एकत्रित हुए वे अर्दवरत के आकार में बैठे थे अर्काद एक छोटे चबूतरे पर बैठा था वहाँ पवित्तर दीपक जल रहा था जिसमें से एक अजीब और अच्छी खुस्भू आ रही थी जब अर्काद उठा तो एक विद्यार्थी ने अपने पडोसी को कोहनी मारते हुए कहा बेविलोन के सबसे अमीर आदमी को देखो परंतु वहे भी हम लोगों की तरह इंसान ही है अर्काद ने बोलना शुरू किया हमारे महान समराट के आग्याकारी सेवक के रूप में मैं आपके सामने खड़ा हूँ चुंकि मैं भी कभी धन की प्रबल इच्छा रखने वाला गरीब यूवक था और चुंकि मैंने अपने ग्यान की बदोलत परचूर दोलत हासिल की है इसलिए समराट चाहते हैं कि मैं आपको वह ग्यान प्रतान करूँ ताकि आप भी दोलत मत बन सकें मेरी जीवन यात्रा बहुत गरीबी में शुरू होई थी मेरे पास एसा कोई लाव नहीं था जो आपके या बेबिलोन के बाकी नागरिकों के पास नहीं हो उस समय मेरे पास एक बहुत पुराना परस था वह हमेशा खाली रहता था और मुझे इस बात से बहुत चिड़ोती थी मैं चाहता था कि मेरा परस मोटा रहे और इसमें सोने के सिके खनकते रहे इसलिए मैं खाली परस के इलाज खोजने में जुट गया मुझे कुल साथ इलाज मिले आज मैं आप लोगों को खाली परस के साथ इलाज बताऊंगा जो लोग बहुत दोलतबंद बनना चाहते हैं मैं उन्हें सला देता हूँ कि वे इन इलाजों पर अमल करें साथ दिनों तक हर दिन मैं आपको खाली पर्स के साथ इलाजों में से एक एक इलाज बताऊंगा मेरी बातों को ध्यान से सुनें मेरे साथ बहस करें आपस में चर्चा करें ये सबक अच्छी तरह से सीख लें ताकि आप भी अपने पर्स में दोलत का बीज बो सकें सबसे पहले तो आपको इस ग्यान से लाव उठा कर दोलतमंद बनना होगा इसके बाद ही आप इस काबिल बनेंगे कि आप ये सबक दूसरों को सिखा सकें मैं आपको पर्स मोटा करने के आसान तरीके सिखाऊंगा यह दोलत के मंदिर की पहली सीड़ी है कोई भी आदमी बाकी सीड़ी तब तक नहीं चर सकता जब तक वह है इस पहली सीड़ी पर दड़ता से अपने कदम ने रख लें अब हम पहले इलाज पर विचार करते हैं पहला इलाज अपने पर्स को मोटा करना शुरू करें अरकाद ने दूसरी पंक्ती में बैठे एक विचार मगन व्यक्ती से पूछा मेरे प्रिय मित्र आप क्या कहते हैं उस आदमी ने जवाब दिया मैं एक नकल नवीश हूँ और मरदा पत्रों पर रिकाउड लिखता हूँ मैंने भी यहीं से शुरुवात की थी इसलिए आपके पास भी दूलतमंद बनने का उतना ही अफसर है जितना मेरे पास था फिर अरकाद ने पीछे की तरफ बैठे एक लाल चेहरे वाले आदमी से पूछा आप अपनी आजीविका कैसे कमाते हैं उस आदमी ने जवाब दिया मैं मास बेशता हूँ मैं किसानों से बकरियां खरीद कर उने जिवह करता हूँ और फिर उनका मास ग्रहनियों को तथा उनकी खाल जूते बनाने वालों को बेशता हूँ चुकि आप भी मेहनत करके कमाते हैं इसलिए आपके पास भी सफल होने का उतना ही अफसर है जितना मेरे पास था इस तरह अरकाद ने यह पता लगाया कि हर आदमी कौन सा काम करके अपनी आजिवी का कमाता है सब लोगों से सवाल पूछने के बाद उसने कहा अब मेरे विद्यार्थियों आप देख सकते हैं कि एसे बहुत से काम और स्रम होते हैं जिन से इनसान धन कमा सकता है कमाई का हर तरीका धन की नदी की तरह है काम करने वाला अपनी मेहनत से उस नदी का रुख अपने पर्स की तरफ मोड लेता है इसलिए आपके पर्स में आपकी योग्यता के अनुसार धन की छोटी या बड़ी धारा बहती है क्या यह सच नहीं है सब लोगों ने कहा कि यह सच है अरकाद ने कहा अगर आप दोलतमन बनना चाते हैं तो क्या यह समझदारी पूर्ण नहीं है कि आप दोलत के उस सोट का उपयोग करना शुरू करें जिसे आपने पहले से स्थापित कर रखा है इस पर भी वे सहमत हो गए फिर अरकाद अंडों के एक करीब व्यपारी की और मुड़ा अरकाद ने उनसे पूछा अगर आप किसी डलिया में हर सुबै दस अंडे रखें और हर शाम को उन में से नो अंडे निकालें तो कुछ समय बाद क्या होगा कुछ समय बाद वह डलिया पूरी भर जाएगी क्यों? क्योंकि मैं हर दिन उसमें जितने अंडे टालता हूँ उससे एक अंडा कम निकालता हूँ अरकाद मुस्कुराते हुए कक्षा की और मुड़े क्या आप में से किसी का परस खाली है? वे लोग पहले तो खिशिया कर हांसे फिर उन्होंने मजाक में अपने खाली परस लहरा कर अरकाद को दिखाए अरकाद आगे बोला ठीक है अब मैं आपको खाली परस का पहला इलाज बताता हूँ आप वही करें जिसका सुझाओ मैंने अंडे के व्यापारी को दिया था अपने परस में डाले गए 10 सिकों में से सिर्फ 9 सिके बाहर निकालें जब आप अपनी सिर्फ 90% आमदनी को इखर्च करेंगे तो जल्दी ही आपका परस मोटा होने लगेगा परस भारी होने से आपको अच्छा लगेगा और आपके कलेजे को ठंड़क पहुचेगी यह सबक बहुत ही साधारन लगता है परन्तु साधारन होने के कारण मेरी कही बात को हलके पन से ने ले सत्ते हमेशा साधारन होता है मैं आपको बताऊंगा कि मैंने दोलत कैसे ही कठी की मैंने भी इसी तरह शुरुबात की थी पहले मेरा पर्स भी हमेशा खाली रहता था और मैं इसे कोसा करता था क्योंकि इसमें मेरी इच्छाओं को संतुष्ट करने के लिए धन नहीं रहता था इसलिए जब मैंने अपने पर्स में दस सिक्के डाल कर सिर्फ नो सिक्के बाहर निकालना शुरू किया तो यह भारी होने लगा इस उपाई पर चलने से आपका पर्स भी भारी हो जाएगा अब मैं आपको एक विचित्र सत्य सुनाता हूं जिसका कारण मैं नहीं जानता हूं जब मैंने खर्च के लिए सिर्फ 90% आपदनी रखी तब भी मेरा खर्च उतनी अच्छी तरह से चलता रहा मैं पहले जितनी कड़की में रहता था लगवग उतनी ही कड़की में रहा इसके अलावा कुछ समय बाद धन मेरे पास पहले से ज़्यादा आसानी से आने लगा निश्चित रूप से यह देवताओं का नियम है कि जो व्यक्ति अपनी आमदनी का एक निश्चित हिस्सा बचा कर रखता है और उसे खर्च नहीं करता है उसके पास धन ज़्यादा आसानी से आता है इसी तरह यह भी सही है कि धन्द खाली पर्स वाले पर महरबान नहीं होता है आप किस चीज को पाने के ज़्यादा इच्छुक है क्या आपके लिए रोजबर्रा की ततकालिक इच्छाओं की संतुष्टी ज़्यादा महतोपूर्ण है आभुसन, वस्तर, सजावट की चीजें, बेहतरीन व्यंजन ये चीजें जल्दी ही चली जाती है और भुला दी जाती है या फिर आपके लिए दूरगमी इच्छाओं जादा महतोपूर्ण है विशाल जाइदाद, स्वर्ण, भूमी, मवेशी, व्यापार, आमदनी देने वाले निवेश आप अपने पर्ष में से जो सिक्के निकालते हैं उनसे आपकी ततकालिकी इच्छाओं पूरी होती है आप अपने पर्स में जो सिक्षे बचाते हैं, उन से आपकी दूरगा में इच्छाईएं पूरी होती है मेरे विद्यार्तियों यह खाली पर्स का पहला इलाज था, जिसे मैंने खोजा था मैं पर्स में दस सिके डालता था और उन में से सिर्फ नो सिके खर्च करता था आप लोग इस पर आपस में विचार करें और अगर किसी को इसमें कोई गड़बर नजर आए तो वहे कल मुझे पता दे दूसरा इलाज, खर्च को नियंतरित करें अरकाद ने दूसरे दिन अपने विद्यार्थियों को संबोधित करते हुए कहा आप में से कुछ लोगों ने मुझे से यह पूछा है जब कोई अपनी पूरी आमदनी में अपना खर्च नहीं चला पाता है तो वह अपने पर्च में डाले गई दस सिकों में से एक सिका कैसे बचा सकता है कल आप में से कितनों के पर्च खाली थे सब ने जवाब दिया हम सब के परन्तु आपकी आमदनी समान नहीं है कुछ लोग दूसरों से ज़्यादा कमाते है कुछ का परिवार ज़्यादा बड़ा है इसलिए उनका पालन पोसन करने में वे ज़्यादा खर्च करते हैं परन्तु आमदनी और खर्च अलग अलग होने के बावजूद आप सब के पर्च एक जैसे यानि खाली थे अब मैं आपको इनसानों के बारे में एक ऐसा मन्य सचाई बताऊंगा वह सचाई यह है हमारे इस आफशक खर्च हमेशा हमारी आमदनी के अनुपात में बढ़ते रहेंगे जब तक कि हम इन्हें रोकने की कोशिस ने करें आफशक खर्च और इसकी इच्छाओं के बीच के फर्ग को नजर अंदास ने करें आपकी आमदनी से आपकी जितने इच्छाएं संतुष्ट हो सकती है आपकी और आपके परिवार की इच्छाएं उससे कहीं ज़ादा होती है उन इच्छाओं की संतुष्टी के लिए आमदनी कम पढ़ जाती है और बहुत से इच्छाएं ऐसी रह जाती है जो संतुष्ट नहीं हो पाती सभी लोगों के पास उससे ज़्यादा इच्छाएं होती है जितनी वे संतुष्ट कर सकते हैं आप सोचते होंगे कि मैं अपनी दोलत के कारण अपनी हर इच्छा पूरी कर सकता हूँ यह संभव नहीं है मेरे समय की सीमा है मेरी शक्ती की सीमा है मैं जितनी यात्रा कर सकता हूँ उसकी दूरी की सीमा है मैं जो खा सकता हूँ उसकी भी सीमा है मैं जितने उच्छा से आनंद ले सकता हूँ उसकी भी सीमा है किसान खेत में जहाँ भी खाली जगह छोड़ता है वहाँ पर धर्पतवार उगाती है उसी तरह जहां भी इच्छाओं के संतूष्ट होने की संभावना होती है वहाँ इंसानों के मन में इच्छाएं पैदा हो जाती है इच्छाएं ऐसे मित होती हैं परन्तों जिन इच्छाओं को आप पूरा कर सकते हैं वेज सीमित होती है अपनी जीवन सहली और खर्च की आदतों के बारे में अच्छी तरह सोचें एसा करने पर आपको कुछ ऐसे खर्च जरूर मिलेंगे जिनें कम या खत्म किया जा सकता है यह लक्षय बना लें कि आप जो भी सिका खर्च करें उसके बदले में आपको सत परतिसत संतुष्टी मिलें इसलिए आप जिन चीजों के लिए खर्च करना चाते हों उन्हें लिख लें सिर्फ आवशक चीजों को चुनें इसके अलावा सिर्फ उन्ही चीजों को चुनें जो आपकी 90 परतिसत आमदनी में संभव हो बाकी उन चीजों को हटा दे और उन्हें अपनी ऐसी मिती चाखा हिस्सा मान ले जो संतुष्ट नहीं होंगी उनका अफसोस नहें करें फिर अपने आउशक खर्च का बजट बना लें उस दस्में हिस्से को छुमें भी नहीं जो आपके पर्स को मोटा कर रहा है इसे अपनी प्रबल इच्छा बना लें जो संतुष्ट हो सकती है अपने बजट पर मेहनत करते रहें और इसमें फिर बदल करते रहें अपने पर्स को मोटा बनाई रखने की दिसा में बजट को अपना पहला सलाकार बनाई इस पर लाल और सुनेरे वस्तर वाले एक आदमी ने खड़े ओकर कहा मैं एक स्वतंतर व्यक्ती हूँ मैं मानता हूँ कि मुझे जिन्दगी की अच्छी चीजों का आनंद लेने का हक है इसलिए मैं बजट की गुलामी का विरोध करता हूँ जो यह तै करता है कि मैं कितना खर्च कर सकता हूँ और किन चीजों के लिए कर सकता हूँ मैं महसूस करता हूँ कि इस से मेरी जिन्दगी का अनंद कम हो जाएगा और मैं बोज उठाने वाले खचर की तरह बन जाऊँगा इस पर अरकाद ने जवाब दिया मेरे मित्र आपका बजट कौन बनाएगा उस आदमी ने कहा मैं खुद मान ले कि कोई खचर अपने बोज का बजट बनाए तो वह इसमें क्या शामिल करेगा क्या वह इसमें रत्न, कालिन और सोने की बरी सिलियां सामिल करेगा बिल्कुल नहीं वह इन कीमती चीजों को अपने बोज में शामिल नहीं करेगा इसके बज़ाए वह उस बोज में घास, अनास और रेगिस्तान के लिए पानी की मशक रखेगा बजट का उदेस्या यह है कि आपका पर्स मोटा बने बज़ट आपकी आउशक्ताओं को संतूस्ट करने में आपकी मदद करता है आउशक्ताओं के अलावा यह आपकी कुछ इच्छाओं को पूरा करने के लिए भी मदद करता है बजट द्वारा आप साधारन इच्छाओं से अपनी सबसे प्रवल इच्छाओं की रख्षा करते हैं ताकि वे पूरी हो सकें आपका बजट अंधेरी गुपा में चमकीली मशाल की तरह आपको दिखता है कि आपके पर्स में कहां छेद हो रहे हैं यह उन छेदों को सिलने में आपकी मदद करता है बजट आपके खर्च को इस तरह से नियंतरित करता है ताकि आप सिर्फ सुनिश्चित और संतुष्टी दायक उदेश्यों के लिए ही खर्च करें खाली पर्स का यह दूसरा इलाज है अपने खर्च का बजट बना ले ताकि आपके पास अपनी आउशक्ताओं को पूरा करने के लिए पैसे रहें और आप 90% आमदनी में ही अपनी बाकी महत्वपूर्ण इच्छाओं का आनंद ले सकें तथा उन्हें संतुष्ट कर सकें और इसा जरूर होगा क्योंकि आप खुद को अनुशाशित कर चुके हैं अब आप अपनी आमदनी का दस्वाइसा बचाने लगे हैं आपने अपने खर्च को नियंद्रित कर लिया है ताकि आपके बढ़ते वबे खजाने की रक्षा हो सके इसके बाद हम इस बात पर विच प्यार करेंगे कि आप अपनी बचत से कैसे मेहनत करवा सकते हैं और इसे कैसे बढ़ा सकते हैं पर्स में रखा धन कंजूस आदमी को संतुष्ट करता है लेकिन इससे आमदनी नहीं बढ़ती है अपनी आमदनी में से धन बचाना तो सिर्फ सुरुवात है उस बचत से जो आमदनी होगी उसी से हम दोलतमंद बनेंगे हम अपने धन या बचत से मेहनत कैसे करवा सकते हैं निवेश करके मेरा पहला निवेश दुर्भाग्य पूरुन था और उसमें मेरी सारी बचत डूब गई थी वह कहानी मैं आपको बाद में बताऊंगा मैंने अपना पहला ला कंसा खरीदने के लिए उसके पास प्रयाप्त पूंजी नहीं थी इसलिए वह उन लोगों से उधार ले लेता था जिनके पास अतिरिक्त धन होता था अगर एक सम्मानित और भरोसे मंद व्यक्ती था जब उसकी ठालें बिक चाती थी तो वह अपना करज तो चुकाता ही था उस पर उदारता से ब्याज भी देता था उसे दूसरा करज देते समय मैं उसके चुकाई गए ब्याज को भी करज में जोड़ देता था इस तरह से ने सिर्फ मेरे पूंजी बढ़ती थी बलकि मेरी आमदनी भी बढ़ जाती थी जब मेरी पूंजी सूद समेत मेरे पर्स मे लोगती थी तो मुझे बहुत संतुष्टी मिलती थी मेरे विद्यार्थियों मैं आपको बताता हूँ दोलत पर्स में खनखना रहे सिक्कों से नहीं बनती है दोलत तो निवेश से प्रापतामदनी से बनती है दोलत का आर्थ धन की वह धारा है जो लगातार पर्स में बहकर आती है और उसे हमेशा मोटा करती रहती है हर इनसान यही तो चाता है आप में से हर एक की भी यही इच्छा तो है कि आपके पर्स में आमदनी लगातार आती रहे भले ही आप मेहनत करें या कहीं सेर सपाटे पर चले जाएं मेरी आमदनी बहुत ज़्यादा है इतनी ज़्यादा कि मुझे बहुत अमीर आदमी कहा जाता है अगर को मैंने जो कर्ज दिया था वहे लावकारी निवेश के ख्षेतर में मेरा पहला परशिक्षन था इस अनुबव से मुझे जो ग्यान हासिल हुआ वहे मेरे बहुत काम आया मेरी जमा पुझी बढ़ने पर मैंने दूसरों को भी कर्ज दिया और लगातार निवेश करता रहा पहले तो कुछ जग़ों से और बाद में बहुत सी जग़ों से मेरे पर्स में धन की सुनेरी धहराएं बहकर आने लगी जिनका मैं अपनी सूजबूच से मन्चाह प्रियोग कर सकता था देखिए अपनी छोटी सी आमदनी से मैंने सुनेरे सेवकों की सेना तयार कर ली जिन में से हर सिक्का या सैनिक मेरे लिए काम करता था और धन कमाता था उन्ही की तरह उनकी संताने भी मेरे लिए काम करती थी और फिर उनकी संताने जब तक कि उनके संयुत बर्यासों से मुझे काफी आमदनी नहीं होने लगी जब आमदनी अच्छी हो तो धन तेजी से बढ़ता है जैसा आप इस उधारन में देखेंगे एक किसान ने अपने पहले पुत्र के जनम के समय एक साउकार के पास चांदी के तर्सी के ब्यास पर जमा करा दिये उसने साउकार से कहा कि जब उसका पुत्र 20 साल का हो जाए तो वह मुल्दन को सूद सहीत वापस लोटा थे साउकार हर 4 साल में 25% ब्यास देने के लिए तयार हो गया किसान अपने पुत्र के लिए यह धन अलग रख रहा था इसलिए उसने साउकार से कहा कि वह ब्यास को भी मुल्दन में जोड़ता रहे जब वैलर का 20 साल का हुआ तो किसान हर बार फिर साउकार के पास गया और अपनी जमा की राशी के बारे में पुस्ताच की साउकार ने बताया कि चुकि उसकी रखम चक्रवर्दी ब्याच से बढ़ रही थी इसलिए उसने चांदी के जो 10 सी के जमा किये थे वे अब बढ़ कर 35 सी के हो गए है यह सुनकर किसान बहुत खुश हुआ चुकि उसके पुत्र को अभी धन की जरूरत नहीं थी इसलिए उसने वेह धन साउकार के पास ही जमा रहने दिया जब पुत्र 50 साल का हुआ इस दोरान उसका पिता इस दुनिया से जा चुका था तो साउकार ने हिसाब चुकाते हुए पुत्र को चांदी के 115 सिक्के दिये इस तरह 50 साल में यह निवेश चक्रवर्टी ब्याज के कारण लगवद 17 गुना बढ़ गया यह खाली पर्स का तीसरा इलाज है हर सिक्के से मेहनत करवाते रहें जब तक कि यह और सिक्के पैदा नै करे ठीक उसी तरह जिस तरह मवेशी करते हैं यह सुनिश्चित करें कि हर सिक्के का निवेश आपको आमदनी देता रहे और धन की धारा लगातार आपके पर्स में बहकर आती रहे चोथा इलाज अपनी पूंजी की रक्षा करें अरकाब ने चोथे तिन अपनी कक्षा से कहा दुर्भग्य को चमकता निशाना अच्छा लगता है इनसान को अपने पर्स में रखे धन की द्रड़ता से रक्षा करनी चाहिए अगर वह इसा नहीं करेगा तो धन उसके पास से चला जाएगा इसलिए समझदारी इसी में है कि पहले वह छोटी रकम को सुरक्षित रखना सीखें तब ही देवताओं को यह विश्वास होगा कि हम बड़ी रकम को सुरक्षित रख पाएंगे जिसके भी पास धन होता है उसके सामने बहुत से प्रलोवन आते हैं उसे कई ऐसे अउसर लल्चाते हैं जब उसे लगता है कि वह बहुत अच्छी योजनाओं में निवेस करके बहुत लाब कमा सकता है अक्सर उसके मित्र और रिष्टेदार एसे निवेसों में उच्छा से प्रिवेस करते हैं और उसे भी एसा ही करने के लिए प्रेजित करते हैं निवेश का पहला दमदार नियम है आपके मूलधन की सुरक्षा अगर मूलधन के चले जाने का खत्रा हो तो क्या जादा कमाई के लालच में पढ़ना समझदरी है मुझे इसमें जरा भी समझदरी नजर नहीं आती है अगर आप इतना बड़ा जोखिम उठाते हैं तो इसकी स कुंजी सुरक्षित लोट आएगी फटा फट अमीर बनने की हवाई इच्छाओं से गलत दिसा में नहीं चले जाएं किसी व्यक्ति को करज देने से पहले आपको यह सुनिशित कर लेना चाहिए कि उसमें करज चुकाने की समर्थ्य है यह भी देख लें कि करज चुकाने के बारे में उसकी परतिष्टा कैसी है ताकि कहीं अंजाने में आप उसे अपनी मेहनत की कमाई तोफे में ने दे रहे हों किसी भी क्षेतर में निवेश करने से पहले अपने मूल धन पर मंडराने वाले खत्रों के बारे में जान ले मेरा पहला निवेश दोस्पूर्ण और दुखत था, एक साल तक मैंने महनत से जो पैसा बचाया था, उसे मैंने अजमर नमक इंट बनाने वाले को दे दिया था, जो दूर देशों की यातरा पर जा रहा था, वहे इस बात के लिए तैयार हो गया कि वहे टायर से मेरे लिए फिनिशियंज के दुरलब रतन खरीद ला आज के टुगडे पकड़ा दिये, मेरी पूरी जमा पुंजी चली गई थी, आज मेरे पास इतना ग्यान आ चुका है कि मैं तत्काल समझ लूँगा कि रतन खरीदने के लिए इंट बनाने वाले पर भरोसा करना मुरुखता है, मैं अपने अनुभोवों की समझदारी से आप धन के प्रबंदन में अनुभोवी लोगों की समझदारी बरी सला लें, इस तरह की सला मांगने पर मुफ्त मिल जाती है, हो सकता है यह सला उतनी ही मुल्यवान साबित हो जितनी रकम का आप निवेश करने जा रहे हैं, सच तो यह है कि अगर यह सला आपकी पूंजी को यह उसे खाली होने से बचाता है, अपने जमा पूंजी को नुकसान से बचाएं, सिर्फ वही निवेश करें जहां आपका मुल्धन सुरक्षित रहें, जहां आप जब चाहें उसे दुबारा वापस पा सकें, और जहां आपको उचित ब्याज लगातार मिलता रहें, अपने घर को लावकरी निवेश बनाएं, अरकाद ने अपनी कक्षा को पांचवा सबग सिखाते हुए कहा, इंसान अपनी कमाई का दसवा हिस्सा, इसलिए अलग रखता है, ताकि वह भविश्य में जीवन का आनद ले सके, बहराल अगर वह अपनी आमदनी के बचे हुए नो हिस्सों में से कुछ बचा सके और उसका लावकरी निवेश कर सके, तो उसका खजाना ज्यादा तेजी से बढ़ेगा, बेविलोन के बहुत से लोग अपने परिवारों के साथ किराए के मकानों में रहते हैं, हलांकि उनके आस-पास का माहुल अच्छा नहीं रहता है, जिन से हर औरत को खुशी मिलती है, उन मकानों में बच्चों के खेलने के लिए कोई जगए नहीं होती है, इसलिए वे गंदी गलियों में खेलते रहते हैं, किसी भी व्यक्ति का परिवार तब तक पूरी जिन्दगी का आनंद नहीं ले सकता, जब तक कि उसके मकान में इत और अंगूर खाकर हर इंसान खुश होता है, अपने घर का स्वामी बनने में उसे करो का एसास होता है, इससे उसका आतम विश्वास बढ़ता है और वहे अपने सभी परियासों में ज़्यादा मेहनत करता है, इसलिए मैं यह सला देता हूँ, कि हर आदमी के पास अपना सकता है, हमारे महान समराट ने वेविलोन की दिवारों को इतनी दूर तक फैला लिया है, कि इसके भीतर बहुत सी खाली जमीन पड़ी है, जिसे बहुत उचित कीमत पर खरिदा जा सकता है, मेरे वित्यारतियों, मैं आप लोगों से यह भी कहता हूँ, कि साहुकार खुशी खुशी उन लोगों को उधार देते हैं, जो अपनी परिवार के लिए जमीन और मकान खरिदना चाहते हैं, इस नेक काम के लिए आपको रकम आसानी से उधार मिल जाएगी, आप इंट बनाने वाले और मकान बनाने वाले को पैसे देने के लिए उधार ले सकते हैं, बसरते आप अपनी तरफ से भी थोड़ी सी जम्मापूजी लगाएं और यहे विश्वास दिला दें कि आप कर्ज चुका सकते हैं तब आपको सची खुशी का एसास होगा क्योंकि आप एक बहुत मुल्यवान जायदार के स्वामी बन जाएंगे और उस पर आपका इकलोता खर्च य ये एक मशक पानी ले सके इस तरह ग्रह स्वामी बनने वाले व्यक्ति को बहुत से लाब होते हैं इससे उसका खर्च भी बहुत कम हो जाता है इससे उसकी आमदनी का आधिक हिस्सा उसकी इच्छाओं की संतुष्टी तथा आनंद के लिए उपलब्द होता है यह खाली पर जाको छट्वें दिन संबोधित करते हुए कहा हर व्यक्ति की जिन्दगी बच्पन से बुढ़ापे की तरफ चलती है यह जिन्दगी का मार्ग है और इस पर हर एक को चलना पड़ता है जब तक कि देवता उसे ऐ समय ही अपने पास ने बुला लें इसलिए मैं आपसे कहता हूं कि इनसान को अपने बविश्य या बुढ़ापे के लिए उचित आमदनी की व्यवस्ता कर लेना चाहिए इसके अलावा उसे इस बात की भी व्यवस्ता कर लेना चाहिए कि अगर वह इस दुनिया में ने रहे तो भी उसके परिवार को सहारा तथा आराम मिलता रहे के बारे में विचार करना चाहिए उसे कुछ ऐसे निवेसों की योजना बनाना चाहिए जो कई साल तक सुरक्षित रूप से बढ़ते रहे और जरूरत के समय काम आए जिसकी उसने समझदारी से पहले ही कलपना कर ली थी इनसान कई तरीकों से अपने भविश्य के लिए ध इस वज़े से मैं इस योजना की सला नहीं देता हूँ भविश्य के लिए धन सुरक्षित रखने के उदेश्य से इनसान घर या जमीन खरिच सकता है अगर समझदारी से घर या जमीन को चुना जाए ताकि भविश्य में भी उसकी उप्योगिता तथा मुल्य में वरदी हो तो ऐसा करना लाबकरी है भविश्य में इस जाइदात को बेचकर अपने लक्षय को हासिल किया जा सकता है इसके अलावा इनसान नियमित रूप से साहुकार के पास छोटी छोटी रासियां जमा करके अपने धन को बढ़ा सकता है साहुकार द्वारा दिया जाने वाला ब्यास जब मूलडन में जुड़ जाएगा तो धन रासि बहुत बढ़ जाएगी मैं आसन नाम के मोची को जानता हूँ कुछ समय पहले उसने मुझे बताया था कि आठ साल से हर सब्ता वे साहुकार के पास चान्दी के दो सिक्के जमा कर रहा है साहुकार ने उसे हाल ही में उसका इसाब बताया जिसे सुनकर वह बहुत खुश हुआ उसने जो छोटी छोटी राशियां जमा की थी वे हर च्यार साल में 25 परतिसत ब्यास की आम दर से बढ़कर अब चान्दी के 1040 सिक्कों में बदल गई है मैंने खुश होकर उसे आगे भी बचत करने के लिए प्रोचाइद किया अपने अंकों के ज्यान से मैंने उसे बताया कि अगर वह 12 साल तक हर सब्ते चान्दी के दो सिक्के जमा करता रहेगा तो साहुकार उसे चान्दी के 4000 सिक्के देगा और इतनी रकम उसकी पूरी जिन्दगी के खर्च के लिए प्रयाप्त होगी जब नियमित रूप से जमा करने पर छोटी रासी इतने लावकरी परिणाम देती है तो किसी व्यक्ति का व्यवसाय या निवेश कितना ही समरद हो उसे यह व्यवस्ता कर लेना चाहिए कि उसके बुड़ापे और परिवार की रक्षा के लिए प्रयाप्त दोलत हो मेरी इच्छा होती है कि मैं इसके बारे में और भी कुछ कम हूँ मेरा यह विश्वास है कि किसी दिन समझदारी से सोचने वाले लोग मोद के खिलाप परिवार को सुरक्षित रखने की योजनाई बनाएंगे इस योजना में बहुत से लोग नियमित रूप से छोटी सी रासी जमा करेंगे और उस जमा रासी से एक अच्छी रकम मरत सदस्य के परिवार को दी जाएगी मैं चाहता हूँ कि ऐसा हो और मैं ऐसा करने की प्रवल सला देता हूँ परंतु आज यह संभव नहीं है क्योंकि यह काम किसी इंसान या पार्टनर्शिप की जिंदगी तक सिमित नहीं है इस तरह की योजना को समराट के सिंगासन की तरह स्थिर होना चाहिए मुझे लगता है कि किसी दिन इस तरह की योजना बनेगी और यह बहुत से लोगों के लिए वर्दान साबित होगी क्योंकि सिर्फ पहले छोटे बुगतान के बाद ही व्यक्ति के मर जाने पर उसके परिवार के लिए दोलत की व्यवस्ता हो जाएगी परंतु चुंकि हमारे समय में इस तरह की योजना नहीं है और हमारे जीवन काल में ऐसी जोजना होगी भी नहीं इसलिए हमें अपने संसादनों का लाब उठा कर अपने लक्षय को हासिल करने के दूसरे तरीके खोजना चाहिए इसी वज़े से मैं सब लोगों को सुझाओ देता हूँ कि वे अच्छी तरह सोच कर समझदरी पूर्ण तरीकों से अपने बुढ़ापे के लिए धन की व्यवस्ता कर लें क्योंकि जब कोई आदमी कमा नहीं सके या जब परिवार का मुख्या चला जाए तो खाली पर्स बहुत दुख का कारण बन जाता है तो खाली पर्स का छटवा इलाज है अपने बुढ़ापे और अपने परिवार की रक्षा के लिए पहले से ही व्यवस्ता कर लें अरकाद ने साथमे दिन अपनी कच्छा को संबोदित करते हुए कहा मेरे पित्यार्थियो आज मैं आपको खाली पर्स का एक सटीक उपचार बताने जा रहा हूँ परन्तु आज मैं धन के बारे में नहीं बलकि आप के बारे में बातें करूँगा जो अलग-लग रंगों के कपड़ों में मेरे सामने बैठे हैं मैं इनसान के दिमाग और जिंदगी की उन चीजों के बारे में बातें करूँगा जो उसकी सबलता के समथन या विरोध में काम करती है कुछ समय पहले एक यूवक मेरे पास उधार मांगने आया जब मैंने उससे पूछा कि उसे इसकी जरूरत क्यों पड़ी तो उसने जवाब दिया कि उसके खर्च उसकी आमधनी से ज़्यादा है इस पर मैंने उससे कहा कि एसी स्थित्य में कोई विसावकार उसे करज नहीं देगा जब तक कि उसके पास अतिरिक्त धन कमाने की क्षमता ने हो जिससे वह अपना करज चुका सके मैंने उससे कहा तुम्हें अपनी आमधनी बढ़ाना चाहिए कमाने के अपनी क्षमता को बढ़ाने के लिए तुमने क्या किया है युवक ने कहा मैंने वह सब किया है जो मैं कर सकता हूँ दो महिनों में छै बार मैंने अपने मालिक के पास जाकर अपनी तनक्वा बढ़ाने का आगरह किया परन्तु मुझे सफलता नहीं मिली कोई भी व्यक्ति इस से ज़्यादा बार यह अनुरोत नहीं कर सकता हम उसके भूले पन पर हस सकते हैं परन्तु उस यूवक में आमदनी को बढ़ाने के लिए आवशक एक महतोपोर्ण गुण था उसमें ज़्यादा कमाने की प्रबल इच्छा थी जो बहुत उचित और सरानिय है उपलब्दी से पहले उसकी इच्छा होना चाहिए आपकी इच्छाएं प्रबल और निच्छित होनी चाहिए सामान्य इच्छाएं सिर्फ कमजोर चाहत होती है अगर किसी इनसान में सिर्फ अमीर बनने की चाहत है तो उससे कोई फाइदा नहीं होगा परंतु जिस व्यक्ती में पांच स्वर्ण मुद्राइं कमाने की इच्छा है उसकी इच्छा निच्छित है और वहे इसे पूरा कर सकता है जब वहे इसे हासिल करने के लिए लक्षे की सक्ती का प्रियोग करेगा और सफल हो जाएगा तो अगली बार वहे दस स्वर्ण मुद्राइं कमाने के लिए उन्हीं तरीकों का प्रियोग कर सकता है फिर 20 मुद्राओं के लिए और बाद में 1000 मुद्राओं के लिए और देखते ही देखते वहें अमीर बन जाएगा अपनी एक निश्चित छोटी इच्छा को पूरी करना सीख कर उसने बड़ी इच्छा पूरी करने का परशिक्षन पा लिया है इसी परक्रिया से दोलत हासिल की जाती है पहले छोटी रासी फिर उससे बड़ी रासी जब तक की इनसान सीख कर जादा सक्षम नहीं बन जाता इच्छा या असान और निश्चित होना चाहिए अगर वे बहुत जादा या बहुत जटिल हो या एसी हो जिने हासिल करने का परशिक्षन उस व्यक्ति के पास नए हो तो सभलता नहीं मिलती है जब मनुष्य अपने काम में ज़्यादा कुशल बनता है तो वह अपनी कमाने की इक्षमता को भी बढ़ा लेता है जब मैं गरीब नकल नवीश था तो हर दिन कुछ सिकों के बडले में मरदा पतर लिखता था तो मैंने देखा कि कुछ नकल नवीश मुझसे ज़्यादा काम करते थे और इस कारण उन्हें मुझसे ज़्यादा अंधनी होती थी इसलिए मैंने यह संकल्प किया कि मैं भी उनके जितना काम करूंगा उनका ज़्यादा सफल होने के कारण जानने में मुझे ज़्यादा समय नहीं लगा मैंने अपने काम में ज़्यादा रूची ली एकागरता से काम किया अपने प्रियास में ज़्यादा लगन का प्रियोग किया और देखते ही देखते, मैं जितने मरदा पत्रों पर लिखता था, बहुत कम लोग उससे ज़्यादा लिख सकते थे, जल्दी मुझे अपनी बढ़ी उख्षमता की वज़े से पुरुसकार मिला, अपनी ख्षमता बढ़वाने के लिए, मुझे अपने मालिकों के पास सहे बा अगर वह कारीगर है, तो वह अपने व्यावसाई में सरवादी की योग्य व्यक्ति से सीख सकता है, अगर वह कानून या उप्चार के क्षेतर में मेहनत करता है, तो वह अपने व्यावसाई के बाकी लोगों से विचार मिमर्ज कर सकता है, या उनकी सलाल ले सकता है, अगर कि बुद्धिमान लोग नई योगताइं सीखते रहते हैं ताकि वे बहतर डंग से उनकी सेवा कर सके जिनके सरंक्षन पर उनकी प्रगती निर्वर है इसलिए मैं सभी व्यक्तियों से आगरे करता हूं कि वे प्रगती की पहली कतार में खड़े रहें और स्थिर ने रहें क्य बहुत सी चीजें इनसान की जिन्दगे को लाबगारी अनुवव से समरत बनाती है अगर किसी इनसान में आतम सम्मान है तो उसे आगे बताए गई काम करना चाहिए उसे अपना कर्ज यथा संभव सिगरता से चुकाना चाहिए और एसी चीजें नहीं खरेदना चाहिए जि जब देवता उसे अपने पास बुला लें तो उसके जायदात का उचित और गरिमा पूर्ण बंटवारा हो सके उसे दुरभग्य के शिकार लोगों पर तया करना चाहिए और तार्किक सीमाओं के भीतर उनकी मदद करना चाहिए उसे अपने प्रियजनों के प्रती विचार पूरवक काम करना चाहिए इस तरह खाली पर्स का सात्मा और अंतिम इलाज है अपनी शक्तियों का विकास करना अधिक बुद्धिमान तथा योग्य बनने के लिए अध्यन करना आतम सम्मान से काम करना ऐसा करने पर आप में यह आतम विश्वास आ जाएगा कि आप साबद चाहने वाले सभी लोगों से इन पर अमल करने का अग्रे करता हूँ मेरे मित्रो बेबिलोन में इतना सोना भरा पड़ा है जिसकी आप कलपना भी नहीं कर सकते यहाँ पर सब के लिए प्रचूर दोलत है आगे बढ़ें और इन सचाईयों पर अमल करें ताकि आप सम्रद औ दोलतमंद बन सकें जो आपका अधिकार है आगे बढ़ें और इन सचाईयों को दूसरे लोगों को भी सिखाएं ताकि हमारे सम्राट का हर सम्मानित नागरी हमारे प्रिय शहर की अपार दोलत में सहभागी बन सकें धन्यवाद हिंदी ओडियो बुक डोट कॉम अध्याए 4 सोभाग्य की देवी से मिलें हिंदी ओडियो बुक डोट कॉम अगर कोई इनसान भाग्य साली है तो उसके सोभाग्य की सीमा के बारे में कोई वविश्यवानी नहीं की जा सकती अगर उसे नदी में भी फैंक दिया जाए तो नए सिर्फ वह तैर कर बाहर निकल आता है आज से 4000 साल पहले प्राचीन बेविलोन में भी मनुष्यों के मन में सोभाग्य साली बनने की इच्छा इतनी प्रबल थी जितनी आज के इनसान के मन में है हम सब चाहते हैं कि सोभाग्य की चंचल देवी हम पर महरबान हो जाए क्या कोई यह सा तरीका है जिसे हम उस देवी का ध्यान खींच सकें बलकि उसके उधार वरदान भी पा सकें क्या सोभाग्य साली बनने का कोई तरीका है प्राचीन बेविलोन के विक्तियों के मन में भी यही सवाल उठा उन्होंने यह पता लगाने का फैसला किया वे चतुर और विचारवान थे इसी वज़े से उनका शहर अपने समय का सबसे समरद और शक्तिसाली सहर बना उस पुराने समय में स्कूल या कोलेज नहीं थे बहराल बेविलोन में ग्यान का एक केंदर था और वह सैदान्तिक नहीं बलकि बहुत वैवारिक था बेविलोन के उंची इमारतों में एक इमारत समराट के महल, हेंगिंग गार्डन और देवी देवताओं के मंदिरों जितनी महतोपूंड थी, आपको इतिहास की पुस्तकों में इसका बहुत कम जिकर मिलेगा, इस बात की बहुत संभावना है कि आपको इसका जिकर मिलेगा ही नहीं, बहराल इस इमारत का उस यूग के चिंतन पर पुले मंच पर विचार वी मर्स होता था, इसकी दिवारों के भीतर सभी व्यक्ति बराबर होते थे, सबसे गरीब सेवक भी अपने तरकों से शाही घराने के राजगुमार के विचारों को गलत साबित कर सकता था, ज्यान के मंदिर में कई लोग नियमित रूप से जाते थ इन में से एक अरकाद नामक बुद्धिमान आदमी था, जिसे बेबिलोन का सबसे अमीर आदमी कहा जाता था, उसका अपना विशेस हाल था, जहां लगबग हर शाम को बहुत से लोग रोचक विशों पर चर्चा और बहस करने के लिए इकटे होते थे, इन लोगों में आवे सोबाग्य या कुछ किसमती को आकरसित करने का तरीका जानते थे, जब अरकाद अपने मंच पर आया, तो सूरज रेगिस्तानी धूल की धुंद के बीच आग की बड़ी लाल गेंद की तरह चमकते हुए अभी अभी डूबा था, असी लोग उसके आने का इंतजार कर रहे थे और फर्स पर विचे कालेनों पर बैठे हुए थे, बाकी लोग आते जा रहे थे, अरकाद ने पूछा, आज श्याम को हम किस विशय पर चर्चा करेंगे, थोड़े संकोज के बाद कपड़े बुनने वाले एक लंबे व्यक्तिने खड़े होकर कहा, मैं चाहता एक खास विशय पर चर्चा हो, परंतु मैं इसे बताने से डरता हूँ, अरकाद कि कहीं यह है आपको और आपके मित्रों को मुर्कता पूर्ण ने लगे, जब अरकाद और बाकी लोगों ने उससे वह विशय बताने का अग्रे किया, तो उसने कहा, आज के दिन मैं खुश क खुश किस्मत था, क्योंकि मुझे स्वन्ड मुद्राओं से भरा एक परस मिल गया, मेरी प्रबल इच्छा है कि मैं हमेशा खुश किस्मत रहूं, मुझे लगता है कि हर व्यक्ति की यही इच्छा होगी, इसलिए मैं सुझाओ देता हूँ, कि हम इस विशय पर बहस करें, क किस पर हमें चर्चा करनी चाहिए, उस लोगों के लिए अच्छी किस्मत का मतलब संयोग या अक्समात गठना है, जो बिना किसी उदेश्य या कारण के हो सकती है, बाकी लोगों को यह विश्वास होता है, कि हमारी खुश किस्मती, हमारी सब से उदार देवी, अश्टर की करपा पर निर्वर है, जो उन लोगों को उदारता पूरवक पुरुशकार देती है, जो उसे खुश करते हैं, मित्रो, आप लोगों की क्या राय है, क्या हम यह पता लगाएं, कि हम किन तरीकों से खुश किस्मती को आकरशित कर सकते हैं, ताकि हम सब खुश किस्मत बन सके हाँ हाँ बहुत पढ़िया रहेगा उत्सुक शरुताओं के बढ़ते समूँ ने जवाब दिया इस पर अरकाद ने आगे कहा चर्चा सुरू करने से पहले आप लोग मुझे बताएं कि आप में से किन लोगों को हमारे मित्र कपड़ों के बुनकर की तरह के अनुबव हुए है जब उन्हें बिना कोशिस के बहुमुल्य खजाने या रत्न मिले हूँ एक चुप पीछा गई सब ने एक दूसरे की तरफ देखा परन्तु कोई भी कुछ नहीं बोला अरकाद ने पूछा क्या एसा और किसी के साथ नहीं हुआ फिर तो इस तरह की खुश किसमती बहुत ही दुरलब होगी अगर आप में से कोई यह सुजाओ दे कि हम अपनी कोश कहां से सुरू करें अच्छे कपड़े पहने हुए एक युवक ने कहा मैं बताता हूँ जब कोई व्यक्ती खुश किसमती के बारे में बातें करता है तो क्या यह सुभाविक नहीं है कि उसके विचार जुवे की टेबल की और मुड़े क्या वहाँ हमें ऐसे लोग नहीं मिलते हैं जो जीतने के लिए देवी की करपा चाहते हैं उसके बैठने के बाद एक आवाद सुनाई दी रुको मत अपनी बात पूरी करो हमें बताओ क्या जुवे की टेबल पर देवी ने तुम पर करपा की क्या क्यूब में लाल हिसा उपर आया था और तुमने जुवे घर के मालिक से धेर सारा धन जीता था या फिर क्यूब का निला हिसा उपर आया था जिससे जुवे घर का मालिक तुम्हारा मेनत से कमाया गया धन बटोर कर ले गया था यूवक ने हंसकर जवाव दिया मुझे यह स्विकार करने में कोई संकोष नहीं है कि सोभग्य की देवी को तो शायद यह मालूम ही नहीं था कि मैं वहाँ पर था परंतु आप में से बाकी लोगों के साथ तो ऐसा हुआ होगा क्या आपने पाया है कि देवी यह सी जगों पर आपका इंतजार कर रही थी और क्यूब को फायदे के लिए पलट रही थी हम यह सुनने और सीखने के लिए उत्सुक हैं अरकाद ने कहा बहुती समझदारी पूर्ण शुरुवात है हम यहां हर प्रशन के सभी पहलों पर विचार में वर्स करने के लिए इकठे हुए हैं जुए की टेवल को नजर अंदाज करना अधिकांस लोगों की उस प्रबल भावना को नजर अंदाज करना है जिसमें व्यक्ति कुछ चांदी के सिक्के दाओं पर लगाने के बाद देर सारी स्वन मुद्राइं जीतने की आशा करता है एक अन्यस रोता ने कहा इस से मुझे कल की गुर्दोड की याद आ गई अगर सोभागे की देवी जुए गर्ज में मिल सकती है तो निश्चित रूप से वह गुर्दोडों को भी नजर अंदाज नहीं करती होगी जहां सजे वे रत और तेज गती से दोड़ते गोड़े बहुत चाला रोमांस प्रदान करते हैं अरकाद हमें इमानदारी से बताएं कि क्या उसने आपके कान में दीरे से यह फुस्पसा दिया था कि आप कल निनेवे के भूरे गोड़ों पर अपना दाव लगाएंगे मैं आपके पीट पीछे ही खड़ा था और जब मैंने सुना कि आप उस भूरे गोड़ों पर दाव लगा रहे हैं तो मुझे अपने कानों पर यकीन नहीं हुआ हम सब जानते हैं जिसमें आपके शामिल है कि निस्पक्स दोड़ में पूरे एसीरिया में कोई भी गोड़ा हमारे प्रिया गोड़ों को नहीं हरा सकता क्या देवी ने आपके कान में चुपके से कह दिया था कि भूरे गोड़ों पर दाव लगा दो क्योंकि आखरी चकर के अंदर वाला काला गोड़ा लड़कडा गया था जिससे हमारे गोड़ों की रा में बादा आ गई और भूरे गोड़े रेस में जीत गए हालांकि वे इस योगयन नहीं थे अरकाद ने इस ठिटोली पर मुस्कुराते हुए कहा हमारे पास यह महसूस करने का क्या कारण है कि सुभगय की देवी गुरदोड में किसी विक्ति के दाओं में इतनी रूची लेंगी मेरे लिए वे प्रेम और गरिमा की देवी है जो जरूरतमन लोगों की मदद करती है और योग्य लोगों को पुरुसकार देती है मैं जुएगर या गुरदोडों में उनकी तलास नहीं करता हूँ जहां ज़्यादातर लोग धन कमाने के बज़ाई कमाते है इसके बज़ाई मैं दूसरी जग़ों पर उनकी तलास करता हूँ जहां इन्शानों के काम ज़्यादा महतोपूर्ण और पुरुसकार के योग्य होते है चाहे खेती हो या इमानदारी से किया जाने वाला व्यवसाई सभी कामों में इन्सान के पास अपनी कोशिसों और सोदों के लाब कमाने का अवसर होता है शायद हमेशा उसे पुरुसकार नहीं मिलेगा क्योंकि कई बार उसका निर्ने गलत हो सकता है और कई बार हवाएं और मौसम उसकी कोशिसों पर पानी फिर सकते है बहराल अगर उसमें लगन होगी तो आम तोर पर उसे हमेशा लाब होगा क्योंकि लाब का आवसर हमेशा उसके पक्ष में होता है परन्तु जब कोई व्यक्ती चुवे की टेबल पर जुवा खेलता है तो स्थिती उल्टी होती है यहाँ पर लाब का आवसर हमेशा जुवे घर के मालिक के पक्ष में होता है जुवा इस तरह से खिलाया जाता है ताकि वह हमेशा मालिक के पक्स में रहे यह उसका व्यवसाय है जिसमें वह खिलाडियों के दाउं से लाब कमाने की योजना बनाता है जुवा खेलने वाले बहुत कम लोग यह बात जानते है कि जुए गर के मालिक का लाब कितना सुनिश्चित होता है और उसके जीतने की संभावना कितने निश्चित होती है उधारन के लिए हम क्यूब पर लगाएगए दाओं के बारे में विचार करें जब भी इसे फेंका जाता है तो हम इस बात पर दाओं लगाते हैं कि कौन सा इसा सबसे उपर आएगा लाल हिस्सा आने पर जुए गर का मालिक हमें दाओं पर लगे धन का च्यार गुना देगा परंतु अगर बाकी पांच हिस्सों में से कोई भी हिस्सा उपर आता है तो हमने दाओं पर जो पैसा लगाया था वहे डूप जाएगा इस तरह हर दाओं में हमारे हारने की संभावना पांच गुनी है परंतु मालिक जीतने पर सिर्फ चार गुना पैसा देता है इसलिए हमारे जीतने की संभावना चार गुनी है एक रात के खेल में जुए करका मालिक दाओं पर लगाए गए पूरे धन का पांचवा हिस्सा या बीस पर तिस अतलाब में कमाने की उम्मिद कर सकता है जब स्थिती इस परकार की हो जिसमें व्यक्ति अपने लगाए गए सभी दाओं पर बीस परतिसत धन गवादे तो वह सिर्फ कभी कबार ही जीतने की उम्मिद कर सकता है एक स्रोता ने कहा बहराल कई बार कुछ लोग बहुत बड़ी रकम जीत लेते हैं अरकाद ने कहा हाँ एसा भी होता है सवाल यह है कि क्या उन खुश किसमत लोगों के लिए इस तरह से हासिल किये गए धन का कोई स्थाई मैतव है मैं बेविलोन के कई सफल लोगों को जानता हूँ परन्तु उन में से एक भी ऐसा नहीं है जिसने अपनी सफलता की शुरुवात जुवेगर की टेवल से की हो आप लोग भी कई धन्वान लोगों को जानते होंगे मैं यह जानना चाहूँगा कि हमारे सफल नागरिकों में से कितने अपनी सफलता की शुरुवात का स्रे जुवेगर को दे सकते हैं क्या आप ऐसे लोगों को जानते हैं लंबी खामुसी के बाद एक मस्करे ने पूछा क्या हम जुवेगर के मालिकों को इस जान्च में शामिल कर सकते हैं अरकाद बोला अगर आप किसी और के बारे में नहीं सोच सकते तो फिर अपने बारे में कहें क्या हमारे बीच में ऐसे लोग हैं जो जुवे में लगातार जीतते हैं परंतु अपनी आमदनी के लिए इस तरह के सुरोत की सला देने में जिचक रहे हैं इस चुनोती पर पीछे से आह बरने की आवाजें आई और फिर लोग हसने लगे अरकाद ने कहा एसा लगता है कि हमें खुश किस्मती उन जगवों पर नहीं मिलती है जहां देवी अक्सर रहती है इसलिए अब हम दूसरे क्षेतरों की तलास करते हैं हमने पाया है कि खुश किस्मती का गुम हो गए पर्स उठाने से कोई संबन्द नहीं है नहीं इसका संबन्द जुए से है जहां तक खुड़दोड का सवाल है मैं यह स्विकार करना चाता हूँ कि मैंने इसमें जितना धन जीता है उससे बहुत ज़्यादा धन कवाया है अब हम अपने व्यवसायों पर विचार करते हैं जब हम कोई लाबकारी सोधा करते हैं तो क्या यह सोभाविक नहीं है कि हम इसे खुशकिस्मती मानने के बजाए अपनी मेहनत का उचित पूरुसकार मानते हैं मैं सोचता हूँ कि एसा करके हम देवी के उपखारों को नजर अंदास कर देते हैं शायद वे सचमुच हमारी मदद करती हैं परन्तु हम उनकी उधारता के लिए उनके सुक्र गुजार नहीं होते हैं कौन इस विशय पर चर्चा आगे बढ़ा सकता है इस पर एक व्रद व्यापारी उठा और अपने सपेद वस्तर की सिल्वटें ठीक करते हुए बोला अरकाद आपकी और अपने मित्रों की अनुमती से मैं एक सुझाओ देना चाहता हूँ जैसा आपने कहा है अगर हम अपने व्यापार की सफलता के लिए अपनी मेहनत और योग्यता को स्रे देते हैं तो उन सफलताओं और बहुत लाबदाइक चीजों के बारे में क्यों नहीं सोचें जो हमें लगबग मिलने वाली थी परंतु आखरी मिनिट पर नहीं मिले अगर वे सचमुच हो जाती तो वे खुश किसमती का दुरलब उधारन होती चुंकि वे पूर्ण नहीं हो पाई इ इसलिए हम उसे अपना उचित पुरुसकार नहीं मान सकते निश्चित रूप से यहां बैठे कई लोग इस तरह के अनुभव बता सकते होंगे। पहले आपके मूँ से इसके बारे में सुनना चाहेंगे। व्यापारी ने कहा मैं खुशी-खुशी अपने जीवन की एक घटना बताऊंगा। इससे आप यह जान जाएंगे कि खुश किसमती के करीब आने पर इनसान अंदो की तरह उसे अपने हाथ से निकल जाने देता है जिससे उसे नुकसान होता है और वह बाद में पस्ताता है। नहर के काफी उपर था और वहाँ पानी नहीं पहुंच सकता था। मेरे पिता के मित्र के पुत्र ने एक योजना बनाई कि वह इस जमीन को खरीद लेगा। पहलों द्वारा चलने वाले तीन बड़े रहत पनाएगा और इस तरह से जिवन दाई पानी को उपजाओ भूमी तक पुमसाएगा। उसकी योजना यह थी कि एसा करने के बाद वह इस जमीन के प्लाट काड़ देगा और शहर के नागरिकों को सबजी उगाने के लिए बेज देगा। मेरे पिता के मित्र के पुत्र के पास इस काम के लिए प्रियापत धन नहीं था। मेरी ही तरह उसकी आमदनी भी सामाने थी। उसके पिता भी मेरे पिता की तरह ही बड़े परिवार और कम संसादनों वाले थे। इसलिए उसने कुछ लोगों को अपना पार्टनर बनाने का फैसला किया। उसे बाहरे लोगों की जरूरत थी। जिन में से हर एक कमाता हो और वह अपनी कमाई क दस्वा हिस्सा उस अभियान में तब तक देने के लिए सहमत हो जब तक की जमीन बिखने के लिए तयार ने हो। योजना यही थी कि जमीन बिखने के बाद सब लोग अपने निवेस के अनुपात में लाब को आपस में बांट लेंगे। मेरे पिता ने मुझसे कहा बेटे तुम अभी जवान हो मेरी यह प्रबल इच्छा है कि तुम अपने लिए बहुमुल्य जायदात बना लो ताकि लोग तुम्हारा सम्मान करें अपने पिता की ना समझी और गल्तियों के ग्यान से लाब उठाओ। मैंने जवाब दिया मेरी भी यह प्रबल इच्छा है तो मैं तुम्हें यह सला देता हूँ वह करो जो मुझे तुम्हारी उमर में करना चाहिए था अपनी आमदनी के दस्वें हिस्षे को लाबकारी निवेशों के लिए अलग रखतो अपनी आमदनी के इस दस्वें पिता जी आपने बहुत समझदारी की बात कही है, मैं अमीर बनना चाहता हूँ, परंतु मेरी आमदनी के साथ बहुत से खर्चे भी जुड़े हैं, इसलिए मैं आपके सुजाव पर अमल करने से जिजक रहा हूँ, मैं अभी जवान हूँ, अभी मेरे पास बहुत समय है, तु नहीं कर पाया, अब जमाना बदल गया है पिताजी, मैं आपकी गलतियों से बचूँगा, अवसर तुम्हारे सामने खड़ा है बेटे, यह तुम्हें एक ऐसा मोका दे रहा है, जो दोलत की और ले जा सकता है, मेरा तुमसे यही कहना है, देर मत करो, कल सुबह ही मेरे मित्र के पुत्र के पास जाओ, और उससे यह सोदा कर लो, कि इस निवेस में तुम अपनी दस प्रतिसन आपनी लगाओगे, ततकाल कल सुबह चले जाना, अवसर किसी का इंतजार नहीं करता, आज यह सामने होता है, परंतु कल दूर चला जाता है, इसलिए देर मत करो, अपने प पतनी ने महसूस किया कि हमें उन्हें खरीद लेना चाहिए, अगर मैं उस अभियान में अपनी दस प्रतिसन आमदनी का निवेस करने के लिए तयार हो जाता, तो हम उन वस्तरों को नहीं खरीद पाते, और कई अन्य आनंदों से वन्चित रह जाते, जिने हम बहुत चाहते थे, मैंने निर्ने लेने में तब तक देर लगाई, जब तक की बहुत देर नहीं हो गई, बाद में मैं इस पर बहुत पस्ताया, वहे अभियान, उमीद से ज़़ा फाइदे मन साबित हुआ, मेरी कहानी यह बताती है, कि मैंने किस तरह खुस किसमती को अपने पास से निकल करता है, जाइदाद बनाने के लिए हमेशा एक शुरुवात करना पड़ती है, शुरू में यह सोने या चांदी के कुछ सिक्कों तक सिमित होती है, जिने आदमी अपनी आमदनी में से बचा कर अपना पहला निवेश करता है, मैं खुद कई मवेशियों का मालिक हूँ, मव पहले लिए यह पहुत मैतोपूर्ण थी, पहली शुरुवात के बाद जाइदात बनाना खुद किसमती से हर इनसान के बुते की बात है, पहला कदम बहुत मैतोपूर्ण है, इस कदम को उठाने के बाद इनसान मेहनत से धन कमाने वाले व्यक्ति के बज़ाए अपने निव व्यक्ति के बाद में उठाते हैं, वे उन दुरभग्य साली लोगों से भी बहुत जयदा सथल होते हैं, जो यह कदम कभी नहीं उठाते हैं, जैसा इस व्यापारी के पिता के साथ हुआ था, अगर मेरे व्यापारी मितर ने अउसर सामने आने पर अपनी ज़वानी में यह कदम उठा लिया होता तो आज उसे दुनिया की बहुत सी अच्छी चीजों का वरदान मिला होता अगर हमारे बुनकर मित्र ने उस समय यह कदम उठा लिया होता तो आज उसके पास काफी दोलत होती दूसरे देश से आए एक अजनवी ने खड़े होकर कहा धन्यवाद मैं भी कुछ बोलना चाहता हूँ मैं सीरिया का हूँ मैं आपकी भासा अच्छी तरह नहीं बोल पाता हूँ मैं इस व्यपारी मित्र को एक नाम से पुकारना चाहता हूँ शायद आप सोचेंगे कि यह शालिन नाम नहीं है परंतु मैं फिर भी उसे उस नाम से पुकारना चाहता हूँ परंतु मुझे आपकी भाशा का वह सब्द मालूम नहीं है अगर मैं इसे शीरिया की भासा में बोलू तो आप कुझे समझ नहीं पाएंगे इसलिए मेरे मित्रो मुझे बताएं कि आप उस आदमी को क्या कहते है जो अपने लिए फाइदे मन साबित होने वाले कामों को भी टालता रहता है एक आवाज आई टालमटोल करने वाला वही सीरिया के निवासे ने अपने हाथों को रोमांट से लहराते हुए कहा जब आवसर आता है तो वहे उसे स्विकार नहीं करता है वहे इंतजार करता है वहे कहता है मेरे सामने अभी बहुत काम पड़ा है मैं दीरे दीरे यहे काम करूँगा आवसर इस तरह के धीले आदमी का इंतजार नहीं करेगा आवसर सोचता है कि अगर इनसान खुश किसमत बनना चाहता है तो उसे ततकाल कदम उठाना चाहिए आउसर सामने आने पर जो व्यक्ति ततकाल कदम नहीं उठाता है वह हमारे व्यापारी मित्र की तरह तालमटोल करने वाला होता है व्यापारी उठकर खड़ा हुआ और सिर जुका कर लोगों की हंसी पर प्रतिक्रिया करते हुए बोला अजनवी आप हमारे महमान है मैं आपकी प्रसंसा करता हूँ जो आपने सच्ची बात बोलने में जरा भी हिचक नहीं दिखाई अरकाद ने कहा खोई वे अवसर की एक और कहानी हमें कौन सुनाएगा लाल वस्तर पहने एक अधेर व्यक्ति ने कहा मैं सुनाओंगा मैं मवेशियों का खरीतार हूँ खास तोर पर उंटों और गोडों का कई बार मैं भेड़ वक्रियां भी खरीद लेता हूँ एक रात को अवसर मेरे सामने अचानक आया जब मैं इसके बिल्कुल भी उमीद नहीं कर रहा था शायद इसी वज़े से मैंने इसे अपने हाथ से फिसल जाने दिया बेहतर होगा कि फैसला आप ही करें मैं उंट खरीदने के लिए शहर से बाहर गया था दस दिनों के निराशा जनक यात्रा के बाद जब मैं लोटा तो मुझे यह देखकर गुसा आया कि रात होने की वज़े से शहर का दौार बंद हो चुका था और उस पर ताले भी लग चुके थे मेरे नोकरों ने रात काटने के लिए तंबू लगाए बहराल हम सोच रहे थे कि हमारे पास बहुत कम बोजन है और पानी तो बिलकुल भी नहीं है इसलिए यह रात मुस्किल से कटेगी उसी समय एक बूडा किसान मेरे पास आया जो सहर के दौार का ताला बंद होने के कारण हमारी ही तरह बाहर रह गया था उसने मुझसे कहा आदर्निय श्रीमान आपके हुलिये से मुझे लगता है कि आप मवेशियों के खरीदार है अगर ऐसा है तो मैं आपको अपनी बहुत अच्छी बेड़ें बेचना चाहूंगा जिसे मैं अभी अभी लाया हूं मेरी पतनी बहुत बिमार है और उसे बुखार है मुझे ततकाल लोटना होगा आप मेरी बेड़ें खरीद ले ताकि मैं और मेरे नोकर उंटों पर सवार होकर बिना देर किये ततकाल घर लोट जाएं इतना अंदेरा था कि मैं उनकी बेड़ों को देख भी नहीं सकता था हालांकि उनकी आवाजों से मैं समझ गया कि रेवड बहुत बड़ा होगा मैंने उंटों की तलास में अपने दस दिन बरबाद कर दिये थे परंतु मुझे अच्छे उंट नहीं मिल पाई थे इसलिए मैं उसके साथ खुसी-खुसी सोदेवाजी करने के लिए तैयार हो गया वह मुश्किल में था इसलिए उसने बहुत ही वाजिब दाम मंगा मैंने वह सोदा मंजूर कर लिया क्योंकि मैं अच्छी तरह जानता था कि मेरे नोकर सुबह बेडों को हांकर सहर में ले जाएंगे और उन्हें बेचने से हमें काफी लाब होगा सोदा होने के बाद मैंने अपने नोकरों से मर्शाले लेकर आने को कहा ताकि हम किसान की 900 बेडों को गिन सकें मित्रो मैं आपको यह वर्नन सुना कर बोर नहीं करूंगा कि इतनी सारी प्यासी बूखी और बेचैन बेडों को गिनने में हमें कितनी मुश्किलें आई यह एक असंबव काम साबित हो रहा था इसलिए मैंने उस किसान से साप साप कह दिया कि सुबव होने के बाद मैं बेडें गिनूँगा तभी उसे पैसे दूँगा उसने आगरे किया महरबानी करके आप आज रात को मुझे दो तियाई कीमत ही दे दें ताकि मैं अपने घर लोड़ सकूँ मैं अपने सबसे समझदार और सिक्षित सेयोग को आपके पास छोड़ जाऊंगा जो सुबव भेड गिनने में आपकी मदद करेगा वह विश्वस्निय है और आप बाकी का एक टियाई पैसा उसे दे सकते हैं परंतु मैंने जिद पकड़ ली और रात को पैसे देने से इनकार कर दिया अगली सुबव मेरे उठने से पहले ही शहर का दौार कुला और चार खरीदार भेडों की तलास में बाहर बागते हुए आए वे बहुत उत्सुक थे और उंची कीमते देने को तयार थे क्योंकि शहर पर युद की गेरापंदी का खत्रा मड़ा रहा था और भोजन परियापत नहीं था किसान मुझे जितनी कीमत पर भेड़ें देने के लिए तयार हुआ था उसे उससे लगबग तीन गुना ज़्यादा कीमत मिली यह बहुत ही बड़ी आवसर था जो मैंने अपने हाथों से कवा दिया अरकाद ने टिपणी की यह बहुत ही ऐसा मन्ने कहानी है इससे हमें क्या सिक्षा मिलती है गोड़े की जीन बनाने वाले ने कहा इससे हमें यह सिक्षा मिलती है कि जब हमें विश्वास हो कि हमारा सोदा समझदारी पूर्ण है तो हमें ततकाल पैसे दे देना चाहिए अगर सोदा अच्छा है तो आपको दूसरों के अलाबा खुद की कमजोरियों से भी अपनी रक्षा करने की जरूरत होती है इनसानों के विचार बदलते रहते हैं मैं तो यह कहूंगा कि हम अपना मन तेजी से बदल लेते हैं और एसा तब अधिक होता है जब हम गलत नहीं बलकि सही होते हैं गलत निर्नियों के बारे में हम जिद्धी होते हैं परंतु सही निर्ने लेने के बाद हम हिच्किचाते हैं और आउसर को हाथ से फिसल जाने देते हैं मेरा पहला निर्ने मेरा सर्व स्रेष्ट निर्ने होता है परंतु मैंने हमेशा यह पाया है कि अच्छा सोधा करने के बाद मैं हिचक चाता हूँ और टालमटोल करता हूँ इसलिए अपने कमजोरी से बचने के लिए मैं ततकाल उस सोधे का बयाना दे देता हूँ इससे मैं खुशकिस्मति के आउसरों को गवाने के पश्चाताप से बच जाता हूँ सीरिया के निवासी ने एक बार फिर खड़ा होकर कहा धन्यवाद मैं एक बार फिर बोलना चाहता हूँ ये कहानिया लगवग एक सी है हर बार आउसर एक ही कारण से दूर भाग जाता है हर बार वह टालमटोल करने वाले के पास आता है और एक अच्छी योजना पेश करता है हर बार टालमटोल करने वाला ही चकता है वह यह नहीं कहता कि अभी सबसे अच्छा समय है मैं यह काम तत्काल कर देता हूँ इसके बजाए वह टालमटोल करता है आदमी इस तरह सफल कैसे हो सकता है खरीदार ने कहा आपके शब्दों में समझदारी है उस किसमती इन दोनों की कहानियों में टालमटोल करने के कारण दूर भाग गई थी बहराल यह सामान्य नहीं है टालमटोल करने की परवर्टी सब में होती है हम दोलत चाहते हैं परंतु जब आवसर हमारे सामने आता है तो टालमटोल की परवर्टी के कारण हम उसे तत्काल स्विकार नहीं करते है और इस तरह हम अपने सबसे बड़े दुश्मन बन जाते हैं अपनी जवानी में मैं टालमटोल शब्द को नहीं जानता था जो हमारे सीरिया के मित्र को इतना पसंद आया है मैं पहले तो यह सोचता था कि मेरे गलत निरियों के कारण मेरे हाथ से कई लाबदाइक सोदे निकल गए बाद में मैंने अपने जिद्दी सोबहाओ को इसके लिए दोस्त दिया बहराल अंत में मुझे सचाई का पता चल गया मैंने जान लिया कि जब मुझे काम करना चाहिए था तब मुझे ततकाल और नेलनाय काम करना चाहिए था तब मैं अनावशक रूप से देर कर रहा था जब मुझे सचाई पता चली तो मुझे बहुत चिड़ हुई जंगली खचर को किसी रत में जोतने पर वह बहुत कटू हो जाता है उतनी ही कटूता से मैंने अपनी सफलता के इस दूस्मन से अपना पीछा चुड़ाया धन्यवाद मैं अब अपने व्यापारी मित्तर से एक सवाल पूछना चाहता हूँ आप अच्छे कपड़े पहनते हैं आपके कपड़े गरीबों जैसे नहीं है आप सफल व्यक्ति की तरह बोलते हैं हमें बताएं जब टालमटोल आपके कानों में कुछ कहती है तो क्या आप अब भी उसकी बात सुनते हैं व्यापारी ने जवाब दिया खरिदार मित्तर की तरह मुझे भी टालमटोल को पहचाना और जीतना पड़ता है यह मेरी दुश्मन थी जो हमेशा मेरी सफलता में बादा डालने की ताक में रहती थी मैंने जो कहानी सुनाई है उस तरह के बहुत से उधारन है जिनके दवारा मैं बता सकता हूँ कि टालमटोल की वज़ए से मेरे अवसर किस तरह दूर चले गए एक बार समझ लेने के बाद तालमटोल को जीतना मुश्किल नहीं होता कोई भी व्यक्ती स्वेच सासे चोर को अपना अनाच चुराने नहीं देता है नए ही कोई व्यक्ती शत्रूओं को अपने ग्रहकों को दूर बगाने की छूट देता है क्योंकि उससे उनका मुनाफ़ा कम हो जाएगा जब मैंने यह पहचान लिया कि मेरा दुस्पन इस तरह से काम कर रहा है तो मैंने संकल्प के साथ उस पर विजय पाई अगर कोई व्यक्ती बेविलोन की परचूर दोलत में हिस्सेदार बनना चाहता है तो सबसे पहले उसे अपने टालमटोल की भावना पर विजय पाना चाहिए अरकाड आप क्या कहते हैं? चुकि आप गेविलोन के सबसे अमीर विक्ती है इसलिए कई लोग कहते हैं कि आप सबसे ज्यादा खुश किसमत विक्ती भी है क्या आप मेरी इस बात से सहमत है कि कोई भी आदमी जब तक टालमटोल की भावना को पूरी तरह नश्ट नहीं कर देता तब तक वहे बड़ी सफलता नहीं पा सकता अरकाद ने स्विकार किया जैसा आप कहते हैं बिल्कुल वैसा ही है मेरे लंबे जीवन में मैंने कई पीडियों को व्यावसाई पिक्ञान और ग्यान के उन ख्षेत्रों में आगे बढ़ते देखा है जो जिन्दगी की सबलता की रहा पर ले जाते हैं आउसर उन सब लोगों के पास आए थे बहराल कुछ ने अपने सामने आई आउसरों का लाब उठाया और अपनी गहनतम इच्छाओं की संतूष्टी की और आगे बढ़ते रहे परन्तु अधिकांस लोग जिजगे लड़ खड़ाए और पीछे रहे गए अरकाद कपड़े को एक अलग रोशनी में देख रहा हूँ मैंने सोचा था कि खुश किस्मत होने के लिए इनसान को कोई कोशिश नहीं करना पड़ती अब मुझे यह ऐसास हो गया है कि इनसान बिना कुछ की ये खुश किस्मती को अपनी और आकर्षित नहीं कर सकता इस चर्चा से मैंने यह सीखा है कि खुश किस्मती को आकर्षित करने के लिए आउसरों का लाव उठाना जरूरी है मैं अपने सामने आने वाले आउसरों का अधिक्तम लाव उठाने की कोशिश करूँगा अरकाद ने जवाब दिया आपने हमारी चर्चा के सत्य को बहुत अच्छी तरह से है हमने यह पाया है कि अकसर खुश किस्मती आउसर के पीछे आती है यह शायद ही कभी किसी दूसरे रूप में आती हो हमारा व्यापारी मित्र बहुत खुश किस्मत होता अगर उसने सोभाग्य की देवी द्वारा दिये गए आउसर को स्विकार कर लिया होता इसी तरह हमा ताकि हम खुश किसमती को अपनी और आकरसित करने का तरीका खोज सकें मुझे लगता है कि हमने वह तरीका खोज लिया है दोनों ही कहानियों से यहे निशकर्स निकलता है कि खुश किसमती आउसर में छुपी होती है चाहे खुश किसमती का लाब उठाया गया हो या नहीं उठाया गया हो इस सत्य को बदला नहीं जा सकता आउसरों को स्विकार करके खुश किसमती को आकरसित किया जा सकता है जो लोग प्रगती के अवसरों का लाब लेने के लिए तत्पर रहते हैं उन में सोभागय की देवी रूची लेती है वे हमेशा उन लोगों की मदद करने की इच्छुक होती है जो उन्हें खुश करते है और करम सील व्यक्ती उन्हें सबसे ज़्यादा खुश करते है करम आपको सफलता की ओर ले जाएगा सो भागय की देवी करम सील व्यक्तियों पर करपा करती है अगर आपके सामने एक तरफ सोने की मोरों से बरी थेली रखती जाए और दूसरी तर बुद्धी मता के शब्दों से बरा मरदा पत्तर रख दिया जाए तो आप दोनों में से किसे चुनेंगे रेगिस्तानी जाडियों की आग की हिलती रोशनी में सुरोताओं के जुल्चे चेहरों पर दिल्चस्पी की चमक साफ नजर आ रही थी 27 लोगों ने एक साथ कहा सोने की मोरों से भरी थैली बुड़ा काला बाब समझदारी से मुस्कुराया उसने अपना हाथ उटाकर उन्हें चुप कराया और कहा रात में आवारा कुत्तों के भूंकने की आवाज सुनो वे इसलिए चिला रहे हैं और रो रहे हैं क्योंकि वे भूख से व्याकुल है परंतु अगर उन्हें खाना मिल जाए तो उसके बाद वे क्या करेंगे वे लड़ने लगेंगे और गमंड से इतराते हुए चलने लगेंगे वे आने वाले कल की तरफ ध्यान नहीं देंगे जो निश्चित रूप से आएगा ही इनसान भी यही करते हैं अगर उन्हें सोने और बुद्धिमानी मेंसे किसी एक को चुनने के लिए कहा जाता है तो वे क्या करते हैं वे बुद्धिमानी को नजरांदास कर देते हैं और सोने को बरबाद कर देते हैं आने वाले कल में वे दूबारा रोएंगे क्योंकि उनके पास अब सोना नहीं बचा है सोना या धन उन लोगों को ही मिलता है जो इसके नियम जानते हैं और उसका पालन करते हैं काला बाब ने अपने सफेद दुशाले को अपने दुबले पैरों पर लपेटा क्योंकि रात की ठंडी हवा बहर रही थी तुम लोगों ने इस लंबी यात्रा में वफादारी से मेरी सेवा की है तुमने मेरे उंटों की अच्छी देखवाल की है तुमने रेगिस्तान की गरम रेट पर बिना शिकायत किये मेहनत की है तुमने उन डकैतों का बहदुरी से मुकाबला किया है जो मेरा सामान रूपना चाहते थे इसलिए मैं आज रात को तुमें दन के पांच नियमों की कहानी सुनाओंगा तुमने इस तरह की कहानी पहले कभी नहीं सुनी होगी द्यान से सुनो, मेरे शब्दों को बहुत द्यान से सुनो क्योंकि अगर तुम उनका मतलब समझ लोगे और उनका पालन करोगे तो भविश्य में तुम भी धनवान बन सकते हो प्रभाव डालने के लिए वह थोड़ी देर रुका उपर बेविलोन के नीले आश्मान में सितारे चमक रहे थे उन लोगों के पीछे तंबू बंधे थे ताकि रेगिस्तान के संभावित तुभानों से रक्षा हो सके तंबूों के पास व्यपारिक सामान करीने से रखा था और जानवरों की खालों से ढखा था पास में ही उन्टों का रेवर्ड रेट में बैठा था कुछ उन्ट संतुष्टी के साथ जुगाली कर रहे थे बाकी खराटे ले रहे थे आपने हमें बहुत सी अच्छी कहानियां सुनाई है कलाबाब सामान बांधने वाले प्रमुक व्यक्ति ने कहा हम चाहते हैं कि कल जब आपके साथ हमारी सेवा खत्म हो तो उसके बाद आपके शब्दों का मार्क दर्सन हमारे साथ रहे कलाबाब ने कहा मैंने तुमें अजीव और सुदूर देशों के अपने अनुभव सुनाई है परंतु आज रात को मैं तुमें समझदार और अमीर अरकाद की बुद्धिमानी के बारे में बताता हूँ सामान बांधने वाले प्रमुक व्यक्ति ने कहा हमने उनके बारे में काफी सुना है क्योंकि वे बेविलोन के सबसे अमीर आदमी थे वे सबसे अमीर आदमी इसलिए बने क्योंकि वे धन के नियमों को जानते थे धन के नियम उनके पहले किसी को भी इतनी अच्छी तरह से मालूम नहीं थे आज की रात मैं तुम्हें बहुत समझदारी की बाते बताऊंगा जो उनके बेटे नोमेजीर ने कई साल पहले निनेवा में मुझे बताई थी जब मैं चोटा था मेरे मालिक और मैं नोमाजीर के महल्च में देर रातक रूपे थे मैं सुंदर कालिनों के बड़े बंडल लाने में अपने मालिक की मदद कर रहा था नौमाजीर ने हर कालिन की जांच की जब तक की वह रंगों के चैन से पूरी तरह संतुष्ट नहीं हो गया आखिर कार वह बहुत खुश हुआ और उसने हमें अपने पास बिठा लिया उसने हमें बहुत दूरलब और खुश्बुदार सराब दिलाई जिसे पीने के बाद मेरे पेट में गर्मी दोड़ गई क्योंकि मेरे पेट को इस तरह के पेवदार्त की आदत नहीं थी फिर उसने हमें अपने पिता अरकाद की समझदारी की कई कहानिया सुनाई जो मैं तुम्हें सुनाने जा रहा हूँ जैसी परंपरा है बेबिलोन में दोलतमन पिताओं के पुत्र हमेशा उनके साथ रहते हैं और उनके जायदाद विरासत में पाने की आशा करते हैं अरकाद को यह परंपरा पसंद नहीं थी इसलिए नौमाजिर के व्यसक होने पर अरकाद ने उससे कहा बेटे मेरी यह इच्छा है कि तुम मेरी जायदाद के वारिश पनो परंतु पहले तुमें यह साबित करना होगा कि तुम समझदारी से इसे संभाल सकते हो इसलिए मैं चाहता हूँ तुम दुनिया में बाहर निकलो और धन कमाने तथा लोगों के बीच सम्मान पाने की अपनी योग्यता को साबित करो तुमें अच्छी तरह से शुरुआत करने के लिए मैं दो चीजें देता हूँ जो मुझे नहीं मिली थी जब मैंने दोलत इकठा करनी शुरू की तब मैं बहुत गरीव था सबसे पहले तो मैं तुमें सोने की मौरों से बरी यह थैली देता हूँ अगर तुमें इसका समझदारी से उप्योग करोगे तो यह तुम्हारी भावी सबलता की नियू बन जाएगी दूसरी बात मैं तुमें यह मरदा पत्तर देता हूँ जिस पर धन के पांच नियम लिखे है अगर तुम इन नियमों के अनुसार चलोगे तो तुम्हें योग्यता और सुरक्षा जरूर मिलेगी आज से दस साल बाद तुम घर लोटकर अपने अनुभव बताना अगर तुम खुद को योग्या साबित कर दोगे तो मैं तुम्हें अपनी जायदाद का वारिस बना दूँगा वरना मैं यह जायदाद उरोईतों को दान कर दूँगा ताकि वे मेरी आत्मा की शांती के लिए देवी देवताओं से प्राफना करें इस तरह नोमाजीर जिन्दगी में कुछ कर दिखाने के लिए चल पड़ा उसने धन की थैली और मर्दा पत्र को रेश्मी कपड़ों में लपेट लिया फिर वह गोड़े पर बैठकर अपने नोकरों के साथ यात्रा पर चल लिया दस साल गुजर गए और जैसा तै हुआ था नोमाजीर अपने पिता के घर लोटा उसके आने की खुशी में उसके पिता ने बेहतरीन दावत दी जिसमें कई रिष्थेदारों और मित्रों को बुलाया गया था जशन खत्म होने के बाद नोमाजीर के माता पिता बड़े हाल के एक और सिंगासन जैसी कुर्शियों पर बैठे और नोमाजीर उनके सामने खड़े होकर अपने अनुबव सुनाने लगा जैसा उसने अपने पिता से वाइदा किया था रात हो चुकी थी, कमरे में तेल के दिपकों का दुआ भरा था रोशनी मद्धिम थी, सफेद जाकट पहने, नोकर खजूर के लंबे पतों से हवा कर रहे थे पूरे द्रश्य में शाही गरीमा थी नोमाजिर की पतनी और उसके दो चोटे पुत्र परिवार के मित्रों ततारिष्तेदारों के साथ कालीनों पर बैठे थे वे सभी नोमाजिर की बाते सुनने के लिए उच्छुक थे नुमाजिर ने कहा पिता जी मैं आपकी बुद्धी मता के सामने सिर जुकाता हूँ दस साल पहले जब मैं युवावस्ता की देहलीज पर खड़ा था तो आपने मुझे कहा था कि मैं बाहर निकलू और मर्द बन कर दिखाऊं बजाए इसके कि मैं आपकी दोलत विरासत में मिलने का इंतजार करता रहूँ आपने मुझे काफी धन दिया था आपने मुझे काफी बुद्धी मता भी दी थी जहां तक धन का सवाल है मैं यह स्विकार करता हूँ कि मैं उसे ठीक से संभाल नहीं पाया सच तो यह है कि मेरे अनुववहीन हाथों से धन उसी तरह फिसल गया जिस तरह जंगली खरगोस पहला मोका मिलते ही उसे पकड़ने वाले बच्चे के हाथों से निकल भागता है पिता ने मुस्कुराते हुए कहा आगे बोलो बेटे तुम्हारी कहानी बहुत दिल्सस्प है मैंने निनेवा जाने का फैसला किया क्योंकि उस शहर में तरक्की की संभावने ज़्यादा दिख रही थी मुझे विश्वास था कि मुझे वहां बहुत से असर मिलेंगे मैं एक कारवा में शामिल हो गया और उसमें मेरे बहुत से दोस्त बन गए उनमें दो मदुरवासी लोग भी थे जिनके पास एक बहुत सुंदर सपेद गोड़ा था जो हवा की गती से भागता था यात्रा के दोरान उन्होंने मुझे विश्वास में लेकर बताया कि निनेवा में एक दोलतमंद आदमी है जिसके पास इतना तेज गोड़ा है कि वह कभी नहीं आरा है उसके मालिक को यकीन है कि दुनिया का कोई भी गोड़ा उससे तेज नहीं भागता है वे लोग अपनी रकम को दाओं पर लगाने जा रहे हैं कि वह गोड़ा बेबिलोन के सारे गोड़ों से ज़्यादा तेज भाग सकता है मेरे मित्रों ने कहा कि उस गोड़े के सामने उनका गोड़ा तो एक कमजोर खचर है जिसे बहुत आसानी से हराया जा सकता है उन्होंने मुझे पर करपा दिखाते हुए मुझे भी उस दाओं में हिस्सेदार पना लिया मैं इस योजना पर मोहित था हमारा गोड़ा बूरी और ज़्यादातर तरह हार गया मैंने अपना धन कमा दिया यह सुनकर अरकाद को हंसी आ गई बाद में मुझे पता चला कि वह उन दोके बाजों की चाला की वरी योजना थी और वे लगातार कारुआ में अपने शिकार की तलास में यात्रा करते हैं निनेवा का वह आदमी उनका पार्टनर था और वे लोग दाओं पर लगाई गए पैसों को आफस में बांट लेते थे इस चालवाजी ने मुझे सतर्क रहने का पहला सबक सिखाया जल्दी ही मुझे एक और इतना ही कटू अनुबव होने वाला था कारुआ में एक और युवक मेरा मित्र बन गया था उसके माता पिता दोलत बन थे और वह भी मेरी ही तरह व्यवसाई के लिए निनेवाच जा रहा था हमारे पहुँचने के कुछ समय बाद ही उसने मुझे बताया कि एक व्यवापारी की मृत्यू हो गई है जिस वज़े से उसकी दुकान में भरा पूरा सामान और उसकी दुकान का नाम बहुत कम कीमतों पर मिल रहा है उसने कहा कि हम बराबरी के पार्टनर होंगे परंतु पहले उसे बेविलोन जाकर धन लाना होगा उसने मुझे राजी कर लिया कि मैं अपने धन से उस दुकान को खरीद लूँ और वह बाद में जाकर अपने हिस्से का धन ले आएगा चुकि दुकान में बाद में भी धन की जरूरत पढ़ना थी इसलिए मैं इसके लिए तयार हो गया वह बेविलोन जाने में टालमटोल करता रहा काफी समय बीत गया इस दोरान उसने यह साबित कर दिया कि उसमें खरीदने और खर्च करने की समझ नहीं थी मैंने उसे आखिरकार बाहर निकाल दिया परन्तु तब तक व्यवसाई की हालत इतनी बिगड़ चुकी थी कि हमारे पास सिर्फ वही सामान बचा था जो बिक नहीं सकता था अब हमारे पास बाकी सामान खरीदने के लिए धन भी नहीं बचा था बचे उवे सामान को मैंने इसराइल के एक व्यक्टी को बहुत ही सस्ते दामों पर बेश दिया पिता जी जल्दी ही मेरे बुरे दिन शुरू हो गए मैंने नोकरी की तलास की जो मुझे नहीं मिली क्योंकि मेरे पास कोई ऐसा ग्यान या प्रसिक्षन नहीं था जिसके माद्यम से मैं कमा सकूँ मैंने अपने गोडे बेश दिये मैंने अपना गुलाम बेश दिया मैंने अपने अतरीत कपड़ों को भी बेश दिया ताकि मुझे बोजन और सोने की जगह मिल सके परंतु हर दिन गोर गरीबी मेरे करीब आती जा रही थी लेकिन उन दुख परे दिनों में भी यह याद रहा कि आपको मुझबर विश्वास था आपने मुझे मर्द बनने के लिए बेजा था मैं मर्द बनने के लिए संकलवान नोमाजिर की माँ ने दोनों हातों से अपना चेहरा चुपा लिया और सुबगने लगी उस समय मुझे आपका दिया वह मरदा पत्र याद आया जिस पर धन के पांस नियम लिखे थे मैंने आपकी समझदारी के शब्दों को बहुत ध्यान से पढ़ा उन्हें पढ़ने के ब कि जब सुबाग्य की देवी मुझे पर महर्बान होंगी तो मैं जवानी की अनुबव हींता से नहीं बलकि उमर की बुद्धी मता से अपनी दिशा तै करूंगा आज रात जो लोग यहां पर बैठे हैं उनके लाव के लिए मैं अपने पिता के महत्वपून नियमों को करती मात्रा में आता है जो अपनी आमदनी के कम से कम दस्वें हिस्से का परियोग अपने तथा अपने परिवार के भविश्य के लिए जाइदाद बनाने में करता है दूसरा धन उस समझदार मालिक के लिए जम कर महनत करता है जो इसके लिए लाबकारी काम खोजता है यह म धन उस आदमी से दूर चला जाता है जो उसका निवेस उन व्यवसायों या उदेश्यों के लिए करता है जिन से वह परिचित नहीं है या जिन की अनुशंशा समझदार लोग नहीं करते है पांचवा धन उस आदमी से दूर चला जाता है जो इसके मात्यम से असंबव आमधनी हासिल करना चाहता है या जो चालवाज लोगों की लुभावनी सला मानता है या जो इसे अपनी अनुबव हिंता और रुमानी इच्छाओं के अधिन निवेश करता है ये धन के वे पांस नियम है जो मेरे पिता जी ने लिखे थे मैं उन्हें सोने से भी ज़्यादा मुल्यवान मानता हूँ जैसा मैं आपको आगे की कहानी में बताऊंगा वह एक बार फिर अपने पिता की और मुड़ा मैंने आपको बता दिया है कि अपनी अनुगव भींता के कारण मैं गरीबी और निराशा की गहराई में पहुँच गया था बहराल संकटों की कोई सरंकला एसी नहीं होती जो कभी खत्म नहीं हो मेरे संकटों का दोर भी आखिरकार तब खत्म हुआ जब मुझे एक नोकरी मिल गई मुझे शहर की नई बाहरी दिवार पर काम करने वाले गुलामों का मैनेजर बना दिया गया धन के पहले नियम के ग्यान का लाव उठाते हुए मैंने अपनी पहली आमदनी में से दस्वा हिस्सा यानि तांबे का एक सिक्का बचा लिया और मोका मिलते ही इसमें सिक्के जोड़ता रहा जब तक कि यह चांदी के सिक्के में नहीं बदल गया यह बहुत धीमा काम था क्योंकि इनसान को जिन्दा रहने के लिए खर्च करना पड़ता है मैंने बहुत किफायत से खर्च किया क्योंकि मैं यह संकल्प कर चुका था कि दस साल बाद मैं आपको उतना धन लोटा दूँगा जितना आपने मुझे दिया था गुलामों के मालिक से मेरी मित्तरता हो गई एक दिन उसने मुझे से कहा तुम एक किफायती युवक हो जो अपनी कमाई को उड़ाते नहीं हो क्या तुम्हारे पास हैसा धन है जो काम में नया आ रहा हो मैंने जवाब दिया हाँ मेरी सबसे बड़ी इच्छा यही है कि मैं उतना धन कमा लूँ जितना मेरे पिताजी ने मुझे दिया था परन्तु जिसे मैंने अपनी मुर्खता से कवा दिया है यह बहुत अच्छी मैतो कांक्षा है परन्तु क्या तुम जानते हो कि तुमने जितना धन बचाया है वह तुमारे लिए मेहनत करके और ज़्यादा धन कमा सकता है इस मामले में मेरा अनवो बुरा रहा है क्योंकि मेरे पिता का दिया धन मुझे तूर चला गया है और मुझे डर है कि कहीं मेरी बचत का भी यही हाल ने हो उसने जवाब दिया अगर तुम्हें मुझे पर भरोसा हो तो मैं तुम्हें धन के लावकारी परवंदन के बारे में एक सबक सिखाना चाहूंगा एक साल में शहर की बाहरी दिवार पूरी बन जाएगी और प्रवेश दुआर पर लगाने के लिए कांसे के बड़े दर्वाजों की जरूरत होगी ताकि शहर शत्रुमों से सुरक्षित रहे इन दर्वाजों को बनाने के लिए निनेवा में परियाप्त धातु नहीं है और राजा ने इस बारे में सोचा ही नहीं है मेरी योजना है कि हम लोग अपना धन इकठा करके तांबे और टीन की खदानों तक कारवा भेजें जो बहुत दूर है वहां से हम निनेवा के दर्वाजों के लिए दातु बंगवाएंगे जब राजा कहेगा बड़े दर्वाजे लगाओ तो सिर्फ हमारे पास ही उतनी दातु होगी जिससे दर्वाजे बन सकें इसके बड़ले में राजा हमें उंचे दाम देगा और अगर हम यह मान भी लें कि राजा हमसे दातु नहीं खरीदेगा तो भी हमारे पास दातु तो रहे की जिसे हम उन्चे दामों पर बेच सकते हैं नोमाजिर ने कहा उसके प्रस्ताओं में मुझे तीसरे नियम की जलक दिखाई दी तीसरे नियम के अनुसार अपनी बचत का निवेस समसदार लोगों के मारक दर्शन में करना चाहिए एसा करने के बाद मैं निराश नहीं हुआ हमारी योजना सफल हुई और उस सोदे की सबलता के बाद मेरा चोटा सा धन संग्रे विशाल संग्रे बन गया बाद में इस समू ने मुझे अन्य निवेशों में भी हिस्सेदार बना लिया वे लोग धन के लावकारी परबंदन में निपूर्ण थे कोई भी काम करने से पहले वे बहुत सावधानी से योजना बनाते थे वे इस बात का ध्यान रखते थे कि उनके मूल धन पर जरा भी आंच ने आये वे एसे निवेशों में हाथ नहीं डालते थे जहां से उनका धन वापस ने लोटे गुर्दोड या दुकान में पार्टनर्शिप जैसे मुरुकता पूर्ण चीजों पर जिसमें मैंने अपनी अनुवव हिंता के कारण हाथ डाला था वे विचार भी नहीं करते थे अगर मैंने उनके संपर्क में आने के बाद ये काम किये होते तो उन्होंने मुझे ततकाल इसके खत्रे बता दिये होते इन लोगों के संपर्क में आने से मैंने धनका सुरक्षित और लागकारी निवेश करना सीख लिया समय गुजरने के साथ मेरा खजाना बढ़ा और तेजी से बढ़ा मैंने ने सिर्फ अपना गवाया हुआ धन दुबारा कमा लिया बलकि मैंने उससे बहुत ज़्यादा कमाया पिता जी मेरे दुर्भाग्यों, परिशानियों और सफलताओं के दुआरा मैंने बार बार धन के पांच नियमों की बुद्धी मता को परखा है और वे हर इम्तियान में खरे उतरे है जिस व्यक्ति को धन के इन पांच नियमों का ग्यान नहीं है उसके पास धन वैसे तो आता ही नहीं है और आता भी है तो जल्दी ही चला जाता है परंतु जो इन पांच नियमों का पालन करता है उसके पास धनाता है और उसके वफादार से वक्की तरह क्काम करता है निमोजिर ने बोलना बंद कर दिया और कमरे के पीछे खड़े गुलाम को इसारा किया गुलाम एक एक करके चमडे के तीन भारी थेले लेकर आया नुमाजिर ने उन में से एक को उठा कर अपने पिता के सामने रखा और कहा आपने मुझे सोने की एक थेले दी थी जिसमें बेविलोन का सोना था उसके एवज में मैं आपको उतने ही वजन की निनेवा के सोने की थेले लोटा रहा हूँ सब लोग यह बात मानेंगे कि यह बिलकुल बराबरी का सोदा है आपने मुझे बुद्धि मता से बराब बरदा पतर दिया था उसकी एवज में मैं आपको सोने की दो थैलियां लोटा रहा हूं यह कहते हुए उसने गुलाम से बाकी दोनों थैलियां ली और उन्हें भी अपने पता के सामने फर्स पर रख दिया पता जी इस तरह मैं आपके सामने यह साबित कर रहा हूं कि मैं आपकी बुद्धि मता को आपके धन से ज़्यादा मुल्यवान मानता हूं बहराल बुद्धि मता के मुल्य को सोने की थैलियों में नहीं तोला जा सकता बुद्धि मता ने हो तो धन अमीर आदमी से भी जल्दी ही दूर चला जाता है लेकिन बुद्धि मता होने पर गरीब आदमी भी धन असिल कर सकता है जैसे सोने की मोरों से बरी इन तेन थैलियों में साबित होता है पिता जी मुझे आपके सामने खड़े होकर यह कहने में बहुत संतोस हो रहा है कि आप की समझधारी के कारण मैं आमीर और समानित बनने में सफल हुआ पिता ने नौमाजिर के सिर पर अपना हाथ फिराया और बोले तुमने अपने सबक अच्छी तरह से सीख लिए है और मैं खुश किस्मत हूँ जो मुझे इतना योग्य पुत्तर मिला है अब मैं तुम्हे अपने दोलत सौप सकता हूँ काला बाब ने अपनी कहानी खत्म की और सरोताओं को देखा उसने पूछा नौमाजिर की कहानी से तुमने क्या सिखा तुम में से कोन अपने पिता या ससूर के पास जाकर अपने आमदनी के बुद्धी मतापूर्ण परबंदन का हिसाब दे सकता है ये सम्मानित लोग क्या सोचेंगे अगर तुम यह कहोगे मैंने काफी यात्रा की काफी कुछ सिखा है काफी मेहनत की है और काफी कमाया है परंतु मैं ज़्यादा धन बचा नहीं पाया हूँ कुछ धन मैंने समझदारी से खर्च किया कुछ मुर्खता से और बाकी मैंने ना समझी में गवा दिया क्या तुम अब भी सोचते हो कि यह किस्मत का खेल है कि कुछ लोगों के पास बहुत दोलत होती है जब कि बाकियों के पास बिल्कुल भी नहीं होती है अगर तुम ऐसा सोचते हो तो तुम गलत सोचते हो लोगों के पास दोलत तब आती है जब वे धन के इन पांच नियमों को जानते हैं और उनका पालन करते हैं चुकि मैंने कि सोरावस्ता में ही ये पांच नियम सीख लिये थे और उनका पालन करने लगा था इसलिए मैं संपन व्यापारी बन गया मैंने अपनी दोलत चादू से इकटी नहीं की है जल्दी आने वाली दोलत जल्दी ही चली जाती है मैंने मालिक को खुशी और संतूष्टी देने वाली स्थाई दोलत ढीरे ढीरे आती है क्योंकि यह ग्यान तथा सतत संकल्प की संतान होती है दोलत कमाना विचार सी लिवक्ति के लिए एक हलका बोज होता है इस बोज को लगातार हर साल उठाकर वहे अपने अंतिम उदेश्य को हासिल कर लेता है मैं तुम लोगों को उरुसकार में सोने के पांच नियम देता हूँ जिसका तुमें पालन करना चाहिए इन पांच नियमों में से हर एक का गहरा आर्थ है हो सकता है तुमने कहानी सुनते समय इनके गहरे अर्थ को नजर अंदाज कर दिया हो इसलिए अब मैं सभी नियमों को दोहराऊंगा मुझे ये नियम अच्छी तरह याद है क्योंकि मैंने अपनी जवानी में इनका महतव समझ लिया था और मैं तब तक चैन से नहीं बैठा जब तक की वे मुझे पूरी तरह से याद नहीं हो गए धन का पहला दियम है धन उस आदमी के पास खुशी-खुशी आता है और बढ़ती मात्रा में आता है जो अपनी आमदने का परियोग वविशय के लिए जाइदात बनाने में करता है जो आदमी अपनी आमदनी का दस्वा हिस्सा लगातार बचाता है और उसका समझदारी से निवेस करता है वह जल्दी ही अच्छी-खासी जाइदात मना लेगा जिससे बविशय में उसे आमदनी होती रहे की और जो उसके मृत्यू की स्थिति में उसके परिवार की सुरक्षा की गारंटी होगी यह नियम कहता है कि धन हमेशा ऐसे आदमी के पास खुशी-खुशी आता है मैं अपने जीवन में इसका परमान कई बार देख चुका हूँ मैं जितना ज़्यादा धन इकठा करता हूँ यह मेरे पास उतनी ही ज़्यादा मात्रा में और ज़्यादा तेजी से आता है जो धन मैं बचाता हूँ वह और ज़्यादा कमाई करता है जिस तरह तुम्हारा भी करेगा निवेश से मिलने वाले ब्याज का तोबारा निवेश करने पर तुम और ज़्यादा कमाओगे यही पहले नियम का सार है धन का तूसरा नियम धन उस समझदार मालिक के लिए जमकर मेहनत करता है जो इसके लिए लाबकारी काम खोजता है यह मवेशियों की तरह तेजी से बढ़ता है सचमुच धन एक इच्छुक सेवक है यह मोका मिलते ही कई गुना होने के लिए हमेशा उच्छुक रहता है जो भी धन को बड़ी मात्रा में कठा कर लेता है उसे इसके सबसे ज़्यादा लाबकारी प्रयोग का आउसर मिलता है समय गुजरने के साथ धन आस्यर जनक तेजी से कई गुना हो जाता है धन का तीसरा नियम धन उस सावदान मालिक के संग्रक्षन में रहता है जो इसका निवेस सिर्फ समझदार लोगों की सला से करता है धन सावदान मालिक के संग्रक्षन में बढ़ता है और लापरवा मालिक से दूर भागता है जो व्यक्ति धन के प्रबंदन में समझदार लोगों की सला लेता है वह जल्दी ही यह सीख लेता है कि अपने धन को जोखिम में डालने के बजाए उसे सुरक्षित रखने और लगातार बढ़ते देहने में ही सचा आनन मिलता है धन का चोथा नियम धन उस आदमी से दूर चला जाता है जो इसका निवेश उन व्यवसायों या उदेशियों के लिए करता है जिन से वह परिचित नहीं है या जिन के अनुसंसा समझदार लोग नहीं करते हैं जिस व्यक्ति के पास धन तो होता है परन्तु वह इसे संभालना नहीं जानता है उसे बहुत से लाबकारी सोदे नजर आते हैं अक्सर उनमें धन गवाने का जोखिम होता है समझदार व्यक्तियों के अनुसार उनमें धन की बहुत कम संभावना होती है परन्तु धन का अनुबवहीन मालिक अपनी बुद्धी पर जरूरत से ज़्यादा बहुसा करता है और वहे अपने धन को एसे व्यवसायों तता उदेश्यों में लगाता है जिनके बारे में वहे कुछ नहीं जानता अक्सर बाद में जाकर उसे पता चलता है कि उसका निर्ने गलत था इस तरह वहे अपनी अनुबवहीनता के कारण अपना धन कमा देता है सचमुच समझदार व्यक्ति वहे है जो अपनी बचत का निवेश उन लोगों की सला से करता है जो धन के परबंदन में निपुन होते हैं धन का पांचवानियम धन उस आदमी से दुख चला जाता है जो इसके माद्यम से असंबव आमदनी हासिल करना चाता है या जो चालवाज लोगों की लुभावनी सला मानता है या जो इसे अपनी अनुवव हींता और रुमानी इच्छाओं के अधिन निवेश करता है नए नए धन्वान बने व्यक्ति के सामने रुमान्चक और कल्पना की हवाई उड़ानों वाली योजनाए हमेशे आती है ऐसा नजर आता है कि जादूई शक्ती से उसका खजाना बढ़ जाएगा और उसे असंबव आमदनी होने लगेगी बहराल समझदार व्यक्तियों की बातों पर ध्यान दे क्योंकि वे फटाफट दोलत कमाने की हर योजना के पीछे छिपे जोखिमों को जानते है निनेवा के अमीर लोगों को ने भूले जो अपने मूल धन को गवाने का कोई जोखिम नहीं लेना चाहते थे या इसे एलाबकारी निवेसों में फसाना चाहते थे यहां पर धन के पांचों नियमों की मेरी कहानी खत्म होती है इसमें मैंने अपने सबलता के रहशे भी बता दिये है बहराल ये रहशे नहीं बलकि सचाईया है जो हर इनसान को पहले सीखना होगी और फिर इन पर अमल करना होगा तब ही वह जादातर लोगों के समू से बाहर निकल सकता है जो आवारा कुत्तों की तरह हर दिन अपने बोजन के बारे में ही चिंता करते हैं कल हम बेबिलोन में प्रवेस करेंगे देखो बेल के मंदिर के उपर हमेशा जलने वाली जोती को देखो सुनेरा शेहर हमारे सामने है कल तुम में से हर एक के पास दं होगा जिसे तुमने अपनी वफादारी भरी सेवा से कमाया है आज से दस साल बाद तुम इस दं के बारे में क्या करोगे अगर तुम नौमाजिर की तरह अपने धन के एक इस्से से जाइदाद बनाना सुरू करोगे और अरकाद की बुद्धिमता से मारकदर्शन लोगे तो यह तैह है कि दस साल बाद अरकाद के पुत्र की तरह ही तुम भी अमीर और समानित बन जाओगे हमारे समझदारी बरे काम हमें जिन्दगी बर खुशी देते हैं और हमारी मदद करते हैं इसी तरह हमारे नासमझी बरे काम हमें जिन्दगी बर तुक देते हैं और सताते हैं हम उन्हें बुला नहीं पाते हैं हमें जो चीजें सबसे ज़्यादा सताती है वे उन चीजों की यादें हैं जो हमें करना चाहिए थी उन अवसरों की यादें जो हमारे सामने आए परंतु हम उनका लाब नहीं उठा पाई बेविलोन के खजाने भरे हुए हैं उनमें इतनी बेशुमार दोलत है कि कोई व्यक्ति सोने की मोहरों में उनकी गिंती नहीं कर सकता हर देश के खजानों की तरह इसमें भी पुरुषकार उन संकल्प मान लोगों का इंतजार कर रहे हैं जो अपना उचित हिस्सा लेने का संकल्प कर चुके है आपकी इच्छा शक्ति में ताकत होती है अगर तुम धन के पांस नियमों के ग्यान से इस शक्ति को रा दिखाओगे तो तुम भी बेविलोन के खजाने के हिस्सेदार पन जाओगे धन्यवाद सोने की पचास मोहरें बेविलोन में भाले बनाने वाले रोडन के चमडे के पर्स में इस से पहले कभी इतनी मोहरें नहीं थी वह राज महल से निकल कर राज मार्ग पर चलने लगा उसके हर कदम के साथ उसके बेल्ट से बंदे पर्स में मोहरें खनक रही थी जो उसे दुनिया का सबसे मधूर संगीत लग रहा था सोने की 50 मोहरें सब की सब उसकी उसे अपनी खुष किस्मती पर यकीन ही नहीं हो रहा था सोने की इन खनकती मोहरों में कितने शक्ति है इस से वह जो चाहे खरीच सकता है बड़ा घर, जमीन, मवेशी, उंट, गोड़े, रत, जो भी वह चाहे वह इसका प्रियोग कैसे करेगा उस शाम को जब वह अपनी बहन के घर की तरफ जाने वाली गली में मुड़ा तो वह किसी और चीज़ के बारे में नहीं सोच पा रहा था उसके मन में सिर्फ यही क्वाइश थी कि वह सोने के उन चमकती भारी मोहरों का स्वामी बना रहे हमेशा इसके कुछ दिनों बाद की बात है शाम के समय परेशान रोडन मैथन की दुकान के भीतर गया मैथन साहुकार था और लोगों को धन उधार देता था वह हीरे जवारात और दुरलव रतनों का व्यापारी भी था रोडन ने दाएं बाएं कुछ नहीं देखा वहां रंगीन वस्तुएं खूब सूर्ती से सजी थी वह सीधा पीछे की तरफ बने वे गर की और गया वहां पर उसे मैथन एक कालिन पर बैठा दिखा मैथन बोजन कर रहा था और एक ऐस्वेट गुलाम उसे खाना परोस रहा था रोडन सीधे उसके सामने पैर फैला कर खड़ा हो गया उसकी चमडे की जैकेट के बीच से बालों बरा सीना दिख रहा था उसने कहा मैं आपसे एक चीज के बारे में सला लेने आया हूँ मैं समझ नहीं पा रहा हूँ कि इस मामले में क्या करूँ मैथन के पतले और पीले चेहरे पर एक मितरता भरे मुसकान आ गई तुमने कौन सी गलती करती है जिसकी बज़े से तुमें साहुकार के पास उधार लेने आना पड़ा क्या जुवे की टेबल पर तुमें बदकिस्मती का सामना करना पड़ा है या फिर किसी जवान खूबसूरत महिला ने तुमें अपने जाल में फसा लिया है मैं तुमें कई सालों से जानता हूँ परंतु तुम मदद मागने के लिए मेरे पास पहले कभी नहीं आई नहीं नहीं वह बात नहीं है जो आप सोच रहे है मैं आपसे धन उधार लेना नहीं चाहता इसके बजाए मैं आपकी समझदारी बरी सला लेना चाहता हूँ सुनो सुनो यह आदमी क्या कह रहा है साहुकार के पास सला लेने कोन आता है शायद मेरे कान मुझे दोखा दे रहे है नहीं वे सच सुन रहे है क्या ऐसा हो सकता है भाले बनाने वाला रोडन बाकी सब लोगों से ज़्यादा चतुर है क्योंकि वह मैथन के पास धन नहीं बलकि सला लेने आया है बहुत से लोग मुर्कता पूर्ण खर्च के लिए मुझसे धन उधार लेने आते हैं परंतु वे सला नहीं चाहते हैं बहराल सावकार से ज़्यादा अच्छी सला और कौन दे सकता है जिसके पास लोग अपनी मुश्किल में उधार लेने आते हैं रोडन आज तुम मेरे साथ खाना खाओगे आज शाम को तुम मेरे महमान बनोगे एंडो उसने अपने एस्वेत गुलाम को आदेश दिया मेरे मितर रोडन के लिए एक कालिन बिछाओ वह मुझे सला लेने आया है वह मेरा सम्मानित अतिती है उसके सामने बहुत सा बोजन परोसो और मेरा सबसे बड़ा गिलास लेकर आओ सबसे अच्छी शराव चुनना ताकि रोडन को उसे पीने में मज़ा आ जाई अब मुझे बताओ तुम किस मुश्किल में हो मैं समराट के उपहार की वज़े से मुश्किल में हू समराट के उपहार की वज़े से समराट ने तुमें ऐसा क्या उपहार दे दिया जो उसकी वज़े से तुम मुश्किल में हो किस तरह का उपहार मैंने शाही रक्ष्पों के भालों पर नई नोक का नमूना पेश किया था जिससे समराट बहुत खुश हुए और उन्होंने मुझे पूरुसकार में सोने की पचास मोहरें दे दी इससे मैं बहुत दूईदा में हूँ दिन बरे से लोग मुझे तंक करते हैं जो मुझे यह दोलत हत्याना चाते हैं मैथन ने कहा यह स्वभाविक है ज़्यादातर लोग धन चाते हैं जबकि यह बहुत कम लोगों के पास होता है ज़्यादातर लोग उस दोलतवन व्यक्ति को खोशते हैं जिसने आसानी से दोलत कमाई हो ताकि वे उसका धन हड़प सकें परंतु तुम उन से क्यों नहीं कहते क्या तुमारी इच्छा सक्ती तुमारी मुठी जितनी ससक नहीं है ज़्यादातर लोगों से मैं नहीं कह देता हूँ परंतु कई बार हाँ कहना ज़्यादा आसान होता है क्या कोई अपनी बहुत सी प्यारी वेहन को दोलत देने से इंकार कर सकता है निश्चित रूप से तुमारी वेहन तुमें इस पुरुसकार के आनन से वंचित नहीं करना चाहती होगी परंतु वेह यह धन अपने पती अर्मान के लिए चाहती है जिसे वेह एक अमीर व्यापारी के रूप में देखना चाहती है उसे लगता है अर्मान को कभी कोई मुका नहीं मिला है उसने मुझसे आगरे किया है कि मैं उसके पती को यह धन दे दूँ ताकि वेह एक समर्द व्यापारी बन जाए वेह यह भी कहती है कि सफल होने के बाद उसका पती मेरा सारा कर्द चुका देगा मैं धन ने कहा मेरे मित्र तुम जिस विशे पर सला लेने आये हो वह बहुती बढ़िया विशे है धन अपने साथ जिम्मेदारी भी लाता है धन के स्वामी के जिम्मेदारी बढ़ जाती है उसके साचियों के साथ उसकी स्थिति बजल जाती है धन के साथ यह डर भी आता है कि कहीं यह धन चलाना जाए या कोई चालबाजी से उसे लेना जाए पैसे से नेक काम करने की शक्ती और सामर्थे मिलती है इसी तरह धनवान व्यक्ति के सामने ऐसे अवसर भी आते हैं जब बहुत अच्छे इरादों के बावजूद वह मुस्किल में पढ़ सकता है क्या तुमने कभी नेनेवा के उस किसान के बारे में सुना है जो जानवरों की भासा समझ सकता था मुझे लगता है तुमने नहीं सुना होगा क्योंकि कांसा ढालने वाले की वरक शोप में लोग इस तरह की कहनी नहीं सुनाते हैं मैं तुमें यह कहनी सुनाओंगा ताकि तुम यह समझ जाओ कि उधार लेना और तेना सिर्फ एक व्यक्ति के हाथ से पैसा निकल कर दूसरे व्यक्ति के पास पैसा जाने तक ही सिमित नहीं है वह किसान जानवरों की बाते समझ लेता था वह हर शाम को जानवरों की बाते सुनने के लिए उनके दड़वे के बास रुख जाता था एक शाम को उसने सुना कि बैल खचर से सिकायद कर रहा था कि उसकी जिंदगी में कश्ट ही कश्ट है मैं सुवै से शाम तक जुताई में ही लगा रहता हूँ चाहे कितनी ही गर्मी हो चाहे मैं कितना ही ठका हूँ या चाहे मेरी गर्तन कितनी ही दुख रही हो मुझे काम करना पड़ता है दूसरी तरफ तुम हमेशां आराम करते रहते हो तुम्हें रंगीन कंबल से सजाया जाता है जबकि तुम मालिक को मन्चाही जगे पर ले जाने के अलावा कुछ नहीं करते हो जब मालिक को कहीं नहीं जाना होता है तो तुम आराम करते हो और सारा दिन हरी घास खाते रहते हो खचर बहुत दयालू था उसने बैल के साथ सानुबूती दिखाते हुए कहा मेरे प्रियमितर तुम बहुत कड़ी मेहनत करते हो और मैं तुम्हारे कश्ट दूर करने में मदद करूँगा मैं तुम्हें बताता हूँ कि तुम कैसे आराम कर सकते हो सुबह जब नोकर तुमें जोतने आएं तो तुम जमीन पर गिर जाना और दर्ज से कराने लगना ताकि वह मालिक से जाकर कहे कि तुम बिमार हो और काम नहीं कर सकते बैल ने खचर की सला मान ली अगली सुबह नोकर ने किसान से जाकर कहा कि बेल बिमार है और वह जुताई का काम नहीं कर सकता किसान ने कहा जुताई का काम तो होना ही है इसलिए तुम बेल की जगे पर खचर को बांगलो खचर की इच्छा सिर्फ अपने मित्र की मदद करने की थी परंतु इसका परिणाम यह हुआ कि पूरे दिन उसे बेल के हिस्से का काम करना पड़ा रात होने पर जब वह दड़वे में वापस आया तो उसके दिल में कड़वा हट भरी थी उसके पैर ठके थे और उसकी गरदन दुक रही थी किसान उनकी बाते सुनने के लिए वही थेहर गया बेल ने कहा तुम मेरे अच्छे मित्र हो तुमारी समझदरी बरी सलाह के कारण मुझे दिन भर पूरा आराम मिला खचर ने जवाब दिया और मैं मुर्ख हूँ क्योंकि मैं तो सिर्फ मित्र की मदद करना चाहता था परंतु बदले में मुझे ही उसके हिस्से का पूरा काम करना पड़ा आज के बाद तुम अपना काम खुद करना क्योंकि मैंने मालिक को सेवक से यह कहते सुना था कि अगर तुम दुबारा बिमार हुए तो वे तुमें कसाई के पास बिजवा देगा यह ठीक भी रहेगा क्योंकि तुम बहुत आलसी हो इसके बाद इसके बाद उन्होंने एक दूसरे से कभी बाचित नहीं की उनकी दोस्ती खत्म हो गई इस कहानी से तुमें क्या सिख्षा मिलती है रोडन? रोडन ने कहा कहानी अच्छी थी परन्तु मुझे इसमें सिख्षा या सबक जैसी कोई चीज नहीं दिखी मुझे लगा भी नहीं था कि तुमें दिखेगी परन्तु सबक यह है और बहुत आसान है अगर तुम अपने मित्र की मदद करना चाहते हो तो इस तरह ऐसे करो ताकि तुम्हारे मित्र का बोज तुम्हारे उपर नए आ जाए मैंने इस बारे में तो सोचाई नहीं था यह बहुत समझदरी भरा सबक है मैं अपनी बहन के पती का बोज अपने उपर नहीं लेना चाता हूँ परन्तु मुझे एक बात बताएं आप बहुत से लोगों को उधार देते हैं क्या उधार लेने वाले लोग हमेशा उधार चुका देते हैं मैथन बहुत अनुबवी आदमी की तरह मुस्कुर आया फिर उसने कहा अगर करजडार करज नहीं चुका सकता तो क्या साहुकार उसे करज देगा साहुकार को सावधानी और समझदारी से यह ते करना होता है कि उसका धन उधार लेने वाले के काम आएगा ततह उसका पैसा वापिस लोटाएगा अगर उसका धन मुर्खता पूर्ण काम में लगेगा तो उसका मूल धन भी डूप जाएगा क्योंकि कर्ज लेने वाला कर्ज नहीं चुका पाएगा मैं तुमें अपने संदूक में रखी निशानियां बताता हूँ हर निशानी में एक कहानी छुपी हुई है वह कमरे में एक बड़ा संदूक लेकर आया जिस पर सूवर की लाल खाल चड़ी थी और उस पर कांसे की आकरती बनी थी संदूक को फर्ज पर रखकर वह उसके सामने बैठ गया फिर वह अपने दोनों हाथों से उसे खोलने लगा मैं जिसे भी उधार देता हूँ उससे अपनी इस संदूक के लिए कोई ने कोई निशानी जरूर ले लेता हूँ वह निशानी तब तक यहां रहती है जब तक की पूरा करज उतर नहीं जाता है जब करजदार पूरा करज चुका देता है तो मैं उसे वहे निशानी लोटा देता हूँ बहराल अगर वहे करज नहीं चुका पाता तो वहे निशानी मुझे हमेशा यह याद दिलाती रहती है कि अमुक व्यक्ति मेरे विश्वास पर खरा नहीं उतरा निशानी वाला संदूप मुझे बताता है कि सबसे सुरक्षित करजदार वे होते हैं जिनके पास करज की रकम से ज़्यादा संपत्ति होती है उनके पास जमीन, हीरे जवारात, उंप या अन्य चीजें होती है जिनें बेचकर करज चुकाया जा सकता है मुझे निशानी के रूप में कई ऐसे रतन दिये जाते हैं जिनका मुल्य करज से ज़्यादा होता है बाकियों में इस तरह के वादे होते हैं कि अगर करज ने चुकाया गया तो वे अपनी जाइदाद का एक निश्च दिश्चा मेरे नाम कर देंगे इस तरह के करज देते समय मुझे विश्वास होता है कि मेरा धन सूद समयत वापस लोटाएगा क्योंकि करज जाइदाद के आधार पद दिया जाता है दूसरी स्रेने में ऐसे लोग आते हैं जिन में कमाने की ख्षमता होती है वे तुमारी तरह के लोग होते हैं जो मेहनत या सेवा करते हैं और उन्हें बदले में वेतन या परिशर्मिक मिलता है उनके पास आमदनी का नियमित साधन होता है अगर वे इमानदार हों और उन पर कोई विपत्ती ने आए तो वे कर्ज और सूद दोनों को चुका सकते हैं इस तरह के कर्ज इनसान की मेहनत पर आधारित होते हैं बाकी लोग ऐसे होते हैं जिन के पास ने तो जायदाद होती है और ने ही कमाने की विश्वस नियक शमता होती है जिन्दगी मुश्किल है और कुछ लोग जिन्दगी के साथ तालमेल नहीं बिठा पाते है इन लोगों को मैं रोज कर्ज देता हूँ भले ही वै एक रुपया का भी क्यों नहो मेरा निशानी वाला संदूक आगे आने वाले सालों में मुझे चिडाता रहेगा जब तक की कर्ज लेने वाले के साथ उनके अच्छे मित्रों की गारंटी नहीं हो जो उसे विश्वसनिय मानते हूँ मैथन ने संदूक खोला रोडन उच्शुकता से आगे जुका संदूक में सबसे उपर लाल कपड़े पर कांसे का नेक पीस पड़ा था मैथन ने उसे उठा कर प्यार से थपतवाया यह मेरे संदूक में हमेशा रहेगा क्योंकि इसका मालिक अब इस दुनिया से जा चुका है मैं इस निसानी को संभाल कर रखता हूँ और मैं उसकी यादों को विसंजो कर रखता हूँ क्योंकि वह मेरा अच्छा मित्र था हमने साथ साथ सफलता पुर्वक व्यापार किया था जब तक कि वह पूर्वी देश की एक महिला को व्याकर नहीं लाया वह सुन्दर थी परन्तु हमारी महिलाओं जैसे नहीं थी वह औरत नहीं बिजली थी मेरे मित्र ने अपनी पत्नी की इच्छाओं को संतुष्ट करने के लिए पानी की तरह पैसा बहाया जब उसका धन्द खत्म हो गया तो वह कस्ट में मेरे पास आया मैंने उसे सला दी मैंने उसे कहा कि मैं उसे एक बार फिर ठीक करने का मोका दूँगा उसने नए सिरेशे शुरू करने की कसम खाई लेकिन ऐसा नहीं हो पाया एक दिन आपसी जगडे में उसकी पत्नी ने उसके सीने में चाकू खुसा दिया क्योंकि उसके पती ने उसे ऐसा करने की अनुमती दी थी और वह महिला रोडन ने सवाल किया हाँ जाहिर है यह उसी का है मैथन ने लाल वस्तर उठाते हुए कहा पस्तावे में वह नदी में कूद गई ये दो करज भी नहीं चुकाई जाएंगे रोडन यह संदुक बताता है कि जो लोग बहुत भावुक होते हैं या भावनात्मक तुपानों में गिरे रहते हैं वे साहुकार के लिए सुरक्षित नहीं होते हैं यह यह अलग चीज है उसने बैल की हड़ी से बनी अंगूठी को उठाते हुए कहा यह एक किसान की है मैं उसकी महिलाउं से गलीचे खरीदता हूँ उस किसान के खेट पर टिड़ी तलने दावा बोल दिया उसके घर में फाके पढ़ने की नोबता आ गई ऐसे समय में मैंने उसकी मदद की नई फसल आने पर उसने ततकाल अपना कर्ज चुका दिया इसके बाद एक दिन वह मेरे पास आया और उसने एक दूर देश की बक्रियों के बारे में बताया जिसका वर्णन उसने कियातरी से सुना था उन बक्रियों के लंबे बाल इतने सुंदर और नर्म थे कि वह उनसे इतने बहतरिन गलीचे बना सकता था जैसे आज तक बेविलोन में नहीं देखे गए वह एसी बक्रियों का रेवड चाता था परंतु उसे खरीदने के लिए उसके पास धन नहीं था इसलिए मैंने उसे यात्रा करने और बक्रियां लाने के लिए धन उधार दिया अब उसने रेवड खरीद लिया है और अगले साल मैं बेविलोन के अमीरों को हैरान कर दूँगा क्योंकि मैं उसे बहुत शानदार और महंगे गलीचे बेचूंगा जल्दी ही मुझे उसके अंगुठी लोटा ना होगी वह ततकाल करज चुकाने पर जोर दे रहा है रोडन ने पूछा कुछ उधार लेने वाले समय से पहले भी कर चुका देते हैं अगर वे किसी ऐसे उदेश्य के लिए करज लेते हैं जिससे उन्हें पैसा मिल जाता है तो वे ऐसा करते हैं परन्तु अगर वे अपनी नासमजियों के लिए उधार लेते हैं तो मैं उन्हें यह चेतावनी देता हूँ कि तुम्हारा धन तुम्हारे हाथ में दोबारा लोटकर नहीं आएगा। रोडन ने दुरलब कारिगरी वाले रतनों से जड़े सोने के भारी कंगन को उठाते हुए पूछा मुझे इसके बारे में बताएं मैं थन्ने हसते हुए कहा मेरे अच्छे मित्र को मैलाएं कुछ ज़्यादा ही पसंद है रोडन ने कहा आखिर मैं आपसे अधिक युवा हू मैं मानता हूँ परन्तु इस बार तुम खामखा रोमांस का शक करते हो इस कंगन की मालकिन मोटी और बूरी है वह बहुत ज़्यादा बोलती है परन्तु उसकी बातें इतनी अर्थ हिन होती है कि वह मुझे पागल कर देती है कभी उन लोगों के पास बहुत पैसा था और व फिर्वे बदकिश्मती के शिकार हो गए उस महिला का एक बेटा है जिसे वह ब्यापारी बनाना चाहती है इसलिए वह मेरे पास आई और मुझे से धन उधार लिया ताकि उसका पुत्र एक कारवा के मालिक का हिस्सेदार बन सके जो यात्रा करते समय एक शहर से उंट दिया वह उस यूवक को सोता हुआ छोड़ गया यूवक कुछ साल बाद शायद इस करज को चुका सकता है जब तक मुझे अपना ब्याज नहीं मिलेगा सिर्फ हवाई बाते ही सुनने को मिलती रहेंगी वैसे असली बात यह है कि यह कंगन करज की रकम से ज़्यादा कीमती है क्या इस महिला ने आपसे करज की समझदारी के बारे में सला नहीं मंगी थी मामला बिलकुल ही उड़ था उसने कलपना में अपने पुत्र को बेविलोन का दोलतमन और शशकत आदमी मान लिया था इसका विरोध करने का मतलब उसे गुसा दिलाना था उसने मुझे संगन गिर्वी रखा था इसलिए मैं उसे करज देने से इंकार नहीं कर सकता था मैथन ने रस्य की गांटों को दिखाते हुए आगे कहा यह उंटों के व्यापारी नेवा टूर की है जब वह कोई बड़ा रेवड खरीता है और उसे इसके लिए पैसों की जरूरत होती है तो वह मुझे यहरसी दे जता है और मैं उसे जरूरत के मताबिक उधार देतेता हूँ वह एक समझदार व्यापारी है मुझे उसके सही निरने लेने की इक्षमता पर भरोसा है और मैं उसे उधारता से उधार दे सकता हूँ बेविलोन में कई अन्य व्यापारियों पर भी मुझे वरोसा है क्योंकि उनका व्यवहार विस्वस्निय है उनकी निशानिया मेरे संदूक में आती जाती रहती है अच्छे व्यापारी हमारे शहर की शान है व्यापार में उनकी साहिता करने से मुझे तो लाब होता ही है बेविलोन भी समरद होता है मैथन ने फिरोजे में उबरी हुई बीटल की आकरती को उठाया और उसे हिकारत से फर्स पर फैंक दिया मिस्र का कीड़ा यह जिस लड़के का है उसे मेरा पैसा लोटाने की जरावी परवा नहीं है जब मैं उसे याद दिलाता हूँ तो वह जवाब देता है मैं आपका कर्ज कैसे चुका सकता हूँ जबकि बदकिस्मती मेरे पिछे हाथ दोकर पड़ी है आपके पास बहुत पैसा है मैं क्या कर सकता हूँ यहे निशानी उसके पिता की है उसकी आमदनी सीमित थी परंतु उन्होंने अपने पुत्र के व्यापार के लिए अपनी जमीन और मवेशिक गिर्वी रख दिये यूवक को पहले तो सभलता मिली परंतु बाद में वहे धेर सारी दोलत हासिल करने के चकर में अती उत्सा ही बन गया उसमें अनुभव की कमी थी इसलिए उसका धंदा चोपट हो गया यूवक महतो कांक्सी होते हैं वे दोलत तथा अन्य मन्चाही वस्तों के लिए शोटकट अपनाते हैं पटाफट दोलत हासिल करने के लिए यूवक अकसर नासमझी वरे करज ले लेते हैं उनके पास अनुभव नहीं होता इसलिए उने यह एहसास ही नहीं होता है कि निराशा जनक करज एक गहरा गड़ा है जिसमें कोई भी आसानी से उतर तो सकता है परंतु उसमें से निकलना आशान नहीं है करज से उबरने के लिए लंबा संगर्स करना पड़ता है यह दुक और पश्चाताग की खाई है जहां सूरज की रोसनी मद्दिम हो जाती है और रातों की नेंद उर जाती है बहरहाल मैं यह नहीं कहता हूँ की उधार लेना ही नहीं चाहिए मैं करज लेने को हतोत साहित नहीं बलकि परोत साहित करता हूँ अगर करज समझदार पूर्ण उदेश्य के लिए लिया जा रहा है तो मैं करज लेने की सला देता हूँ मुझे भी व्यापारी के रूप में अपनी पहली सफलता करज लेने के बाद ही मिली थी बहराल मेरे मामले में करज देने वाला क्या कर सकता है यह युवक निराश हो चुका है और उसके आमदनी सुन्य है वह हताश हो चुका है वह कर चुकाने की कोई कोशिस नहीं कर रहा है मेरा दिल नहीं चाहता कि मैं उसके पिता की जमीन और मवेशी छेन लूँ रोडन ने कहा आपने मुझे बहुत कुछ बताया है और आपकी बातें मुझे बहुत दिल्चस्प लगी है लेकिन मुझे अब भी मेरे सवाल का जवाब नहीं मिला है क्या मुझे अपनी बहन के पती को अपनी पचास सोने की मौरें उधार देना चाहिए ये मौरे मेरे लिए महतवपूर्ण है तुम्हारी बहन बहुत बढ़िया मैला है जिसका मैं काफी सम्मान करता हूँ अगर उसका पती मेरे पास आई और मुझसे सोने की पचास मोरें उधार मांगी तो मुझे उससे यह पूछना होगा कि वहे इसका क्या करेगा अगर वहे जवाब देता है कि वहे मेरी ही तरह व्यापारी बनना चाहता है और हीरे जवारा तथा दुरलब सजावटी सामान का कारोबर करना चाहता है तो मैं उससे यह पूछोंगा तुम्हें इस व्यावसाई का कितना ग्यान है क्या तुम जानते हो कि सबसे कम कीमत पर यह सामान कहां खरीदा जा सकता है क्या तुम जानते हो कि अच्छी कीमत पर यह सामान कहां बेचा जा सकता है। क्या वहे इन सवालों का जवाब हां में दे सकता है। यह व्यवारिक नहीं है इसलिए मैं उसे धनुदार नहीं दूँगा। परंतु माल ने वह यह कहे हाँ मैंने व्यवारियों की काफी मदद की है मैं जानता हूं कि समर्ना तक की यात्रा कैसे की जाती है और वहां जाकर ग्रहनियों के हाथ से बुने गलीचों को कम कीमत पर कैसे खरीदा जा सकता है मैं बेविलोन के कई अमीर लोगों को भी जानता हूं जिने मैं भारी मुनाफे पर ये कलीचे बेच सकता हूं इस पर मैं उससे कहूंगा आपका उदेश्य समझदारी पूर्ण है और आपकी महतव कांक्षा समान जनक है मैं आपको खुशी खुशी सोने की पचास महरें दे दूँगा परंतु बदले में मुझे कोई ऐसी चीच चाहिए जो इन महरों के लोटने की गारंटी दे सके लेकिन अगर वह कहे मेरे पास रखने के लिए कोई चीज नहीं है मैं एक समानित विक्ती हूँ और आपको कर्ज के बदले में अच्छा ब्याज दूँगा तो मेरा जवाब यह होगा मैं सोने की हर मोहर का ख्याल रखता हूँ अगर समन की यात्रा में जाते समय दाकू आपसे सोने की मोहरे चीन लें या लोटते समय अगर वे आपसे गलीचे चीन लें तो आप मेरा कर्ज नहीं चुका पाएंगे और मेरा सारा पैसा डूब जाएगा रोडन धन से साहुकार का व्यापार चलता है इसे उधार देना आसान है अगर इसे नासमजी से उधार दिया जाता है तो इसका वापस लोटना मुश्किल है समझदार साहुकार उधार देते समय जो खिम नहीं लेता है वह सुरक्षित बुगतान की गारंटी चाहता है उसने आगे कहा मुश्किल मेफसे लोगों की मदद करना अच्छी बात है दुर्भग्य के शिकार लोगों की मदद करना अच्छी बात है उन लोगों की मदद करना भी अच्छी बात है जो अपना व्यावसाइख सुरू कर रहे हैं ताकि वे प्रगती कर सकें और सम्मानित नागरिक बन सकें परन्तु मदद समझदारी पूर्ण तरीके से की जानी चाहिए वरना मदद करते समय किसान के खचर की तरह हम भी दूसरों का बोज अपने उपर लाद लेंगे एक बार फिर मैं तुम्हारे मूल सवाल से दूर भटक गया हूँ रोडन परन्तु मेरा जवाब सुनो अपनी सोने की पचास मोहरें अपने ही पास रखो जो तुमने अपनी मेहनत से कमाया है और जो तुम्हें पुरुसकार में मिला है वह तुम्हारा है और कोई व्यक्ती इस पर तब तक हक नहीं जमा सकता जब तक कि तुम ऐसा नयचा हो परन्तु अगर तुमें इसे उधार देते हो ताकि यह तुम्हारे लिए सूद कमा सके तो इस काम में सतर्क रहना और कई जगों पर इसका निवेस करना मुझे पर्स में पड़ा रहने वाला असली सोना पसंद नहीं है बहराल मुझे जोखिम तो उससे भी ज़्यादा नापसंद है तुम्हें भाले बनाने का काम करते हुए कितने साल हो गए है पूरे तिन साल राजा के उपहार के अलावा तुमने कितना बचा लिया है सोने की तीन मोहरें हर साल तुमने मेहनत की हर साल तुमने सोने की एक मोहर को बचाने के लिए अपनी इच्छाओं पर काबू रखा और अच्छी अच्छी चीजें खरीदने के बजाए बचत की बिल्कुल सही बात है इस तरह तुम खुद की इच्छाओं पर काबू रखकर पचास साल में सोने की पचास मोरें बचा सकते हो इस काब में जिन्दगी भर की मेहनत लगेगी जरा सोचो कि क्या तुम्हारी बहन तुम्हारी पचास साल की मेहनत की बचत को चोख्य में डालना चाहेगी सिर्फ इसलिए क्योंकि उसका पती व्यापारी बनने का प्रियास करना चाहता है अगर मैं आपके शवदों में बोलू तो वह ऐसा कभी नहीं चाहेगी तो उससे जाकर कह दो तीन साल तक मैंने हर दिन सूबह से रात तक मेहनत करके और अपनी इच्छाओं पर काबू रखकर बचत की है साल की मेहनत और किफायत के बाद मैं सोने की एक मोहर बचा पाया तुम मेरी प्यारी बेहन हो और मैं चाहता हूँ कि तुम्हारा पती किसी ऐसे व्यवसाई में लग जाए जिसमें वह बहुत अमीर बन सके अगर वह मेरे सामने को यह सी योजना रखता है जो मेरे मित्र मैथन को समझदारी पूर्ण और संभव लगती है तो मैं खुशी-खुशी उसे अपनी एक साल की बचत उधार दे दूँगा ताकि उसे यह साबित करने का मुका मिले कि वह सफल हो सकता है अगर उसके पती के मन में सफल ओने की प्रबल इच्छा है तो वह सफल हो सकता है अगर वह ऐसा फल भी हो जाता है तो भी उस पर ज्यादा कर्ज नहीं होगा जिसे वह कभी नहीं चुका पाए मैं धन इसलिए उधार देता हूं क्योंकि मैं अपने व्यापार में जितने धन का प्रियोग करता हूं मेरे पास उससे ज्यादा धन है मैं चाहता हूं कि मेरा अतिरिक्त धन दूसरों के लिए मेहनत करे और उससे ज्यादा पैसा कमाया जा सके मैं धन गवाने का जोखिम नहीं लेना चाहता हूं क्योंकि मैंने इसे हासिल करने के लिए काफी मेहनत की है और बहुत से इच्छाओं का त्याग किया है इसलिए मैं इसे उधार नहीं दूँगा जहां मुझे यह विश्वास नहीं हो कि यह सुरक्षित रहेगा और मेरे पास वापस आएगा मैं इसे वहां भी उधार नहीं दूँगा जहां मुझे यह विस्वास ने हो कि इसका ब्याज मुझे समय पर दिया जाएगा रोडन मैंने तुमें अपनी निशानी वाली संदूख के कुछ रहशे बताए है उन से तुमें इनसानों की कमजोरियों को समझ सकते हो और यह भी कि कर्ज चुकाने के सादन ने होने के बावजूद लोग कर्ज लेने के लिए कितने उटसुक रहते हैं लोग यह सोचते हैं कि अगर उनके पास व्यावसाय सुरूब करने के लिए पैसा आ जाए तो दोलत उनके घर में बरसने लगेगी परन्तु इस तरह की आशा चूटी होती है क्योंकि उनके पास सफल होने की योग्यता या परशिक्षन नहीं होता है रोडन तुम्हारे पास अभी धन है उससे तुमें ब्याज हसिल करना चाहिए तुम बे मेरी ही तरह धन उधार दे सकते हो अगर तुम अपने खजाने को सुरक्षित रखोगे तो यह तुमें बहुत सा धन कमा कर देगा यह तुम्हारे लिए जिंदगी बर सुक और लाव का स्त्रोथ होगा परन्तु अगर तुम इसे गवा देते हो तो यह जिंदगी भर सतत दुख और पश्चा ताप का स्त्रोथ रहेगा अपने पर्स में रखे इस धन के बारे में तुम्हारी सबसे ज़्यादा इच्छा क्या है इसे सुरक्षित रखना मैथन ने परसंसा के अंदाज में कहा बहुत समझदारी का जवाब दिया तुम्हारी पहली इच्छा सुरक्षा की है क्या तुम यह सोचते हो कि तुम्हारी बेहन के पती के पास पहुंचने पर यह धन सचमुच संभावित नुकसान से सुरक्षित रहेगा मुझे डर है कि यह सुरक्षित नहीं रहेगा उसमें धन को सुरक्षित रखने की समझदारी नहीं है एसे वेक्ति पर धन के मामले में विश्वास क्यों करते हो रिष्टे नातों की मुर्खता पूर्ण भावनाओं से विचलित होना ठीक बात नहीं है अगर तुम अपने परिवार या मित्रों की मदद करना चाते हो तो धन गवाने के जोखिम लेने के अलावा दूसरे तरीके खोजो यह मत भूलो कि जो लोग धन की सुरक्षा करने के मामले में कुशल नहीं होते हैं धन उनके पास से ऐप्रत्यासी तरीकों से चला जाता है दूसरों को देकर धन गवाने से तो अच्छा है कि तुम खुद ही खर्च करके इसे उड़ा दो सुरक्षा के बाद इस दन के बारे में तुमहरी क्या इच्छा है यही कि इससे ज़्यादा धन आए एक बार फिर तुमने समझदारी भरा जवाब दिया है इसे अत्रिक्त धन कमाने के काम में लगाया जाना चाहिए तब ही यह बठेगा समझदारी से उधार दिया गया धन इनसान के बुड़े होने से पहले दूगुना हो जाता है अगर तुम मूल धन गवाने का जोखिम लेते हो तो तुम उसके ब्याज को भी गवाने का जोखिम लेते हो जो यह कमा सकता है इसलिए ऐ व्यवारिक लोगों की कलपनिक योजनाओं से मत डगमगाओ जो सोचते हैं कि उन्हें आपके धन से बहुत बड़ी रकम कमाने के तरीके मालूम है इस तरह की योजनाई हवाई सपने देखने वाले लोग बनाते हैं जिने व्यवसाई के सुरक्षित और विश्वस्निय नियमों का ज्यान नहीं होता है अपने दन पर तुम कितने परतिसत ब्याद चाहते हो इस बारे में तुम जमीन पर ही रहना ताकि तुम्हारा मूल दन सुरक्षित रह सके और तुम उसका अनंद ले सको बहुत ज्यादा लाव कैवाने के लालच में आकर उधार देना नुकसान को अमंत्रित करना है खुद को ऐसे लोगों और योजनाओं से जोड़ो जिनकी सबलता परमानिक हो चुकी है ताकि तुम्हारा मूल दन उनके कुशल परियोग से अच्छी कमाई करे और उनकी समझदारी तथा अनुववद्वारा सुरक्षित रहे इस तरह तुम दुरभाग्यों से बच सकते हो जो अधिकांस इंसानों पर उस समय आते हैं जब ईश्वर उने धन परदान करता है जब रोडन ने मैथन की समझदारी भरी सला के लिए उसे धन्यवाद दिया तो मैथन ने कहा समराट का तोहबा तुम्हारा काफी ग्यान बढ़ाएगा अगर तुम सोने की पचास मोरों को सुरक्षित रखना चाते हो तो तुम्हें बहुत समझदारी से काम लेना होगा तुम्हारे सामने कई परलों बनाएंगे तुम्हें बहुतेरी सलाहें दी जाएंगी तुम्हें एविस्वस्निय लाव देने वाले असंख्य अवसरों की योजनाएं बताई जाएंगी निशानियों वाले संदूक की कहानियों से तुम्हें सचेत हो जाना चाहिए जब तुम अपने पर्स से सोने की मोहरे निकाल कर किसी को उधार दो तो पहले यह सुनी चित कर लेना चाहिए कि वे सुरक्षित रूप से तुम्हारे पास वापस लोटाएंगी अगर तुम्हें आगे कभी मेरी सला की जरूरत पड़े तो तुम बिलकुल मत हिचकना सला देने में मुझे बहुत खुशी होती है जाने से पहले उस वाक्या को पढ़ते जाओ जो मैंने अपने निशानियों वाले संदूक के नीचे लिख रखा है यह करजदार और साहुकार दोनों पर लागू होता है बड़े पश्चाताप के बजाए थोड़ी सी सावधानी बेहतर है धन्यवाद हिंदी ओडियोबुक टोट कॉम अध्याए साथ बेविलोन की दिवारें हिंदी ओडियोबुक टोट कॉम बांजर नामक वरद सैनी बेविलोन की दिवारों तक उपर जाने वाली सीडियों पर पहरा दे रहा था उपर बहदूर रक्षक दिवारों की रक्षा करने के लिए युद्ध कर रहे थे उन पर इस महान शहर और इसमें रहने वाले लाकों नागरिकों का भविशे निर्बर था दिवारों के पार से हमलावर सेना का शोर सुनाई दे रहा था बहुत से लोगों के चीखने की आवाजें आ रही थी हजारों गोडों की टापे सुनाई दे रही थी और मेंडों की कानफोड़ों आवाजे आ रही थी जो अपने सिर से कांसे के दौार पर प्रहार कर रहे थे नगर के दौार के पीछे वाली सड़क पर शैनिक भाले लेकर तयार थे दौार तूटने की स्थिति में वे दुस्मन से मुकावला करने के लिए तयार खड़े थे परंतु इस काम के लिए तयार सैनिकों की संक्या आवशक्ता से बहुत कम थी बेविलोन की ज़्यादातर सेना समराट के साथ इलेमाइट्स के खिलाब पूरो दिसा में लड़ने गई थी उनकी अनुपसिती में शहर पर हमले की कोई अशंका नहीं थी इसलिए रक्षा करने वाली सेना बहुत कम थी एपरत्यासित रूप से उत्तर दिसा से एसी रियंस की शक्तिशाली सेना ने हमला कर दिया और अब रक्षा की जिम्मेदारी इन दिवारों पर आ गई थी वरना बेविलोन नष्ट हो जाता बूडे सेनिक बांजर के आसपास नागरिकों की भिड लगी थी दहशत के मारे सब के चेहरे सफेद थे और वे युद की ताजा स्तिती जानना चाहा रही थे खामोसी से उन्होंने गायल और मरत सेनिकों की कतार देखा जिने उस रास्ते से लाया जा रहा था यह हमले का महतवपूर्ण मोड था दिवारों के तीन दिन तक चक्कर लगाने के बाद दुश्मन ने अचानक अपनी पूरी ताकत इस इससे और इस दर्वाजे पर लगा दी दुश्मन मंच बना कर और सीड़ी लगा कर उपर चड़ने की कोशिस कर रहे थे उधर दिवारों के उपर मौझूद बेविलोन के सैनिक तीरों और खोलते वे तेल का प्रियोग करके दुश्मन को उपर पहुँचने से रोक रहे थे अगर इसके बावजूद कोई दुश्मन उपर पहुँच जाए तो सैनिक भाले लेकर तयार खड़े थे शैनिकों पर दुश्मनों के हजारों तीरंजाच तीरों की गाहल बोचार कर रहे थे बुड़े बांजर की स्थिती युद की खबर देने के हिसाव से बहुत अनुकूल थी वहे युद के सबसे करीब था और उत्साही आकर्मन करताओं की हर ताजे हमले के बारे में उसे सबसे पहले पता चलता था एक बुड़े व्यापारी ने करीब आकर अपने कमजोर और कावते हाथों को हिलाते हुए पूछा मुझे बताओ मुझे बताओ दुस्मन अंदर तो नहीं गुसाएंगे मेरे बेटे समराट के साथ गई है मेरी बुड़ी पतनी की रक्षा करने वाला कोई नहीं है दुस्मन मेरा सारा सामान लूट कर ले जाएंगे मेरा बोजन भी ले जाएंगे हमारे पास कुछ भी नहीं बचेगा हम बूड़े हैं इतने बूड़े कि हम अपनी रक्षा नहीं कर सकते और हमें गुलाम के रूप में भी बेचा नहीं जा सकता हम भूकों मर जाएंगे हम तभा हो जाएंगे मुझे बताओ कि कहीं वे अंदर तो नहीं आ जाएंगे सैनिक ने जवाब दिया शांत रहे अच्छे व्यापारी बेविलोन की दिवारें बहुत मजबूद है घर जाकर अपनी पतनी को तसली दो कि दिवारें आपकी तथा आपके सामान की सुरक्षा उसी तरह करेगी जैसे वे समराट के बेस की इंदिखा जाने की रक्षा करती है दिवार के पास खड़े रहें ता ताकि मैं अपने पती को तसली दे सकूँ वह गहरे गहों की वज़े से बुखार में पड़ा है परंतु वह मेरी रक्षा करने के लिए जिरे बक्त और भाला उठाकर बाहर निकलने के लिए तयार है मुझे बच्चा होने वाला है वह कहता है कि अगर दुस्मनों की सेना अं वे उंची और मजबूत है क्या तुमने हमारे बहदुर सेनिकों की आवाज नहीं सुनी जब उन्होंने सीडियों पर चड़ने वालों पर खोलते हुए तेल के ड्रम भेंके थे हाँ मैंने वह आवाज सुनी थी और मैंने हमला करने वाले मेडों की आवाज भी सुनी थी जो भी बता दो कि अगर सीड़ी लगा कर कुछ दूस्मन सैनिक दिवारों पर चड़ने में सफल हो भी जाते हैं तो भालों की नोक उनका इंतजार कर रही है इन इमारतों के पीछे से संभल कर जाना। बांजर सैनिकों की टुकडी को रास्ता देने के लिए एक तरब हाट गया। कांसे की आवाज करती ढालों और भारी कदमों से जब सैनिक पाच से गुजरे तो एक छोटी लड़की ने बांजर के कमरवन को खींचा। उसने आगरह किया। सैनिक मुझे बताओ हम सुरुक्षि तो हैं मैंने बहानक आवाजे सुनी हैं मैंने सैनिकों को लहु लुहान देखा है मैं बहुत तर गई हूँ हमारे परिवार मेरी माँ छोटे भाई और बच्चे का क्या होगा। बच्ची को देखकर बूरे सैनिक ने अपनी आँखें जपकाई और अपनी ठुड़ी को आके निकाल लिया। होता था और गलियारे में से सैनिकों को उपर जाते देखता था जो वहाँ पर तब तक लड़ते रहते थे जब तक की वे गहल नहें हो जाएं या मरने जाएं इसके बाद उन्हें एक बार फिर से नीचे लाया जाता था उनके चारों तरब डरे हुए नागरिकों की भीड ह हमेशा लगी रहती थी जो यह जानने के लिए उच्छुक थी कि क्या दिवारें हमले को सेहन कर पाएंगी वहब गूड़ा सैनिक गरीमा पूर्ण अंदाज में उन सबसे यही कहता था बेबिलोन की दिवारें आपकी रख्षा करेंगी तीन सबता और पांस दिन तक उसी प कि उपर नीचे आने जाने वाले सैनिकों के कारण कीचरसा मच गया था हर दिन मरे हुए दुष्मनों का डेर डिवार के सामने लग जाता था हर रात को उनके साथी उन्हें ले जाकर दफना देते थे चोथे सबता की पांसमी रात को बाहर का शोर थम गया दिन के उजाले की पहली किरन में लोगों ने देखा कि लोटती सेनाई दूल के विशाल बादल उडाती जा रही थी रक्षा करने वालों ने जम कर सोर मचाया इसका मतलब समझने में कोई गलती नहीं हो सकती थी डिवारों के पीछे इंतजार कर रही टुकडियों ने शोर को दोराया शोर की सड़कों पर इंतजार कर रहे नागरिकों ने भी दोरायी शोर किसी तूफान की तरह पूरे शहर में फैल गया लोग अपने अपने ग़रों से बाहर निकल कर आए सड़कों पर भारी भीड जमा हो गई कई सब्ता की दहशत खुसी के जबरदस्त कोला हल में बदल गई बेल बेविलोन की दिवारों ने एक बार फिर शक्तिशाली और दुष्ट दुस्मन के इरांदों को नाकाम्याब कर दिया था जो उसके समर्द खजाने को हत्याना चाहता था और इसके नागरिकों को लूटना तथा गुलाम बनाना चाहता था बेविलोन सद्यों तक इसलिए बेविलोन की जरूरत और इच्छा का उतकरश्ट उधारन है यह इच्छा समुची मानव जाती में होती है यह हमेशां की तरह आज भी उतनी ही प्रबल है परन्तु हमने इस उदेश्य को पूरा करने के लिए बड़ी और बहतरी नियोजनाई बना ली है आज हम बीमे बचत खातों और विश्वस्निय निवेशों की अभेद दिवारों से खुद को एप्रत्यासित रास्तियों से बचा सकते हैं जो किसी भी दर्वाजे से अंदर आ सकती है और किसी भी घर पर हमला कर सकती है परियाप्त सुरक्षा के बीना रहना समझदारी नहीं है धन्यवाद हिं खुद का व्यापारी हिंदी ओडियोबुक.com इंसान को जितनी ज़्यादा भूक लगती है उसका दिमाग उतनी ही ज़्यादा सपष्टता से काम करता है इसके अलावा वह भोजन की खुश्पू के परती उतना ही ज़्यादा समवेद अंसील हो जाता है अजियोर का पुत् निश्चित रूप से एसा ही महसूस कर रहा था दो दिन से उसके मूँ में अन का दाना भी नहीं गया था उसने सिर्फ दो छोटे अंजिर खाए थे जो उसने एक बगेचे की दिवार के उपर से चुरा कर तोड़े थे वह इससे ज़्यादा इसलिए नहीं तोड़ पाया क् की तबी बाग की मालकिन गुसे से बाहर निकलाई और उसे पकरने के लिए सड़क पर भागने लगी उसकी तीखी चीख अब भी तरकाद के कानों में गूंज रही थी हालांकि इस समय वह बाजार से गुजर रहा था इसी कारण वह खुद पर इतना सयम रख पा रहा था कि बाजार में फल बेचने वाली महिलाओं की लल्चाने वाली टोकरियों तक अपनी बेचेन उंगलियों को नए पहुंचने दे इस से पहले कभी उसे यह ऐसास नहीं हुआ था कि बेविलोन के बाजारों में खाने पेने का इतना सारा सामान है और उसकी खुशबू इतनी काश कोई जान पैचान वाला मिल जाए जिससे वह तांबे का एक सिक्का उधार ले सके वह जानता था कि तांबे के सिक्के को देखकर ही सराय का मालिक मुस्कुराएगा और उसे भर पेट खाना खेलाएगा वह यह भी जानता था कि तांबे के सिक्के के बिना सराय का मालिक उसे दुदकार कर भगा देगा। वह सोच विचार में इतना खोया हुआ था कि उसे अपने आसपास की जरा भी सुदबुद नहीं रही। अचानक उसने अपने सामने एक एसे व्यक्ति को खड़ा देखा जिससे वह सबसे ज़्यादा बचना चाहता था। वह उंटों का व्यापारी देवेजीर था। उसने जितने भी दोस्तों और अन्य लोगों से उधार लिया। उनमें देवेजीर सबसे ज़्यादा परिशान करता था। क्योंकि तरकाद ततकाल करज चुकाने के अपने वादे को पूरा नहीं कर पाया था। तरकाद को देखक देवेजीर के चेहरे पर चमका गई। अरे वाद यह तो तरकाद है। मैं तुम्हें ही तो ढूंड रहा था। ताकि तुम मुझे तांबे के वे दो सिक्के चुका दो जो मैंने तुम्हें पंद्रे दिन पहले उधार दिये थे। इसके अलावा चांदी का वह सिक्का भी जो मैंने तुमें इससे पहले उधार दिया था। तुम अच्छे मिल गए। आज वे सिक्के मेरे बहुत काम आ सकते हैं। तुम क्या कहते हो बच्चे क्या कहते हो। तरकाद हकलाने लगा और उसका चेहरा लाल पड़ गया। उसके खाली पेट में कुछ भी नहीं था। ज चांदी का एक भी सिक्का नहीं है जिससे मैं आपका उधार चुका सकूँ। देवे जिर ने जोर देकर कहा तो फिर उनका इंतजाम करो निश्चित रूप से तुम तामबे और चांदी के कुछ शिक्कों का इंतजाम तो करी सकते हो ताकि अपने पिता के पुराने मित्र का करज चुका सको जिसने जरूरत के समय तुम्हारी मदद की थी चुकि बदकिस्मती मेरा पीछा कर रही है इसलिए मैं आपका करज नहीं चुका सकता बदकिस्मती अपनी कमजोरी के लिए देवी देवताओं को क्यों दोस्त देते हो बदकिस्मती हर उस व्यक्ति का पीछा क तरकाद को देवेजीर का मुवफट अंदाज पसंद नहीं आया परंतु सराई के अंदर जाने के विचार से उसे खुशी हुई क्योंकि अब उसके मन में बोजन मिलने की आशा जग गई थी देवेजीर उसे कमरे के दूर वाले कोने में ले गया जहां वे छोटे कालेनों पर बैठे जब सराई का मालिक कासकोर उनके पास मुस्कराते हुए आया तो देवेजीर ने उससे मजा किया अंदाज में कहा रेगिस्तान की मोटी छिबकली मेरे लिए बकरे की टांग लाओ जिसमें बहुत सारा गोश्ट हो और बिलकुल भूरी हो इसके अलावा ब्रेड और सबजियां भी ले आओ क्योंकि मैं बहुत बुका हूँ और डटकर बोजन करना चाहता हूँ मेरे मित्र को भी मत भूलना उसके लिए एक जग भरकर पानी लाना पानी ठंडा होना चाहिए क्योंकि आज बहुत गर्मी है तरकाद निराश हो गया क्या यहां पर बैठ कर वह सिर्फ पानी पिएगा और इस आदमी को बकरे की मोटी टांग खाते हुए देखेगा उसने कुछ नहीं कहा वह यह सोच भी नहीं पा रहा था कि वह क्या कहे बहराल देवेजिर ने तो चुप रहना कभी सीखा ही नहीं था वह दूसरे ग्राकों की तरफ देखकर मुस्कुराने लगा और मितरता पूर्व अंदाज में हाथ हीलाने लगा वे सब उसे अच्छी तरह जानते थे इसके बाद देवेजिर ने आगे कहा आरपा से हाल ही में एक यातरी लोटा है उसने मुझे एक अमीर आदमी के बारे में बताया जिसने पत्थर के एक टुकडे को इतना बारिक तरास लिया है कि इनसान उसके आरपार देख सकता है उसने इसे अपने घर की खिटकी में लग की दुनिया विचितर दिख रही थी और अपने वास्टविक रंग रूप में नजर नहीं आ रही थी इस बारे में तुम क्या कहते हो तरकाड क्या तुम्हें लगता है कि इनसान को दुनिया वास्टविकता से अलग दिख सकती है शायद यूवक ने कहा उसकी दिल्चस्प कहानी से ज़्यादा बकरे की मोटी टांग में थी, जो देवेजीर के सामने रखी थी, मैं जानता हूँ कि यह सच है, क्योंकि मैंने दुनिया को वास्ट्विक्ता से भिन रंग में देखा है, मैं तुम्हें एक कहानी सुनाने जा रहा हूँ, उससे तुम यह जान जाओगे कि मैं दुनिया को फिर से सही रंगों में कैसे देख पाया, पडोस में खाना खा रहे एक विक्ती ने अपने पडोसी से फुस फुस आते हुए कहा, देवेजीर कहानी सुना रहा है, वह अपने कालीन को पास खींच लाया, बोजन करने वाले बाकी लोग भी अपना बोजन ले नहीं था, देवेजीर ने उसके लिए बोजन नहीं मंगवाया था, नहीं उसने तरकाद को ब्रेट का वह टुकड़ा उठाने का इसारा किया था, चो प्लेट से फर्स पर गिर गया था, देवेजीर ने बकरे की टांका एक बड़ा हिस्सा काटने के बाद कहा, आज जो कहा कहानी मैं सुनाने जा रहा हूँ, वह मेरे शुरुवाती जीवन के बारे में है, इस कहानी में यह बताया गया है कि मैं उंटो का व्यापारी कैसे बना, क्या किसी को मालुम है कि मैं कभी सीरिया में गुलाम था, शुरोता आस्चर ऐसे बुदबुदाने लगे, जिसे सुनक देवेंजिर संतोस्ट हुआ, देवेंजिर ने बकरे की टांग को एक बार फिर कुतरते हुए कहा, युवा वस्ता में मैंने अपने पिता का व्यावसाय यानि काठी बनाना सीखा, मैं उनकी दुकान में उनके साथ काम करता था, और फिर मेरी शादी हो गई, मैं युवा थ परन्तु मुझ में जड़ा योगता नहीं थी, इसलिए मैं बहुत कम कमाबाता था, सिर्फ इतना कि मैं जैसे तैसे अपनी पत्नी का खर्च उठा पाता था, मैं बहुत सी अच्छी चीजों की लालसा करता था, परन्तु मेरे पास उन्हें खरीदने के लिए पैसे नहीं थ यूवा और अनुभवहीन होने के कारण मैं यह नहीं जानता था, कि जो व्यक्ति अपनी कमाई से ज़रा खर्च करता है, वह अनावशक भोग विलास के बीच बोता है, और आगे चल कर उसे मुश्किलों और अपमान की फसल काटना पड़ती है, चूंकि मैं यह नहीं जानत इसलिए मैंने अपने अर्मानों को पूरा किया, और पतनी तथा घर के लिए विलासिता की वस्तुएं उधारी पर खरीद ले, मैं जितना उधार चुका सकता था, उतना चुकाता रहा, कुछ समय तक तो सबकुछ ठीक चल रहा था, परंतु बाद में मैंने पाया, कि मैं अ अपना उधार वसूल करने के लिए मेरा पीछा करने लगे, और मेरी जिन्दगी दुखत बन गई, मैंने अपने मित्रों से उधार लिया, परंतु उनका करज भी नहीं चुका पाया, चीजें बद से बदतर होती गई, मैंने अपनी पतनी को माई के भेज़ दिया, और खु ही रहा, इसके बाद मैं डाकों के गिरों में शामिल हो गया, जो रेगिस्तान में निसस्तर कारवा की तलास में भटकते हैं, इस तरह के काम हमारे खांदान के नाम पर कलंग थे, परंतु मैं दुनिया को रंगीन पत्तर से देख रहा था, और मुझे यह एह एहसास ही नहीं को गिनिर ले गए और खर्च कर डाला, दूसरी बार हमारी किस्मत उतनी अच्छी नहीं रही, जैसे ही हमने सामान लूता, कुछ ससस्तर लोगों ने हम पर हमला कर दिया, यह भाले वाले उस कबिले के मुख्याने बेजे थे, जिसे कारवा सरक्षन के लिए पैसे देते थे, हमारे दो लीडर्स मारे गई, और बाकी सब लोगों को पकड़ कर दमिश्क ले जाया गया, जहां हमारे कपड़े उतार कर हमें गुलामों के रूप में बेस दिया गया, मुझे सीरिया के रेगिस्तानी कवीले के मुख्याने, चांदी के दो सिकों में खरीदा, मेरे बाल उ वो भी रोमान चक होगा, परंतु मैं तब दहल गया, जब मेरे मालिक ने मुझे अपनी चार पत्नियों के सामने पेस करके कहा, कि वे मुझे अपना किनर बना सकती है, दरसल तब जाकर मुझे अपने निराशा जनक स्थिती का एहसास हुआ, रेगिस्तान के ये लोग जंग से देखा, तो मैं दहसत में खड़ा रहा, मैं सोच रहा था, कि क्या मुझे उनसे दया की आशा करनी चाहिए, पहली पत्नी, सीरा, बाकी तीनों पत्नियों से बड़ी थी, मेरी तरफ देखते समय उसका चेहरा भावहीन था, मुझे उससे दया की कतई उमीद नहीं थी, मैं एक कमंडी सुन्दरी थी, जो मेरी तरफ इतनी उदासिंता से देख रही थी, जैसे जमीन पर रेंगने वाले किसी कीडे को देख रही हो, बाकी दोनों छोटी पत्निया हंस रही थी, जैसे यह कोई दिल्चस्प मजाक हो, सजा का इंतजार करते समय, मुझे ऐसा लगा, जै परंतु उंटों की देखवाल करने वाले गुलाम बहुत कम है, जो है, वे किसी काम के नहीं है, आज ही मैं अपने बिमार मां से मिलने जाना चाहती हूँ, परंतु ऐसा कोई गुलाम नहीं है, जिस पर मैं भरोसा कर सकूँ, कि वह मेरे उंट को ठीक से ले जाएगा, इस मेरे मालिक ने मुझसे पूछा, तुम उंटों के बारे में क्या जानते हो, अपने खुसी को छुपाने की कोशिस करते हुए मैंने जवाब दिया, मैं उन्हें बिठा सकता हूँ, उन्हें बिना थके लंबी यात्राओं पर ले जा सकता हूँ, अगर जरूरत हो, तो मैं उन की देखवाल के लिए रख सकती हो, इस तरह मुझे सीरा के हवाले कर दिया गया, उसी दिन मैं उसे उन्ट पर बैठा कर उसकी बिमार मां से मिलवाने ले गया, यात्रा लंबी थी और मुझे उसकी मदद के लिए उसे धन्यवाद देने का आउसर मिल गया, मैंने उसे यह भ पड़ गया और बाद में मैंने उसकी बातों पर काफी विचार किया, तुम खुद को सोतंतर व्यक्ति कैसे कह सकते हो, जब तुमारी कमजोरी ने तुमारा यह हाल कर दिया है, अगर किसी व्यक्ति में गुलाम की आत्मा है, तो चाहे वह जनम से कुछ भी हो, अंतते वह मानित नागरिक बन जाएगा, मैं एक साल से ज्यादा समय तक बाकी गुलामों के साथ रहा, परंतु मैं उनसे जुड नहीं पाया, एक दिन सीरा ने मुझ से पूछा, शाम को बाकी गुलाम आपस में मिलते हैं और एक दूसरे के साथ हांसी मजाग करते हैं, परंतु तुम अपने तंबू में अकेले क्यों बैठे रहते हूँ, इस पर मैंने जवाब दिया, मैंने आपकी कही बातों पर विचार किया है, मुझे नहीं लगता कि मुझ में गुलाम की आत्मा है, मैं उन में से एक नहीं बन सकता, इसलिए मैं अलग बैठता हूँ, उसने मुझे विश दरा भी प्रेम नहीं है, हर औरत की हसरत होती है कि वह मां बने, परन्तु मेरी यह हसरत अधूरी है, मैं बांज और निसंतान हूँ, इसलिए मुझे अलग बैठना पड़ता है, अगर मैं मर्द होती, तो इस तरह गुलामों जैसे जिन्दगी जीने के बजाए आत्मा त्या है, मुझे मर्द की आत्मा है या गुलाम की, उसने जवाब दिया, तुमने बेविलोन में जो करज लिये थे, क्या तुम उन्हें चुकाना चाते हो, हाँ, मैं चाता हूँ, मैं चाता तो हूँ, परन्तु मुझे ऐसा करने का कोई रास्ता नहीं दिख रहा, अगर तुम समय गुजर जाने दोगे, और उन्हें चुकाने की कोशिस नहीं करोगे, तो तुम में गुलाम की गहने तात्मा है, जो व्यक्ति खुद का सम्मान नहीं करता है, वह गुलाम ही होता है, और जो व्यक्ति अपने करज को नहीं चुकाता है, वह खुद का सम्मान नहीं कर सकता, प इसे साबित करके दिखाओ। कैसे? क्या हमारा महान समराट अपने दुष्मनों से हर संभव तरीके से और पूरी ताकत से नहीं लड़ता है? तुम्हारा कर्ज ही तुम्हारा दुष्मन है। उसी ने तुम्हें बेविलोन से खदेर दिया है। तुमने उससे लड़ना और देखो आज तुम्हारा यह हाल है कि तुम गुलाम हो। मैंने उसके निर्दई आरोपों के बारे में काफी सोचा। मैंने अपनी रक्षा में कई बातें सोची जिन से मैं सीरा के सामने यह साबित कर सुक हूँ कि मैं दिल से गुलाम नहीं था। बहराल मुझे ऐसा करने काफर नहीं मिल पाया। तीन दिन बाद सीरा की दासी मुझे अपने मालकिन के पास ले गई। सीरा ने कहा मेरी मां बहुत बिमार है मेरे पती के रेवड के दो सबसे अच्छे उंट को तयार करो। उन पर लंबी यात्रा के लिए पानी की मश्कें और खाने का सामान बांद ता क्योंकि सीरा की मा जहां रहती थी वहां पहुंचने में एक दिन से भी कम समय लगता था। दासी सब से पीछे वाले उंट पर सवार थी और मैं अपनी मालकिन के उंट को रास्ता दिखा रहा था। उनके मा के घर पहुंचते-पहुंचते काफी अंदेरा हो चुका तो अंदर भेजने के बाद मुझसे कहा देवजिर तुम्हे सौन्तर नागुरिक ची आत्मा है या गुलाम की मैंने जोर देकर कहा सौन्तर नागुरिक की अब तुम्हारे सामने यह साबित करने का अज़सर आ गया है इस वक्त तुम्हारे मालिक शराव के नसे में दुत है और उनके सिपासालार भी मदोश हैं इन उंटों को लेकर यहां से भाग जाओ इस थेले में तुम्हारे मालिक की पोशाक है जिस से तुम्हें वेस बदलने में मदद मिलेगी मैं कहूंगी कि जब मैं अपनी बिमार मां के पास थी तब तुम उन्ट चुरा कर भाग गए मैंने उससे कहा आप में महरानी की आत्मा है मेरी बहुत इच्छा होती है कि आप भी मेरे साथ चलें ताकि मैं आपको खुशी परदान कर सकूँ उसने जवाब दिया खुशी उस भागने वाली पत्नी को नहीं मिलती जो दूर देसों में अंजान लोगों के बीच इसकी तलास करती है अब तुम अपने रास्ते जाओ रेगिस्तान के देवता तुम्हारी रक्षा करें क्योंकि तुम्हारी मंजिल दूर है और रास्ते में तुम्हें खाने पीने को कुछ नहीं मिलेगा भागने के लिए मुझे ज़्यादा परोटसाइट करने की जरूरत नहीं थी मैंने उसे दिल से धन्यवाद दिया और रात के अंधेरे में दूर चल दिया मुझे उस अजीब स्थान का कोई यान नहीं था और बलकी एक हलका सा आभास था कि बेविलोन किस दिशा में है बहराल मैं बहादुरी से पहाडियों की दिशा में रेगिस्तान के पार चल दिया मैं एक उट पर सवार हुआ और दूसरे को अपने पीछे पीछे चलने का इसारा किया मैंने पूरी रात यात्रा की और अगले पूरे दिन भी मैं जानता था कि मालिक का सामान चुरा कर भागने वाले गुलामों को बहुत सक्त सजाद दी जाती है उस शाम को मैं एक उजार सी जगे पर पहुंचा रेगिस्तान की तरह ही यहां भी कोई नहीं रहता था नुकिली चटानों ने मेरे वफादार उंटों के पैर जखमी कर दिये थे वे बहुत धीमे धीमे और कराहते हुए चल रहे थे मुझे रास्ते में इनसान तो क्या जानवर तक नहीं मिला मैं अच्छी तरह समझ सकता था कि इस उजार जगे पर कोई क्यों नहीं रहता था उसके बाद की यात्रा इतनी भीशन थी कि बहुत कम लोग उसे करने के बाद जिन्दा बचे होंगे हर दिन हम धीरे धीरे चलते रहे हमारे पास जितना भोजन और पानी था वह सब खत्म हो गया सूरज की गर्मी निर्मम्ता से हमें जुलसा रही थी नोए दिन श्याम को मैं अपने उंट से फिसल कर गिर पड़ा मैं जानता था कि मैं इतना कमजोर था कि दुबारा उंट पर नहीं चट पाऊंगा और इसी उजार जगे पर मर जाऊंगा मैं जमीन पर ही पसर गया और सो गया मेरी आँख जब खुली तब सूरज की पहली किरन ही निकली थी मैंने उटकर अपने चारों तरफ देखा सूबे की हवा में ठंड़क थी पास में ही मेरे उंट लेटे थे जो बहुत उदास दिख रहे थे मेरे आसपास बरबादी का आलम था जहां चक्टाने, रेत और कांटेदार चीजें थी वहां पर पानी का नामों निशान नहीं था इसके अलावा वहां पर इंसान या उंट के खाने के लिए भी कुछ नहीं था क्या यह हो सकता है कि इस विराने में ही मैं इस दुनिया से चला जाओंगा उस समय मेरा दिमाग जितनी स्पष्टता से सोच रहा था उतनी स्पष्टता से इसने पहले कभी नहीं सोचा था अब मेरा शरीर बहुत कम महत्वपोन लग रहा था मेरे होंट सूक रहे थे और उनसे खून निकल रहा था मेरी जीव सूकी और सूजी थी मेरा पेट खाली था परंतु पिछले दिनो इन सबसे मुझे जितना भीशन धर्द हो रहा था अब वह गाईब हो चुका था मैंने एक बार फिर खुझ से यह सवाल पूछा मुझे में सोतंतर नागरी की आत्मा है या गुलाम की फिर स्पष्टता के साथ मुझे एहसास हुआ कि अगर मुझे में गुलाम की आत्मा होती तो मैंने हार मान ली होती रेगिस्तान में ही पसर कर मर गया होता जो एक बगोडे गुलाम का अंत होता परंतु अगर मुझे में सोतंतर नागरी की आत्मा है तो फिर निश्चित रूप से मैं बेविलोन तक पहुंचने की कोशिस करूँगा अपने पर भरोसा करने वाले लोगों का करज चुकाने की कोशिस करूँगा अपनी प्रेम पूर्ण पत्नी को खुसी दूँगा और अपने माता पिता को शान्ती तथा संतुष्टी परदान करूँगा सीरा ने कहा था तुम्हारा करज ही तुम्हारा दुश्मन है उसे ने तुम्हें बेविलोन से ख़देर दिया है हाँ यह सही था मर्द की तरह उसका मुकावला क्यों नहीं किया मैंने अपने पत्नी को माई के क्यों भेज दिया फिर एक अजीब चीज हुई पूरी दुनिया अलग नजर आने लगी एसा लग रहा था जैसे पहले मैं दुनिया को किसी रंगीन पत्थर के माद्यम से देख रहा था जो अब अचानक हट गया था आखिरकार मुझे सचे जीवन मुले नजर आने लगे मैं और रेगिस्तान में मर जाओं कभी नहीं यह मेरे मन में एक नया सपना जाग चुका था अब मैं जानता था कि मुझे कौन से काम करने ही थे सबसे पहले तो मैं बेविलोन जाओंगा और करज देने वाले लोगों से मिलूँगा मैं उन्हें बताऊंगा कि बरसों तक भटकने और दुर्भाग्य का सिकार होने के बाद मैं उनका करज उतारने के लिए आया हूँ जितनी जल्दी देवता इजाज़त देंगे मैं उनका करज उतार दूँगा फिर मुझे अपनी पत्नी को खुशी देना चाहिए और एक एसा नागरिक बनना चाहिए ताकि मेरे माता पिता मुझे पर गरव कर सके मेरे करज मेरे दुश्मन थे परन्तु जिन लोगों से मैंने करज लिया था वे मेरे मित्र थे आखिर उन्होंने मुझे पर विश्वास किया था मैं लड़ खड़ाते हुए अपने पैरों पर खड़ा हुआ भूख से क्या फर्क पड़ता था प्यास से क्या फर्क पड़ता था वे तो बेविलोन की रहा पर होने वाली घटनाई भर थी मेरे भीतर एक स्वतंतर व्यत्ती की आत्मा हिलोरे मारने लगी जो अपने शत्रों को जीतने और अपने मित्रों को उरुषकार देने के लिए जल्दी से बेविलोन पहुँचना चाती थी मैं महान संकल्ब से रोमान चित हो गया मेरी भर्राई आवाज में अब एक नई खनका चुकी थी जिसे सुनकर मेरे उंटों की ठकी आँखों में भी चमका गई बहुत कोशिशों के बाद वे उटकर खड़े हुए करहते हुए लगन के साथ पे उत्तर दिसा में बढ़ते गई मेरी अंतर आत्मा की आवाज यह कहे रही थी कि इस दिसा में हमें बेविलोन मिल जाएगा जल्द ही हम उपचाओ इलाकों में पहुँच गई जहां हमें पानी गहास और फल मिले हमें बेविलोन का रास्ता मिल गया तब जाकर मुझे यह एह एहसास हुआ कि स्वतंतर विक्ति की आत्मा जिन्दिगी को ऐसी समश्याओं की इस रंकला के रूप में देखती है जिने सुलजाया जाना है और फिर वह उन्हें सुलजा देता है जबकि गुलाम की आत्मा रोती है मैं क्या कर सकता हूँ मैं तो गुलाम हूँ तरकाद तुम अपने बारे में कुछ कहो क्या तुम्हारे पेट की भूखने तुम्हारे दिमाग को बहुत स्पष्ट कर दिया है क्या तुम उस राहा पर चलने के लिए तयार हो जो तुमें दोबारा आत्म सम्मान दिला सके क्या तुम दुनिया को इसके सच्चे रंग से देख सकते हो क्या तुम में अपने कर्द चुकाने की इच्छा है चाहे वे कितने ही ज़्यादा क्यों ने हो क्या तुम दुबारा बेविलोन के सम्मानित नागरिक बनना चाहते हो तरकाद की आँखों में नमी आ गई वहे अपने कुटनों पर उत्सा से उठा आपने मुझे जिन्दगी जीने का एक नया नजरिया दिया है मुझे यह लगने लगा है कि मेरे भीतर सोतंदर वेक्ति की आत्मा हिलोरे मार रही है परंतु देवेजीर यह तो बताओ कि वापस लोटने के बाद तुम्हारा क्या हाल हुआ एक दिल्चस्पी लेने वाले से रोता ने पूछा देवेजीर ने जवाब दिया जहां संकल्प होता है वहां रहा निकलाती है मुझ मैं संकल्प था इसलिए मैं रहा कोजने निकल पड़ा सब से पहले तो मैं हर करज देने वाले से मिला मैंने सब से यही आग्रा किया कि वे तब तक और धहरे रखें जब तक कि मैं उनका करज उतारने लाईक कमाने लूँ उन में से ज्यादातर मुझे देखकर खुश हुए हलांकि कुछ ने मुझे खरी कोटी सुनाई परंतु बाकियों ने मेरी मदद करने का वचन दिया उन में से एक ने तो मेरी वहे मदद की जिसकी मुझे सक्त जरूरत थी वहे मैथन नामक साहुकार था जब उसे यह पता चला कि मैं सीरिया में उन्टों की देखवाल करता था तो उसने मुझे उन्टों के व्यापारी नेवाटूर के पास भेश दिया नेवाटूर को हमारे समराट ने एक महान अभियान के लिए अच्छे उन्टों के बहुत से रेवड करिदने का ठेका दिया था उसके यहां मैंने अपने उन्टों के ग्यान का बहुत अच्छा उप्योग किया दीरे दीरे मैंने अपने उपर चड़े तामे और चांदी के एक-एक सिक्के का करज उतार दिया अब मैं एक बार फिल अपना सिर उठा कर जी सकता था और यह अनुभव कर सकता था कि मैं भी एक सम्मानित इनसान हूँ एक बार फिल देवे जीर अपने भोजन की और मुड़ा उसने जोर से चिला कर कहा ताकि उसकी आवाद रसोई तक सुनाई दे कासकोर तुम बहुत डिले हो खाना ठंडा हो गया है मेरे लिए गर्मा गरम मास लेकर आओ मेरे मित्र के बेटे तरकाद के लिए भी एक बड़ा टुकड़ा लेकर आना क्योंकि वह भूका है और मेरे साथ खाना खाएगा इस तरह प्राचिन बेविलोन के उंटों के व्यापारी देवेजीर की कहानी सूख खत्म हुई उसे अपनी अंतरात्मा की आवाज उस समय सुनाई दी जब उसे एक महान सचाई का एहसास हुआ एक एसी सचाई का जिसे उस से पहले के सभी समझदार लोग जानते थे और उसका इस्तेमाल करते थे इसने हर यूग के लोगों को मुश्किलों से पार निकाला है और सफलता की रहा दिखाई है जो बुद्धिमान लोग इसकी जादूई शक्ती को समझते हैं उन्हें यह भविश्य में सफलता दिलाती रहेगी इसका प्रियोग आगे बताई गई शब्दों को सुनने वाला हर व्यक्ति कर सकता है जहां संकल्ग होता है वहां राह निकल आती है धन्यवाद हिंदियोडियोबुक डोट कॉम अध्याए 9 बेविलाज के मरदा पत्र सेंट स्वीदिव स्कॉलेज 21 अक्टूवर 1934 हिंदियोडियोबुक डोट कॉम प्रियेप प्रोफेसर दोहस्त बेविलाज के आउशेसों में हाल ही में हुई खुदाई में मिले जो पांस मरदा पत्र आपने भेजे हैं वे आपके पत्र के साथ ही प्राप्त हुए मैं उन्हें देखकर मंत्र मुग्द रह गया मैंने उनकी पांडूलिपी का बेविलोन क सबसे अमीर आदमी नामक अपनी बहसा में अनुवाद करने में कई घंटे बिताए मुझे आपके पत्र का तत्काल जवाब दे देना चाहिए था परंतु मैंने जान बूज कर देरी की क्योंकि मैं चाहता था कि अनुवाद का काम पूरा करने के बाद ही आपको पत्र लिख काओ कर दिया था इन मरदा पत्रों की कहानी से आप भी उतने ही हैरान रह जाएंगे जितना कि हम लोग प्रयोग साला में हुए थे अतीत की इस दूमिल चाया से हम रोमांस और रोमांस की उमीद करते हैं जैसे अरेबियन नाइट्स परंतु इसमें देवेजित नामक अमीर अदमी अपनी कर्ज की समश्या के बारे में बताता है इन मरदा पत्रों को पढ़कर हमें यह एह एहसास होता है कि हमारी दुनिया की परिस्थितियां पांच अजार साल में उतनी ज़्यादा नहीं बदली है जितना हम सोचते हैं यह आजीब है परंतों इन पुराने मरदा पत्रों के कारण मैं पसो पेस में पढ़ गया हूँ, कालेज का प्रोफेसर होने के नाते मुझे ग्यानी माना जाता है, जिससे अधिकांस विशों पर ठीक ठाक ग्यान होता है, बहराल इन मरदा पत्रों में बेविलोन के खंड हरों में दफन, एक आदमी करजवान युवाउ को एक रास्ता सुजाता है, जैसा मैंने पहले कभी नहीं सुना, मैं कहता हूँ कि यह बहुत जवरदस्त है, मेरी दिल से भी यह साबित करने में है, कि प्राचिन बेविलोन का ग्यान उतनी ही अच्छी तरह आज भी काम कर सकता है, मिसिस भुजबेटी और मैं इस योजना पर काम करने की योजना बना रहे हैं, ताकि हमारी आर्थिक प्रिस्टियों में सुधार हो सके, आपके सफल अभियान पर मैं आपको सुब काम नहीं देता हूँ, मैं आपकी और मदद करने के किसी और आउसर का उत्सुपता से इंतजार करता रहूंगा, आपका अल्फरेड की जिंदगी बिताने के बाद मैं हाल ही में अपने शहर लोटा हूँ, मैंने संकल्प लिया है कि मैं अपने सारे कर्ज चुका दूँगा और बेविलोन के अपने पैतरक शहर में संपन बन कर दिखाऊंगा, मैं म्रदा पत्रों पर अपनी प्रिस्चितियों का स्थाई रिक मैं एक निश्चित योजना पर चलने का संकल्प कर चुका हूँ, उसका कहना है कि यह योजना किसी भी व्यक्ति को कर्ज से मुक्ति दिला सकती है और उसे संपन तता समानित बना सकती है, इस योजना के तीन उदेशे है, जिने मैं चाहता हूँ और जिनकी मैं आशा करता पहला यह योजना मेरी भावी समर्दी सुनिश्चित करती है, इसलिए मैं अपनी आमदनी का दस्वा हिस्सा अपने लिए अलग रख दूँगा, क्योंकि मैथन ने समझदारी पूर्वक यह कहा था, जो व्यक्ति अपने पर्स में सोना और चांदी रखता है, जिसे खर्च करने की उसे जरूरत नहीं है, वह अपने परिवार के प्रती, प्रेमपुन और समराट के प्रती वफादार होता है, जिस व्यक्ति के पर्स में तांबे के कुछ सिक्के ही होते हैं, वह अपने परिवार और समराट के प्रती उदासीन होता है, परंतु जिस व्यक्ति के पर् हल होना चाहता है उसके पर्स में धन खनकना चाहिए ताकि उसके हरदे में अपने परिवार के प्रती प्रेम और अपने समराट के प्रती वफादारी हो। दूसरी बात यह योजना सुनिश्चित करती है कि मैं अपनी अच्छी पत्नी के खर्च पूरे करूँगा और उसके लिए वस्तर खरीदूँगा क्योंकि वह वफादारी के साथ अपने पिता के घर से मेरे पास लोटी है। मैथन ने कहा है कि वफादार पत्नी की अच्छी देखवाल करने से मनुष्य के मन में आतम सम्मान पैदा होता है। उनके उदेश्यों में शक्ति आती है और उनके संकल्प में व्रदी होती है। इसलिए मैं अपनी सतर प्रतिशत आमदनी का इस्तेमाल घर, कपड़े और भोजन पर करूँगा। इसके अलावा मैं इसी आमदनी में अपना सामान्य खर्च चलाऊंगा ताकि हमारी जिंदगी में खुश्यों की कमीने रहे। परंतु मैथन ने इस बारे में सावधनी बर मुझे सतर परतिसत आमदनी में ही गुजारा करना चाहिए और कभी इस से ज़्यादा का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए ने ही मुझे कोई ऐसी चीज़ खरिदनी चाहिए जिसका बुगतान मैं अपनी आमदनी के इस हिस्से से ने कर सकूँूँ। दूसरा मरदापत्र तीसरी योजना इस योजना में यह बताया गया है कि अपनी आमदनी में से मैं अपना कर्ज कैसे चुका हूँ। इस तरह समय के साथ मेरा सारा कर्ज उतर जाएगा। मैं यहां पर हर उस वेक्टी का नाम लिख रहा हूँ। जिसका मैं कर्जदार हूँ। साथ ही मैं यह भी लिख रहा हूँ कि मैंने किस वेक्टी से कितना कर्ज लिया है। फेहरू, मुनकर, चांदी के 2 सिके, तामबे के 6 सिके, सिंजार, फरनिचर बनाने वाला, चांदी का 1 सिका, एहमर, मेरा दोस्त, चांदी के 3 सिके, तामबे का 1 सिका, जेंकार, मेरा मित्र, चांदी के 4 सिके, तामबे के 7 सिके, असकामेर, मेरा मित्र, चांदी का 1 सिका, तामब चांदी के 6 सिके, तांबे के 2 सिके, डायर बेकर, मेरे पिता के मित्र, चांदी के 4 सिके, तांबे के 1 सिका, अलकाहद, मकान मालिक, चांदी के 14 सिके, मैथन, सहुकार, चांदी के 9 सिके, बीरे जिक, किसान, चांदी के 1 सिका, तांबे के 7 सिके, यहां से मरदा पत्र शती प्रस मुझे कुल मिलाकर चांदी के 119 सिक्के और तांबे के 144 सिक्के चुकाना है चुकि मुझ पर इतना भारी कर्द चड़ा था और उसे चुकाने का मुझे कोई रास्ता नहीं सूज रहा था इसलिए मुर्क तावश मैंने अपनी पतने को माई के भेज दिया और अपने पैतरक शहर को छोड़कर आसान दोलत की तलास में परदेश चला गया बहराल वहां पर मैं संकट में फस गया और गुलाम बन गया अब जब मैतन ने मुझे दिखा दिया है कि अपनी कम आमदनी के बावचूद मैं अपना कर्ज कैसे चुका सकता हूँ तो मुझे यह एह एहसास होत है कि अपनी फिजूल खर्ची के परिणामों से भागना मेरी बहुत बड़ी मुर्खता थी इसलिए मैं उन लोगों के पास गया जिन से मैंने कर्ज लिया था मैंने उन्हें बताया कि मेरे पास कोई संपती या जायदात नहीं है जिससे मैं उनका कर्ज चुका सकूँ मैंने उनसे कहा कि मेरे पास सिर्फ कमाने की क्षमता है और मैं अपनी आमधनी का 20% हिस्सा कर्ज चुकाने में लगाँगा मैं पूरी इमानदारी और बराबरी से अपने कर्ज चुकाँगा मैं कर्ज चुकाने के लिए 20% से ज़्यादा आमधनी का इस्तेमाल नहीं कर सकता हूँ इसलिए अगर वे धैरिया रखें, तो समय के साथ मैं पूरा करज चुका दूँगा। एहमर को मैं अपना सबसे अच्छा मितर समझता था, परंतु उसने मुझे भला बुरा कहा और मेरा अपमान किया। बिरेजिक नामक किसान ने मुझे से अनुरोध किया कि मैं सबसे पहले उसका करज चुकाऊंगा क्योंकि उसे पैसे की बहुत ज़्यादा जरूरत है। युजना सुनकर मकान मालिक अलका हद बहुत खुसा हो गया और उसने साप कह दिया कि अगर मैंने जल्दी से उसका करज नहीं उतारा तो परिनाम बहुत बुरा होगा। बाकी सबने खुसी खुसी मेरे परस्ताओं को मान लिया। इसलिए अब मैं इस युजना पर अमल करने के लिए पहले से ज़ारा संकलववान हूँ। अब मुझे विश्वास हो चुका है कि करज चुकाने से बचने के बज़ाए उन्हें चुकाना कहीं ज़्यादा आसान है हालां कि मैं अपने कुछ करज दाताओं की आवशकताओं और मांगो को पूरा नहीं कर पाऊंगा परंतु मैं उन सब के साथ निस्पक्स्ता के साथ व्यवहार करूंगा। प्रफेरों वाले उन्ट खरी दे जिसके एवज में मुझे चांदी के 19 सिकों की आमदनी हुई इस आमदनी को मैंने योजना के अनुसार बाढ़ दिया इसका 10% मैंने अपने लिए अलग रख लिया इसका 70% मैंने जीवन यापन के लिए अलग रख लिया और इसका 20% मैंने अपने कर्ज दाताओं में पराबरी से बाढ़ दिया मैं जब एह मर के घर गया तो वह नहीं मिला परंतु मैं वह रासी उसकी पत्नी को दे आया बीरे जीक तो इतना खुश हुआ कि उसने मेरा हाथ सूम लिया सिर्व बुड़ा अलका हद ही बड़ बड़ाया और बोला कि म मुझे अपना कर्ज ज़्यादा जल्दे चुकाना चाहिए इस पर मैंने जवाब दिया कि अगर मैं ठीक से कमाऊंगा और चिंता नहीं करूंगा तब ही मैं ज़्यादा तेजी से कर्ज चुका पाऊंगा बाकी सबने मुझे धन्यवाद दिया और मेरे प्रयासों की सराहना की इस तरह एक महिने में मैंने चांदी के चार सिकों का करज उतार दिया इसके अलावा मैं चांदी के दो सिकों का स्वामी भी बन गया हूँ जिन पर किसी व्यक्ती का कोई हक नहीं है मैं खुश हूं और मैं बहुत लंबे समयबाद खुश हुआ हूँ एक बार फिर पूरन करी मेहनत के बावजूद इस महीने मुझे ज़्यादा सफलता नहीं मिले। मैं बहुत कम उट करीद पाया। मैं चांदी के सिर्फ 11 सिक्के ही कमा पाया। बहराल मेरी अच्छी पतनी और मैं योजना के अनुरूप चले हमने एक भी नया वस्तर नहीं खरीदा और सिर्फ सबजियां खाकर उजारा किया। एक बार फिर मैंने अपनी आमदनी का 10% खुद के लिए लग रख लिया और 70% से अपना खर्च चलाया। मैं हैरान रह गया जब एहमर ने कर चुकाने के लिए मेरी तारिफ की। हालांकि जो रकम मैं चुका रहा था वह छोटी थी। बिरेजिक ने भी ऐसा ही किया। अलका हद आग बुबुला हो गया। परन्तु जब मैंने उससे कहा कि अगर वह इस रकम को नहीं लेना चाहता तो वापिस कर दे तो वह ठंडा पड़ गया। पहले की तरह बाकी सभी लोग संतोष्टू हुए। एक बार फिर पूर्णिमा आ गई और मैं खुश हूँ। इस बार मुझे उंटों का बहुत अच्छारे ओड मिल गया और मैंने कई बहतरीन उंट खरीद लिये जिस हमने गोस्त और मुर्गा खागर जस्न बनाया। हमने चांडी के आठ सिकों से ज्यादा का करज उतार दिया। अलका हद तक ने कोई उल्टी बात नहीं की। वह योजना महान है जो हमें करज से बाहर निकालती है और बचत कराती है। तीन महीने बाद मैं एक बार फिर लिक रहा हूं। हर बार मैंने अपनी आमदनी का 10% हिसा अलग बचा कर रखा। मैंने और मेरी अच्छी पतनी ने हर बार 70% आमदनी में अपना खर्च चलाया। हालंकि कई बार एसा करने में काफी मुश्किलें आई। हर बार मैंने अपनी 20% आमदनी से अपने करज दाताओं का करज चुकाया मेरे पर्स में अब चांदी के 21 सिके हैं जो सिर्फ मेरे हैं इस से मेरा सिर तन जाता है और मैं अपने दोस्तों के बीज गरों के साथ उट बैठ सकता हूँ मेरी पतनी गर को बहुत अच्छी तरह से संभालती है और अच्छे कपड़े पहनती है हम साथ साथ रहकर खुश है यह योजना अनमोल है इसने एक पूरू गुलाम को सम्मानित व्यक्ति में बदल दिया पांसवा मरदा पत्र एक बार फिर पुर्णिमा है मैं जानता हूँ कि मैंने बहुत समय से कुछ नहीं लिखा है दरसल बाहरे महीने गुजर चुके है बहरहाल आज मैं अपना रिकोर्ड लिखने में नहीं चुकूँगा क्योंकि आज मैंने अपना आखरी कर्द चुका दिया है आज के दिन मैंने और मेरी पत्नी ने जस्ट मनाया क्योंकि हमारा संकल पूरा हो गया है जब मैं अपने कर्द दाताओं से आखरी बार मिला तो एसी कई बातें हुई जिने मैं हमेशा याद रखूँगा एहमर ने अपने कठोर शब्दों के लिए मुझसे माफे मांगी और कहा कि वह चाहेगा कि हमारी दोस्ती हमेशा काइम रहे बूरा अलका हद भी आखिर इतना बुरा नहीं था क्योंकि उसने कहा तुम कभी नर्म मिट्टी की तरह नाजुक थे जिसे कोई भी चोकर दबा सकता था और मन्चाहे आकार में ढाल सकता था परन्तु अब तुम कांसे के टुकडे की तरह हो जो किसी का भी मुकावला कर सकता है अगर तुमें कभी चांदी या सोने की जुरूरत पड़े तो बे हिचक मेरे पास चले आना बाकी लोगों ने भी मुझसे सम्मान पूरवक बात की मेरी अच्छी पत्नी ने मुझे इतने गरव से देखा कि किसी भी आदमी में आतम विश्वास आ जाएगा बहराल मुझे सफलता अपनी योजना के बदूलत मिली इस योजना ने ही मुझे इस काबिल बनाया कि मैं अपना सारा कर्द चुका दूँ और मेरे पर्स में और मेरे पर्स में सोना चांदी जमा होता रहे मैं सफलता चाहने वाले हर आदमी को यह सला दूँगा कि वह इस योजना पर चले जब इसकी बदोलग एक पूरो गुलाम अपने कर्द चुका सकता है और अपने पर्स में सोना इखटा कर सकता है तो इस पर अमल करके कोई भी व्यक्ति एसाग कर सकता है मैं अब भी इस योजना पर चल रहा हूँ क्योंकि मुझे विश्वास है कि अगर मैं इस पर अमल करता रहूँगा तो मैं जल्दी ही अमीर बन जाऊँगा सेंट विंसिन सेंट स्विधिन कॉलेज साथ नवंबर 1936 प्री एप प्रोफेसर अगर बेविलोन के आवशेसों की कुदाई करते समय आपको वहां के उंटों के वियापारी देवेजित का भूत मिले तो मुझबर एक महरवानी करें उसे बता दें कि उसने मरदा पत्रों पर बहुत समय पहले जो लिखा था उसके लिए इंगलेंड के दो प्रोफेसर आजीवन उसके आभारी रहेंगे आपको शायद याद होगा एक साल पहले मैंने लिखा था कि मिस्स रूबेरी और मैं करज से बाहर निकलने की इस योजना की आवाज भी सुनना चाते हैं शायद आपने अनुमान लगा लिया होगा कि हमारी आर्थिक स्टितिक खराब थी हालांकि हम इसे अपने दोस्तों से चुपाने की कोशिस कर रहे थे हम कई सालों से अपमान भरा जिवन जी रहे थे क्योंकि हमारे सिर पर उराने करजों का पहार था और नए करद चरते जा रहे थे हम दहशत में थे कि कहीं व्यापारी लोग कोई फसाद ना खड़ा कर दे जिसकी वज़े से मुझे कोलेट से निकाल दिया जाए ऐसा नहीं है कि हम करद चुकाने की कोशिस नहीं कर रहे थे अपनी आमदनी में से हम जितना भी बचा सकते थे उतना बचाने की कोशिस कर रहे थे परंतु आमदनी में अपना खर्च चलाना भी मुश्किल पड़ रहा था इसके अलावा हमें मजबूरन उन जग़ों से सामान खरीदना पड़ता था जहां हमें उधार मिल सके भले ही वहां हमें महेंगे दामों पर सोदा मिलता था इस से एक दुस्चकर शुरू हो गया जिस से चीजें बहतर बनने की बजाएं बदतर बनती चली गई हमारी स्थिती निराशा जनक होती जा रही थी हम कम किराई वाले मकानों में नहीं जा सकते थे क्योंकि हम पर मकान मालिका कर्द चड़ा हुआ था एसा लगता था कि हम स्थिती को सुधारने के लिए कुछ नहीं कर सकते थे फिर अचानक बेविलोन के उंटों के व्यापारी ने हमें एक एसी योजना सुझाई जिस पर आमल करके हम अपनी मनचाही चीज हासिल कर सकते थे उसने हमें अपनी योजना पर अमल करने की सुची बनाई और मैंने वह सुची अपने सभी करजदारों को दिखाई मैंने उन्हें यह स्पष्ट बता दिया कि वर्तमान स्थिते में मैं उनका करज ततकाल नहीं चुका सकता हूँ आंकडों को देखकर वे यह बात खुद ही समझ सकते थे फिर मैंने उन्हें बताया कि पूरा करज चुकाने का एकलोता रास्ता यही था कि मैं हर महीने अपनी 20% आमदनी सभी करजदाताओं में बराबरी से बांट दूँ इस तरह से मैं लगबग दो साल में सारे करज उतार दूँगा इस दोरान हम अपना सारा सामान नकद खरी देंगे जिससे उन्हें अतिरिक तलाब होगा करजदाता सचमुच बहुत सजन थे हमें सबजी देने वाला बुड़ा आदमी समझदार था उसने एक ऐसी बात कही जिसके दोरा मुझे दूसरों को समझाने में आसानी हुई उसने कहा अगर आगे से सारा सामान नगद खरी देंगे और अपने करज का कुछ हिसा भी चुकाएंगे तो यह उससे बहतर रहेगा जो आपने आज तक किया है आपने तीस साल से मुझे एक पैसा भी नहीं दिया है अंत में मैंने उन सबसे यह अनुबंद करवा लिया कि जब तक मैं नियमित रूप से अपनी बीस परतिसात आमदनी से उनके करज चुकाता रहूँगा तब तक वे मुझे किसी परकार से तंग नहीं करेंगे फिर हमने सब्तर परतिसात आमदनी में गुजारा करने की योजना बनाई हम अपनी दस परतिसात आमदनी बचाने के लिए संकल्बवान थे चांदी और संबवते सोने के सिक्के बचाने का विचार बहुता कर सकता खुद को बदलने में हमें रोमांच का अनुवव हुआ अपनी सब्तर परतिसात आमदनी में आराम से खर चलाने के तरीके खोजने में हमें बहुत मजाया हमने यह काम मकान के किराय से शुरू किया और हम मकान का किराया कम करवाने में काम्याब हो गए और हमें अच्छा सामान कम किमत पर मिलना शुरू हो गया यह इतनी लंबी कहानी है कि एक पत्र में पूरी नहीं हो सकती संक्षेप में इसमें हमें जारा कठिनाई नहीं हुई और हमने खुशी खुशी यह काम कर दिया अपनी आर्थिक समश्याओं को इस तरह सुलजाने से हमें बहुत रहात मिली और अब हम पुराने करज के कारण अतंकित नहीं थे बहराल मैं आपको उस 10.30 के बारे में बताना नहीं भूलूँगा जिससे हमने खनकाने के लिए अलग रखा था हमने कुछ समय तक तो अपनी जमा पुंजी को देखने का आनंद लिया करपिया यह सुनकर हंसने ने लगे देखिए यही असली बात है असली आनंद इसी में है कि आप धन बचाना शुरू कर दें जिसे आप खर्च नहीं करना चाहते धन खर्च करने के बज़ाए उसे इकठा करने में ज्यादा आनंद मिलता है जब हमने मन भर्व कर धन खर्काने का आनंद ले लिया तो हमने इसका एक ज्यारा लावकारी प्रियोग खोज लिया हमने एक एसी जगे पर इसका निवेश कर दिया जहां हमें हर मईने 10% ब्याज मिलने लगा यह हमारे परिवर्तन का सबसे संतोस जनक हिस्सा साबित हो रहा था अपनी आमदनी में से हम सबसे पहले इसी 10% हिस्से का बुगदान करते है हमें यह जानकर सुरक्षा का बहुती संतोस जनक हिसास होता है कि हमारा निवेश नियमित रूप से बढ़ रहा है हमारे रेटाइरमेंट तक हमारे बचत खाते में काफी धनराशी कठी हो जाएगी यह धनराशी इतनी जदा होगी कि इस से बात के हमारे कर्चे पूरे होते रहेंगे मजे की बात यह है कि यह सब मेरे पुरानी आमदनी में ही संबव हुआ हलांकि इस बात पर यकीन करना मुश्किल है परन्तु बिल्कुल सच है हम दीरे दीरे अपने सारे करज चुका रहे है इसके अलावा हमारा निवेश बढ़ रहा है और हमारी आर्थिक स्थिती पहले से बहतर है कौन विश्वास कर सकता है कि बिना किसी वज़े से परेडामों में इतना अंतर आ सकता है अगले साल के अंतर तक हमारे सारे करजे उतर जाएंगे तब हम ज़्यादा धन्राशी का निवेश करने के स्थिती में होंगे इसके अलावा हमारे पास इतना धन होगा कि हम बाहर गोमने फिरने चा सकते हैं बहरहाल हमने संकल्प कर लिया है कि हम किसी विस्तिते में अपने जीवन यापन के खर्च को अपने 70% आमदनी से ज़्यादा नहीं होने देंगे अब आप समझ सकते हैं कि हम बेविलोन के उस आदमी को व्यक्तिगत रूप से धन्यवाद क्यों तेना चाहते हैं जिसकी योजना ने हमें धर्ती पर नार्किय जीवन से बचाया है उसके पास ग्यान था क्योंकि वह इन परिस्थितियों से गुजर चुका था वह चाहता था कि उसके कटू अनुभवों से दूसरों को लाप मिले इसलिए उसको अपना संदेश लिखने में इतने गंटों की मेहनत करनी पड़ी अपनी ही तरह कष्ट उठाने वाले लोगों के लिए उसके पास एक सचा संदेश था यह संदेश इतना महत्वपून था कि पांच अजार साल बाद यह बेविलोन के अवसेसों से बाहर निकला और आज भी यह उतना ही सचा तथा प्रभावी है जितना यह प्राचिन बेविलोन में था आपका अलफ्रेड एज शुरूब बेरी पुराता तो विभाग धन्यवाद हिंदियोडियोगुक डोट कोम अध्याए 10 बेविलोन का सबसे खुश किश्मत आदमी हिंदियोडियोगुक डोट कोम बेविलोन का समरद व्यापारी शारू नादा अपने कारवा में सबसे आगे चल रहा था उसे अच्छे वस्तर पसंद थे इसलिए वह बेतरिन वस्तर पहनता था उसे अच्छे जानवर पसंद थे और वह बहुत तेज भागने वाले अर्बी गोड़े बर सवारी करता था उसे देखकर कोई उसके बुढ़ापे का अंदाजा नहीं लगा सकता था निस्जित रूप से लोगों को यह शक नहीं हुआ होता कि अंदर से वह परेशान है दमिस्क से वापिस लोटने की यात्रा लंबी है और इसमें रेगिस्तानों की कई मुश्किलों का सामना करना पड़ता है बहराल शारू नादा को खास मुश्किलों का सामना नहीं करना पड़ा खुंखार अरब जन जातियां कारवाओं को लोटने की फिराक में रहती है परन्तु उसे इस बात का कोई डर नहीं था क्योंकि उसके पास घुर सवार रक्षकों का समूँ था जो कारवाओं की रक्षा करने के लिए प्रयाप्त था शारू नादा के साथ एक युवक चल रहा था जीसे वह दमिश्क से ला रहा था उसी की वज़े से शारू नादा परेशान था उस युवक का नाम हादान गुला था जो उसके पुराने पार्टनर अरद गुला का पोता था वह गुला का इतना करतग्य था कि उसके करज को कभी नहीं उतार सकता था वह अरद गुला के पोते के लिए कुछ करना चाता था परन्तु उसने इस बारे में जितना सोचा यह काम उसे उतना ही मुश्किल लगा सबसे बड़ी मुश्किल वह युवक स्वें था इस युवक ने हाथों में अंगूठियां और कान में चल्ले पहन रखे थे यह देखकर शारू नादा ने सोचा वह सोचता है कि आभुसन मर्दों के लिए होते हैं परन्तु उसके पास अपने दादा का संकल वान चेहरा भी है उसके दादा ने इस तरह के भड़की ले वस्तर कभी नहीं पहने पहराल मैं चाहता था कि वह मेरे साथ आए क्योंकि मुझे आशा थी कि वह कोई ढंग का काम शुरू करे और अपने पिता से दूर रहे जिनोंने विरासत में मिले धन को कमा दिया था हादान गूला ने उसके विचारों में बाधा डाली आप इतनी कड़ी मेहनत क्यों करते हैं अपने कारवां के साथ लंबी यात्राओं पर क्यों जाते हैं आप कभी जिन्दगी का आनंद लेने के लिए समय क्यों नहीं निकालते शारू नादा मुस्कुराया जिन्दगी का आनंद अगर तुम शारू नादा की जगे होते तो तुम जिन्दगी का आनंद लेने के लिए क्या करते अगर मेरे पास आपके जितनी दोलत होती तो मैं राजकुमार की तरह रहता मैं कभी गर्म रेगिस्तानों की यातरा नहीं करता धन मेरे पर्स में जितनी तेजी से आता मैं उसे उतनी ही तेजी से उड़ा डालता मैं सबसे महंगे कपड़े और सबसे दुरलव रतन पहनता मैं इसी तरह की जिन्दगी जीता क्योंके इसी तरह जिने में तो आनंद है दोनों ही हंसे शारू नादा के मूँ से बर्बस निकल गया तुम्हारे दादा जी आबुसन नहीं पहनते थे फिर उसने कुछ सोचकर मजाक में कहा क्या तुम कभी काम नहीं करते हादान गुला ने जवाब दिया काम तो नोकर करते हैं शारू नादा ने अपने होट काट लिए परन्तु कोई जवाब नहीं दिया वे खामोसी से यात्रा करते रहे जव तक की पगडंडी उन्हें ढाल पर नहीं ले आई जहां उसने अपने गुडे की रास खिंची और दूर दिखने वाली हरी घाटी की तरफी सारा करते हुए कहा वह रही घाटी और नीचे देखो वहाँ पर तुम्हें बेविलोन की दिवारें दुंदली दुंदली दिख रही है वह मिनार बेल का मंदिर है अगर तुम्हारी आँके तेज है तो तुम उसके उपर अमर जोती का दुहां भी देख सकते हो हादान गुला बोला तो बेविलोन यह है मैं हमेशा दुनिया के सबसे दूलतमन शेहर को देखना चाहता था बेविलोन जहां मेरे दादा जी ने दूलत कमाई थी काश वे अब भी जिन्दा होते अगर वे जिन्दा होते तो हमारी आर्थी कालात इतनी खराब नहीं होती तुम यह क्यों चाहते हो कि वे इस दर्ती पर अपने इनिरदारित समय से जाला रहते तुम और तुम्हारे पिता भी तो उनके पत्चिनों पर चल सकते हो परतु हम दोनों में ही उनके जितनी परतिबा नहीं है पिताजी और मैं दोनों ही धन को अकरशित करने का रहशन नहीं जानते हैं शारु नादा ने कोई जवाब नहीं दिया पर अपने घोडे की राश ठीली छोड़ दी फिर वह कुछ सोचता हुआ गाटी की पकडंडी से उतरने लगा उनके पीछे कारवा लाल धूल का बादल उड़ाता आ रहा था कुछ समय बाद वे राज मार्क पर पहुँच गए और सिंचित खेतों में से होते हुए दक्षन दिसा में मुड़ गए तीन बुड़े किसान एक खेत की जुटाई कर रहे थे शारू नादा का ध्यान उनकी तरफ गया वे उसे जाने पहचाने लगे कितनी अजीब बात है कि 40 साल बाद आप किसी खेत से गुजरे और आपको वही लोग वही पर खुदाई करते मिले बहराल उसके दिल ने कहा कि वे वही थे जिन मेंसे एक हल को कमजोरी से पकड़े था बाकी बैलों के पास चल रहे थे और उन्हें कोंच रहे थे ताकि वे डंग से काम करें 40 साल पहले उसे इन लोगों से इर्शा होती थी उस समय इनकी जिन्दगी से अपनी जिन्दगी की अदला बदली करने में उसे कितनी खुशी होती परन्तु अब कितना फर्क था उसने गरों से अपने पीछे आते कारवा बहतरी नूंटों और गदों को देखा जिन पर दमिश्क के किमती सामान का उंचा ढहर लदा हुआ था यह सब उसका था और यह उसकी दोलत का सिर्फ एक हिस्सा था उसने जुताई करने वालों की तरव इसारा करते हुए कहा ये लोग चालिस साल पहले जहां थे अब भी वहीं पर है वे अब भी उसी खेती को जोत रही है एसा लगता तो है परन्तु आप ऐसा क्यों सोचते हैं कि वे वही लोग हैं शारू नादा ने जवाब दिया मैंने उन्हें पहले भी यहीं पर देखा है उसके दिमाग में यादें सरपट भाग रही थी वह अतीत को दफन क्यों नहीं कर सकता वह वर्तमान में क्यों नहीं रह सकता फिर उसके दिमाग में अरद गुला के मुस्कुराते चेहरे की तस्वीर को लगई उसके और यूवक के बीच का अवरोद तत्काल काईब हो गया परन्तु वह इस अविवानी योग की मदद कैसे कर सकता है जिसके दिमाग में फिजूल खर्ची के विचार भरे थे और जिसके हाथों में रतन थे काम करने के इच्छुक लोगों के लिए उसके पास बहुत काम था परन्तु उन लोगों के लिए उसके पास कोई काम नहीं था जो काम करने को हे दरस्टी से देखते हो और अरद गुला ने कभी आदी अदूरी कोशिश नहीं की थी। वे एसे लोग नहीं थे। उसके दिमाग में तत्काल एक योजना कौन गई। फिर आपत्यां आई। उसे अपने परिवार और अपने परतिष्टा का ख्याल आया। उसने सोचा कि इस योजना पर अमल करने से उसकी परतिष्टा पर आँच आ सकती है। परंतु तत्काल निर्ने की आदत के कारण उसने इस आपत्य को दरकिनार कर दिया और करम करने का फैसला किया। उसने सवाल पूछा क्या तुम यह जानना चाते हो कि तुम्हारे योग्यतादाजी और मैं पार्टनर कैसे बने। जिस वज़े से हम दोनों ही दोलतमंद बन गए। यूवक ने उतावले पन से पूछा। इसके बजाए आप मुझे सीदे सीदे यह क्यों नहीं बता देते कि आपने धन कैसे कमाया। मैं बस इतना ही जानना चाहता हूँ। शारू नादा ने उसकी बात को नजर अंदाज क देखकर उसने नाक वोंशी कोडी थी और कहा था कि वे लापरवाई से खेट जोत रहे थे। मैगिडो मेरे पासे जंजीर से बदा था। उसने कहा इन आलसी लोगों को देखो हल पकरने वाला गहराई से जोतने की कोशिस नहीं कर रहा है। बैलों को साधने वाले बैलों को सही मार्क पर नहीं रख पा रहे हैं इतनी खराब जुताई के बाद वे अच्छी वसल उगाने की उमिद कैसे कर सकते हैं हादान गुला ने हैरानी से पूछा आप और मेगिटो जंजीर से बंदे थे हाँ, हमारी गर्दन पर कांसी के पटे थे और हमारे बीच में भारी जंजीर थी उसके पास में ही भेडों का चोर जैवेदो था जिससे मैं पहले हारुन में मिला था सबसे अंत में जो विक्ती था उसे हम समुंदरी डाकू कहते थे क्योंकि उसने हमें अपना नाम नहीं बताया था हमारे ख्याल से वह जहाजी था क्योंकि जहाजीयों की तरह ही उसके सीने पर भी दो सांप गुदे हुए थे जंजीरे इस तरह से बंधी थी ताकि चार लोग एक साथ चल सकें आप गुलाम की तरह जंजीरों में जक्रे हुए थे हादान गुलाने हैरानी से पूछा क्या तुम्हारे दादा जी ने तुम्हें कभी नहीं बताया कि मैं कभी गुलाम था वे एकसर आपके बारे में बाते करते थे परन्तु उन्होंने कभी इस बात की और संकेत नहीं किया वे एसे इनसान थे जिनें सबसे गहरे रहशे पूरे विश्वास के साथ बताई दा सकते थे मैं तुम पर भी परोसा कर सकता हूँ, है ना? शारू नादा ने उसकी आँखों में जहांकते हुए कहा आप मुझे पर परोसा कर सकते हैं कि मैं चुप रहूंगा परंतु मैं हैरान हूँ, मुझे बताएं कि आप गुलाम कैसे बने? शारू नादा ने अपने कंदे उसकाए, कोई भी आदमी कभी भी गुलाम बन सकता है जुए और सराव के कारण, मुझे पर यह संकटाया मैं अपने भाई की गलतियों का शिकार हुआ था एक जगरे में उसने अपने मित्र को मार डाला मेरे पिता यह नहीं चाहते थे कि मेरे भाई पर कानून के मताबिक मुध्वा चले इसलिए उन्होंने मुझे कैदी बनाकर मुरत व्यक्ती की विद्वा के हवाले कर दिया जब मेरे पिता मुझे मुक्त कराने के लिए प्रियाप्त धन नहीं जुटा पाई तो उस विद्वा ने गुस्से में आकर मुझे गुलामों के व्यापारी के हाथों बेश दिया हादान गुला ने कहा कितनी शर्म और अन्याय की बात है परंतु मुझे बताएं आप दुवारा कैसे सुतंतर हुए हम उस मुद्दे पर बाद में आएंगे अभी हम इस कहानी को आगे बढ़ाते हैं हमारे पास हमारे वहां से निकलते समय खेत जोतने वालों ने हमारे खिल्ली उड़ाई एक ने अपना फटे हाल टोप उठा कर और सिर जुका कर हमारा अभीवादन किया और कहा समराट के अतितियो बेविलोन में आपका स्वागत है वे शहर की दिवारों पर आपका इंतजार कर रहे है जहां पर दावत का आयोजन किया गया है दावत में मिट्टी की इंटे और प्याज का सूप है इसके साथ ही वे जोर से हंस पड़े समुंदरी डाकू यह सुनते ही आप इसे बाहर हो गया और उन्हें गालियां देने लगा मैंने उससे पूछा इन लोगों ने यह क्यों कहा कि समराट दिवारों पर हमारा इंतजार कर रहे है वह बोला शहर की दिवारों तक इंट डोने वाले अपनी कमर तूटने तक इंट डोते रहते हैं यह भी संभव है कि कमर तूटने से पहले ही सैनिक पिटाई करके उसकी जान ले ले पर वे मेरी पिटाई नहीं कर पाएंगे मैं उन्हें जान से मार दूँगा फिर मेगीडो बोला मालिक अपने इच्छुक और महंती सेउकों की पिटाई करके उनकी जान क्यों लेते हैं मालिक अच्छे गुलाम को पसंद करते हैं तथा उसके साथ अच्छा व्यवहार करते हैं जैबेदी ने टिपणी की मेहनत कौन करता है ये खेट जोतने वाले समझदार है ये अपनी कमर नहीं तोड रहे हैं ये सिर्फ काम चला रहे है मेगीडो ने विरोध करते हुए कहा आप काम टालकर प्रगती नहीं कर सकते अगर आप दिन में एक हेक्टेर खेट जोतते हैं तो यह बहुत अच्छा काम है और हर मालिक यह बात चानता है परन्तु अगर आप एक दिन में सिर्फ आदा हेक्टेर जोतते हैं तो यह काम को टालना है मैं काम नहीं तालता, मुझे काम करना पसंद है और मुझे अच्छी तरह से काम करना पसंद है क्योंकि मैंने पाया है कि काम इंसान का सबसे अच्छा मित्र होता है इसी की बदोलत मुझे अपनी सारी अच्छी चीज़ें मिली हैं, मेरा खेट, मवेशी और फसल, सब कुछ ये आगे बढ़ना चाहिए, यही बहतर निती है, तुम देखना, अगर हमें दिवारों पर काम करने के लिए बेच दिया जाएगा, तो मैं पानी का थेला उठाऊँगा, या एसा ही कोई आसान काम करूँगा, जबकि तुम जो काम करना पसंद करते हो, इंट दो कर अपनी कमर तोड़ लोगे, वह मुर्खता पुम अंदाज में हसा, उस पूरी रात मैं दहशत में था, मैं सो नहीं पाया, मैं गाड की रसी के करीब खिसकाया, जब बाकी लोग सो गए, तो मैंने पहरा देने वाले गाड्स गोडोसों का ध्याना करसित किया, वह उन लुटेरे अरब मैं से एक था, जो आपका पर्स लूटते समय, यह सोचते थे कि उसे आपका गला भी काड़ देना चाहिए, मैंने फुस पुसा कर पूछा, गोडिसो, मुझे बताओ, जब हम बेबिलोन पहुंचेंगे, तो क्या, हमें दिवारों के काम में लगाने के लिए बेचा जाएग उसने साउधानी से पूछा, तुम क्यों जानना चाहते हो, मैं गिरगिराया, क्या मुझे समझ में नहीं आता है, मैं जबान हूँ, मैं जिन्दा रहना चाहता हूँ, मैं दिवारों पर काम करते हुए मरना नहीं चाहता, मैं पिटाई से नहीं मरना चाहता, क्या अच्छा म मालिक मिलने की कोई संभाव ना है उसने धिमे से कहा मैं बताता हूँ गुडो सोको कोई दिक्कत मत दो अक्सर हम सबसे पहले गुलामों के बाजार में जाते हैं अब ध्यान से सुनो जब खरीदार आएं तो उन से कहो कि तुम अच्छे मेहनती इनसान हो और तुम अच्छे मा काम है उसके जाने के बाद मैं गरम रेत में लेट गया और सितारों की तरफ देखते हुए काम के बारे में सोचने लगा मेडिगो ने कहा था कि काम उसका सबसे अच्छा मित्र है मैं सोचता रहा था क्या वहे मेरा भी सबसे अच्छा मित्र होगा निश्चित रूप से अग अच्छा की इकलोती किरन थी शाम को हम दिवारों के पास पहुंचे हमें दिख रहा था कि लोगों की लंबी कतारें काली चोटियों की तरह उपर नीचे आ जा रही थी करीब पहुंचने पर हमें यह देकर अहरानी हुई कि हजारों लोग काम कर रहे थे कुछ खंदक में खुदाई कर रहे थे कुछ मिट्टी की इंटों में मिट्टी मिला रहे थे बहुसंख्यक लोग इंटों को बड़ी बासकेटों में लेकर मैसन्स तक जाने वाली उँची पहड़ियों पर चल रहे थे ठेकेदार ढीले मजदूरों को गालियां दे रहा था और कतार में ने चलने वाले लोगों की पीट पर चाबुक चला रहा था ठके वे कमजोर लोग अपनी भारी बासकेट के बोज से लड़ खड़ा कर गिर जाते थे और दुबारा नहीं उट पाते थे अगर चाबुक के बावजूद वे उटकर खड़े नहीं होते थे तो उन्हें रास्ते में एक तरफ दखेल दिया जाता था और वहीं पर तडपता छोड़ दिया जाता था जल्दी ही उन्हें दूसरे काईरों के पास पूंसा दिया जाता था जहां कबन उनका इंतजार कर रही होती थी मैंने सोचा अगर मैं गुलामों के बाजार में नहीं बिकूँगा तो मेरा भी यही हाल होगा गोडोसों ने सही कहा था हमें शहर के दुआर से गुलामों की जेल तक ले जाया गया और अगली सुबै हमें बाजार में खड़ा कर दिया गया मेरे बाकी साथी डरे हुए थे वे शिर्प गाड के चाबुक की वज़े से ही हिल डुल रहे थे ताकि खरीदार उनकी जांच कर सके मेगीडो और में उत्सुकता से हर खरीदार से बातें कर रहे थे बसरते वहे हमें ऐसा करने की अनुमती दे गुलामों के व्यापारी ने राजा के सैनिक बुलवाए जिन्होंने समुंदरी डाकू को जंजीरों से बांधा और जब उसने परतिरोद किया तो उसकी क्रूरता से पिटाई की जब वे उसे पगड़ कर ले गए तो मुझे उस पर दया आई मेगिडो को महसूस हुआ कि हम जल्दी ही एक दूसरे से जुदा हो जाएंगे जब आसपास कोई खरीदार नहीं था तो उसने मुझ से गंभिरता से बातें की और मुझे बताया कि काम भविश्य में मेरे लिए कितना महतोपों साबित होगा कुछ लोग काम से नफरत करते हैं और इसे अपना दुस्मन बना लेते हैं बेहतर होगा कि इसके साथ मित्र की तरह वेवार करो और इसे पसंद करो इस बात की परवा मत करो कि यह मुझकिल है अगर तुम कोई बहतरीन मकान बना रहे हो तो तुमें यह परवा नहीं होती है कि लट्थे भारी है और कुवा दूर है जहां से पानी लाना पड़ता है मुझसे यह वादा करो कि अगर तुम्हें कोई खरीद ले तो तुम उसके लिए अपनी पूरी मेहनद से काम करोगे अगर वह तुम्हारे काम से परवावित नहीं हो तो भी परवा मत करना अगर काम अच्छी तरह से किया जाए तो काम करने वाले को इससे हमेशा लाब होता है इससे वह बहतर इंसान बन जाता है उसी समय वहाँ पर एक सूसंगठित किसान आकर हमारी जांच करने लगा इसलिए मेगिडो ने अपनी बात यहीं पर खत्म कर दी मेगिडो ने उसके खेट तता फसलों के बारे में पूछा और उसे जल्दी ही यह विश्वास दिला दिया कि वह बहुत ही उप्योगी गुलाम साबित होगा काफी देर तक गुलामों के व्यापारी से भावताओ करने के बाद किसान ने अपने वस्तर के नीचे से अपना मोटा परस निकाला और जल्दी ही मेगिडो अपने नए मालिक के साथ आंखों से उंजल हो गया कुछ और लोग भी सुबह ही बिग गए दोपैर में गुडोसों ने मुझे विश्वास में लेकर बताया कि गुलामों का व्यापारी उकता गया है इस स्तिती में वहे रात वर इंतजार नहीं करेगा बलकि शाम होते ही बचे वे गुलामों को समराट के आदमियों को बेस देगा यह सुनकर मैं बहुत सट पटाने लगा उसी समय एक मोटा और अच्छे सुभावाला वेक्ती दिवार के पास आया उसने पूछा कि क्या हम में से कोई बेकर है मैंने उससे पूछा आप जैसा अच्छा बेकर किसी दूसरे गटिया बेकर को क्यों खुज रहा है क्या मेरी तरह से किसी इच्छुक युवक को अपनी कला सिखाना ज़्यादा आसान नहीं होगा मेरी तरफ देखें मैं युवा हूँ शक्तिशालिय हूँ और मुझे काम करना पसंद है मुझे एक मोका तो दें मैं आपके लिए धन कमाने का सर्वस्रेश्ट प्रियास करूंगा वहे मेरी इच्छा से बहुत परवावित हुआ और गुलामों के व्यापारी के साथ सोदे वाजी करने लगा हलांकि व्यापारी ने मेरी तरफ पहले कभी ध्यान नहीं दिया था परंतु इस समय वहे मेरी युग्यताओं मेरी अच्छी सेहत और मेरे अच्छे सोबाव की तारिफों के पूल बांद रहा था मुझे लगा जैसे मैं कोई मोटा बैल हूँ जिसे किसी कसाई के हाथों बेचा जा रहा हो आखिरकार जब सोदा पूरा हो गया तो मुझे बहुत खुशी हुई मैं अपने नए मालिक के साथ चल दिया और यह सोचने लगा कि मैं बेविलोन का सबसे खुश किश्मत आदमी हूँ मेरा नया घर मुझे काफी पसंद आया मेरे मालिक नाना नेद ने मुझे सिखाया कि आहाते में रखी जो को पत्थर की सिल पर कैसे पीसना है ओवन में आग कैसे जलाना है और फिर शहद वाले केक के लिए तिल को बहुत वारिक कैसे पीसना है मेरा बिस्तर अनाज के बंधार वाले शेड में लगा था यहां पर एक बुड़ी गुलाम महिला हाउस की पर थी स्वास्ति नाम की इस महिला ने मुझे अच्छी तरह खाना खिलाया और जब मैंने बाहरी कामों में उसकी मदद की तो वहे खुश हो गई मैं यही अवसर तो चाहता था ताकि मैं अपने मालिकों की नजर में बेकिंग कैसे की जाती है उसने मुझे यह सिखा दिया और वहे मेरे सीखने की इच्छा से बहुत खुश हुआ बाद में जब मैं इस काम को अच्छी तरह करने लगा तो मैंने उससे कहा कि वहे मुझे शहद के केक बनाना भी सिखा दे जल्दी ही मैं बेकिंग का सारा काम करने लगा मेरे मालिक को अब पूरा आराम मिल रहा था वे आलस की जिन्दगी से बहुत खुश थे परंतु स्वास्ती ने ऐ प्रसंता में अपना सिरह लाया इनसान के पास कोई काम ने होना बुरी बात है मैंने महसूस किया कि अब मुझे कोई ऐसा रास्ता खोजना था जिससे मैं अपने सोतंतरता खरीदने के लिए कुछ सिक्के कमा सकूँ बेकिंग का काम दोपेर तक खत्म हो जाता था मैंने सोचा कि अगर मैं दोपेर के बाद कुछ कमाई करूँ और उसे अपने मालिक के साथ बांट लूँ तो नाना नेद राजी हो जाएंगे फिर मेरे मन में यहे विचार आया क्यों ने शहर के केक जादा बना लूँ और उने शहर की सड़कों पर भूके लोगों को बेचू मैंने नाना नेद को यहे विचार इस तरीके से बताया दोपेर तक मेरा बेकिंग का काम खत्म हो जाता है अगर मैं इसके बाद आपके लिए धन कमा सकूँ तो क्या आप मेरी आमदनी का कुछ हिसा मुझे दे देंगे मैं चाहता हूँ कि मेरे पास भी कुछ पैसे रहे जिसके जरूरत हर इनसान को अपने इच्छाओं और जरूरतों के लिए होती है क्यों नहीं क्यों नहीं उसने स्विकार किया जब मैंने उसे अपनी योजना बताई कि मैं बाजार में शहद के केक बेचने के बारे में सोच रहा हूँ तो वह बहुत खुश हुआ उसने सुजाओ दिया हम यह कर सकते हैं तुम एक पेनी में दो केक बेचना जितनी कमाई होगी उसमें से आदी तो आटे शहद और इंदन की लकडी के खर्च के रूप में मैं ले लूँगा बाकी बची आदी कमाई में से आदा मेरा और आदा तुम्हारा मैं उसके इस उदार परस्ताव से बहुत खुश हुआ कि मुझे बिकरी का चोधाई हिस्सा मिलेगा उस रात मैंने देर तक काम करके एक ट्रे बनाई ताकि मैं उस पर केक रख सकूँ नाना नेद ने मुझे अपने पुराने कपड़े दे दिये ताकि मेरा हुलिया ठीक दिखे स्वास्ती ने मालिक के कपड़ों पर पैबंद लगा कर उन्हें दो कर साफ कर दिया अगले दिन मैंने शेहद के ज़्यादा केक बनाई मैंने सोचा ट्रे पर रखे हुए भूरे केक देखकर लोगों का मन लल्चा जाएगा मैं सड़क पर जाकर जोर जोर से अपने केकों के बारे में चिलाने लगा पहले तो किसी ने भी रूची नहीं दिखाई और मैं हताश हो गया बहराल मैं जूटा रहा बाद में जब दोपैर को लोगों को भूक लगी तो केक धरादर बिकने लगे और जल्दी ही मेरी ट्रे खाली हो गई नाना मेद मेरी सफलता से बहुत खुश हुआ और उसने खुशी-कुशी मुझे मेरी कमाई का चोथा इसा दे दिया मैं धनका स्वामी बनकर आनंदिट था मेगी डोस सही था जिसने कहा था कि मालिक अपने गुलामों के अच्छे काम की परसंसा करता है मैं अपनी सफलता पर इतना रोमान चित था कि उस रात को मुझे नीम नहीं आई मैं यह अनुमान लगा रहा था कि मैं एक साल में कितना कमा सकता हूँ और अपनी सोतंतर्फा खरिदने में मुझे कितने साल लगेंगे जब मैं हर दिन अपनी ट्रे में केक रखकर बेशने लगा तो जल्दी ही मेरे नियमित ग्राहग बन गई उन में से एक तुम्हरे दादा अरद गुला थे वे कालिनों के व्यापारी थे जिने वे ग्रानियों को बेशते थे वे शेहर के एक कोने से दूसरे कोने तक जाते थे उनके साथ साथ एक गढ़ा चलता था जिस पर कालिनों का उंचा डेहर रखा रहता था इसकी देखवाल के लिए उनके साथ एक एश्वेत गुलाम भी रहता था वे दो केक अपने लिए खरीदते थे और दो अपने गुलाम के लिए उन्हें खाते समय वे मुझसे बाते करने के लिए हमेशा ठहर जाते थे तुम्हारे दादा जी ने एक दिन मुझसे एक ऐसी बात कही जो मुझे हमेशा याद रहे की मुझे तुम्हारे केक पसंद है परन्तु मुझे तुम्हारी मेहनत इससे भी ज़्यादा पसंद है जिसके साथ तुम उन्हें बेचते हो अगर तुम इसी तरह से काम करते रहोगे तो तुम सफलता की रहा पर बहुत आगे तक जाओगे हादान गुला तुम यह बात नहीं समझ सकते कि परोटसान के ये शब उस गुलाम लड़के के लिए क्या माइने रखते थे जो एक बड़े शहर में अपनी पूरी ताकत से अकेला संगर्श कर रहा था ताकि अपनी गुलामी से बाहर निकलने का कोई रास्ता खोच सके महीने गुजरते गए और मेरे पर्स में सिक्के इकठे होते गए मेरे बेल्ट में लगे पर्स का वजन बढ़ता गया जैसा मेगीडो ने कहा था काम मेरा सबसे अच्छा मित्र साबित हो रहा था मैं बहुत खुश था प्रंतु स्वास्ती चिंतित थी उसने कहा मैं मालिक की वज़े से चिंतित हूँ मुझे डर है कि वे अपना ज्यादा समय जुए के टेवलों पर बिताते हैं एक दिन मुझे मेरा मित्र मेगीडो सडक पर मिल गया जिससे मिलकर मुझे बहुत खुशी होई वह तीन गदों पर सबजियां लाद कर बाजार ले जा रहा था उसने कहा मैं बहुत अच्छी तरह से हूँ मेरे मालिक ने मेरे काम से खुश होकर मुझे प्रभारी बना दिया है वह सामान वेचने के मामले में भी मुझ पर बहुसा करता है और उसने मेरे परिवार को भी बुलवा भेजा है काम भी पत्ती से उबलने में मेरी मदद कर रहा है किसी दिन यह सोतंतरता खरिदने में बहुज़ करेगा और भविश्य में मैं अपने खेत का मालिक मन जाऊँगा समय गुजरता गया नानामेद मेरे लोटने का बेसबरी से इंतजार करने लगा जब मैं लोटता था तो वहें इंतजार करता मिलता था ताकि वहे उत्सुकता से हमारे धन को गिने और बांट ले वहे मुझे नए वाजार तलासने के लिए प्रेरित करता था ताकि मैं ज्यादा केक बेच सकूँ अक्सर मैं शहर के दर्वाजे के बाहर भी जाता था ताकि दिवार बनाने वाले गुलामों के ठेकेदारों को अपने केक बेच सकूँ हालांकि मुझे वहे एप्रिय दर्शब बिल्कुल पसंद नहीं था परन्तु ठेकेदार बहुत उदारता से खरीदते थे एक दिन मैं जैवेदो को देखकर हैरान हुआ जो इंटो को अपनी बास्केट में बरने के लिए कतार में लगा था वहे बहुत दूगला हो गया था उसके कंदे जुग गए थे और उसकी कमर पर चाबुक के गहाव और फोड़े साफ नजर आ रहे थे उस पर तरस खाकर मैंने उसे एक केक दे थिया वहे भूके जानवर की तरह केको चबा गया उसकी आँखों में लोव की चमक देखकर मुझे डर लगा कि कहीं वहे मेरी पूरी ट्रेज छीनने ले इसलिए मैं वहाँ से भाग खड़ा हुआ अरत गुला ने एक दिन मुझसे पूछा तुम इतनी कड़ी मेहनत क्यों करते हो क्या तुम्हें याद है यही सवाल आज तुमने मुझसे पूछा था मैंने उन्हें बताया कि मैगिडों ने काम के बारे में क्या कहा था और यह भी कि काम मेरा सबसे अच्छा मित्र साबित हो रहा था मैंने उन्हें गरों से सिक्कों से भरा अपना पर्स बताया और यह कहा कि मैं अपनी सुतंतरता खरीदने के लिए उन्हें बचा रहा था उन्होंने पूछा सुतंतर होने के बाद तुम क्या करोगे मैंने जवाब दिया मैं व्यापारी बनना चाहता हूँ इस पर उन्होंने मुझे विश्वास में लिया उन्होंने मुझे एक ऐसी बात बताई जो मैं सपने में भी नहीं सोच सकता था उन्होंने कहा तुम शायद यह नहीं जानते हो कि मैं भी गुलाम हूँ परन्तु मैं अपने मालिक का पार्टनर भी हूँ हादान गुला ने कहा रुको, रुक जाओ मैं अपने दादाजी का अप्पान करने वाली जूटी बाते नहीं सुनूँगा वे गुलाम नहीं थे उसकी आँखे गुस्से से दहकने लगी थी शारु नाला शांत रहा मैं उनका सम्मान करता हूँ क्योंकि वे अपने दुर्भग्य से बाहर निकल कर उपर उठे और दमिश्क के अग्रणी नागरिक मने क्या तुम उनके पोते भी उसी मिट्टी के बने हो क्या तुम मर्द हो जो सच्चे तथ्यों का सामना कर सके या तुम जूटे ब्रहों में जीना पसंद करते हो हादान गुला तन कर बैठ गया गहरी भावना से अंदरुनी आवाज में उसने जवाब दिया मेरे दाजाजी से सब प्रेम करते थे उन्होंने अंगिनत अच्छे काम किये थे जब आकाल आया तो उन्होंने मिस्र में अनाज खरीदने के लिए धन दिया और उनका कारवा इसे दमिश्क लेकर आया उन्होंने सारा अनाज लोगों में बांट दिया ताकि कोई भूखा ने मरे अब आप कहते हैं कि वे बेबिलोन में एक अपमानित गुलाम थे शारू नादा ने जवाब दिया अगर वे बेबिलोन में गुलाम ही बने रहते तो उन्हें अपमानित कहना उचित होता परन्तु जब वे अपने प्रयासों से दमिश्क के महान व्यक्ती बन गए तो दरसल देवताओने उनके दुरू भाग्यों को माफ कर दिया और उनका सम्वान किया शारू नादा ने आगे कहा मुझे यह बताने के लिए कि वे एक गुलाम है उन्होंने यह कहा कि वे सोतनतर होने के लिए बेताव थे बस उनके पास अपने सोतंतरता खरीदने के लिए परियाप्त धना आ गया था परंतु वे इस दूइदा में थे कि क्या उन्हें ऐसा करना चाहिए था उन दिनों उनके विक्री पहले जितनी अच्छी नहीं हो रही थी और उन्हें अपने मालिक का साहरा चोड़ने में डर लग रहा था मैंने उनके एनिर्ने का विरोध किया अपने मालिक से बंद कर ने रहें एक बार फिर वे सोतंतर व्यक्ति बनने की भावना का अनुवाव करें सोतंतर व्यक्ति की तरह काम करें और सफल मनें यह फैसला करें कि आप क्या हासिल करना चाहते हैं और फिर काम करके आप उसे हासिल कर लेंगे। वे यह कहकर अपने रास्ते चले गए कि मैंने उनकी कायरता पर उन्हें लज्जित कर दिया था और इससे उन्हें खुशी होई थी। एक दिन मैं एक बार फिर शेहर के दौर के बाहर गया। मुझे यह देखकर हैरानी हुई कि वहाँ पर भारी भीड जमा थी। जब मैंने एक व्यक्ति से इसका कारण पूछा तो उसने जवाब दिया। क्या तुमने सुना नहीं है। एक बगोड़े गुलाम ने समराट के सैनिक को मार डाला था। उसे पकर कर सजा सुना दी गई है। और आज उसे उसके अपराद के लिए कोड़े मार कर मार डाला जाएगा। समराट श्वें यहाँ पर आने वाले हैं। कोड़े मारने वाले स्थान के आसपास इतनी जदा बिलिड थी कि मैं घवरा गया। मुझे डर था कि अगर मैं वहाँ गया तो मेरी शहद के केक वाले ट्रेक गिर जाएगी। इसलिए मैं एक अधूरी दिवार पर चड़ गया ताकि लोगों के सिर के उपर से नजारा देख सकूँ। मैंने वहाँ समराट को देखा जो अपने सुनेरे रत पर सवार थे। इससे पहले मैंने कभी इतना वैबव नहीं देखा था सुन्दर वस्तर, सुनेरे कपड़े और मक्मल के परदे। मैं कोडों की मार नहीं देख पाया, हालांकि मुझे बेचारे गुलाम की चिखें सुनाई दे रही थी। मैंने सोचा कि हमारे आकर सक समराट जितना उधार वेक्ती इतने कष्ट को देखर कैसे सहन कर सकता है, परंतु जब मैंने उन्हें अपने सामनतों के साथ हंसी मजाग करते देखा तो मैं जान गया कि वे क्रोर थे और मैं यह भी समझ गया कि दिवार बनाने में गुलामों से ऐसे एमनुए काम क्यों करवाई जाते हैं। गुलाम के मर जाने के बाद उसका सरीर एक खंबे पर रसी से लटका दिया जाता है ताकि सब उसे देख सकें। ब्लिड अगले दिन जब मैं अरद गुला से मिला तो वे बदले वे इनसान थे। उसाब रेसवर में उन्होंने मुझसे कहा। देखो जिस गुलाम को तुम जानते थे वहे अब सोतंतर इनसान बन चुका है। तुम्हारे शब्दों में जादू था। मेरी बिक्री और मुनाफा अ जहां किसी को भी मेरी गुलामी के बारे में जानकरी नय हो। ताकि हमारे बच्चों को अपने पिता के दुर्भाग्य के लिए ताने नयब जहलना पड़े। काम मेरा सबसे बड़ा सहयोगी बन चुका है। इसने मुझे आतम विश्वास्ति लाया है और मेरी बेचने की ख शम्ता को बढ़ाया है। मैं बहुत खुश हुआ कि उनके दिये प्रोथसान के बदले में मैंने थोड़ा साही सही योगदान तो दिया था। एक शाम को स्वास्ति बहुत दुखी अंदाज में मेरे पास आई और बोली मालिक संकट में है, मुझे उनकी चिंता हो रही है। कुछ महीने पहले वे जुए के टेवल पर बहुत ज़्यादा रकम हार गए थे। वे किसान को अनाज या शेहद के पैसे नहीं दे रहे हैं। वे सूद खोर का ब्याद नहीं चुका रहे हैं। ये लोग गुसा है और उन्होंने मालिक को दंके भी थी है। मैंने बिना सोच में उन्होंने तुम्हें बंदक बना दिया है। कानून के मताबिक वह सूद खोर तुम पर दावा कर सकता है और तुम्हें बेच सकता है। मैं नहीं जानती कि मैं क्या करूँ। वे अच्छे मालिक हैं। क्यों? आखिर उन पर ऐसी मुश्किल क्यों आई? स्वाती के डर न मेरे मालिक के लोटने का इंतजार भी नहीं किया। इसके बजाए स्वास्ती से कहा कि वह मालिक को बता दे कि वह मुझे ले गया है। मेरे पास सिर्फ तन के कपड़े और मेरे बेल्ट से बना सिक्कों से बरा परस था। केक अधूरे छोड़कर मैं उसके साथ चल दिया। म मेरे जीवन में संकट उत्पन कर दिया था। सासी एक रुखा विक्ती था। जब वह मुझे शहर के पार ले गया तो मैंने उसे बताया कि मैंने नानावेद के लिए कितना अच्छा काम किया था और मैं उसके लिए भी अच्छा काम करने की कोशिस करूँगा। उसके जवा कि मैं धेर सारे गुलाम खरीदूं, कड़ी मेहनत करूं और काम जल्दी खत्म करूं। बाप रे, कोई आदमी इतने बड़े काम को जल्दी खत्म कैसे कर सकता है। कल्पना करो, हर तरब रेगिस्तान हो, एक पेड़ तक ने हो, सिर्फ छोटी जाड़ियां हो, सूरज इतनी तेजी से चमक रहा हो, कि हमारे पीने का पानी इतना गर्म हो जाता था, कि हम उसे पी नहीं सकते थे। फिर कल्पना करो, आदमियों की कतारे लगी हो, जो सूबह से राद तक गहराई में जा रही हो, और मिट्टी की भरी बाल्टियां, दूल भरी गरम पकड़ेंडियों से उपर ला रहे हो, बोजन एक तरह की नाली में दिया जाता था, जिस में से हम सूरों की तरह खाते थे, हमारे पास ने तो तंबू थे, ने बिस्तर थे, मैंने खुद को इस तरह की स्थिथी में पाया, मैंने अपने पर्स को जमीन में गड़ा कर छुपा दिया, और सोचने लगा कि क्या मैं इसे कभी खोद कर दुबारा निकाल पाऊंगा, पहले तो मैंने उप्सा से काम किया, परंतु कई महीने गुजरने के बाद, मेरा मनोबल तूट गया, फिर बुखार ने मेरे ठके शरी को गिरफ्त में ले लिया, मेरी भूख खत्म हो गई, और मुझ से मट गनिया सबजियां नहीं खाई चाती थी, रात को मैं जागता रहता था और दुखी होता रहता था, दुखी मन से मैंने सोचा कि कहीं जैबेदो की योजना ही तो सबसे अच्छी नहीं थी, कि काम को टालो और अपनी पीट को तूटने से बचाओ, फिर मुझे याद आया कि म जड़ने और मार डालने का तरीका भी इतना बुरा नहीं था, परन्तु फिर मुझे उसकी खून से लटपत देह याद आई, और मैं समझ गया कि उसकी योजना भी बकवास थी, फिर मुझे मैगिडो की आखिरी जलक याद आई, कड़ी मेहनत के कारण उसके हाथों में चाल पड़ गई थे, परन्तु उसका दिल हलका था, और उसके चेहरे पर खूसी थी, उसकी योजना सबसे अच्छी थी, बहराल मैं भी मैगिडो की तरह मेहनत करना चाहता था, मैगिडो मुझे ज़्यादा कड़ी मेहनत नहीं कर सकता था, फिर काम की बदोलत मुझे खुशी औ की बदोलत मिले थी, या फिर खुशी और सफलता सिर्फ देवताओं की इच्छा पर निर्वर करती थी, क्या मैं पूरी जिन्गी मेहनत करने के बाद भी अपने लक्षा तक नहीं पहुँच पाऊंगा, क्या मुझे कभी खुशी और सफलता नहीं मिलेगी, ये सारे सवाल म मेरे पास इसका कोई जवाब नहीं था, दरसल मैं बहुत दूविदा में था, कई दिनों बात जब ऐसा लगा कि मैं अपनी शहन सक्ती के छोर पर पहुँच गया था, और मेरे सवालों का कोई जवाब नहीं मिल रहा था, तो सासी ने मुझे बुलवाया, एक संदेश के पास से मुझे बेविलोन ले जाने के लिए आया था, मैंने अपने कीमती पर्स को जमीन से खोद कर बाहर निकाला, अपने तन पर अपने फटे कपड़े डाले और उस संदेश वहाग के साथ चल दिया, यात्रा के दोरान मेरे बुखार से तपते मस्तिस्क में यह विचा कि तुभान उसे उठा कर इधर से उधर पटक रहा है। इसी निराशाएं और दुख मेरा इंतजार कर रहे होंगे। जब हम मालिक के घर के आहते में पहुंचे तो मेरे आस्चरिय की कलपना करें कि मैंने वहाँ अरल गुला को अपना इंतजार करते देखा। उन्होंने नीचे उतरने में मेरी मदद की और मुझे इस तरह गले ल नहीं दी। उन्होंने मेरी कमर में हाट डाल कर कहा। मैंने तुम्हें हर जगे डूंडा जब मेरी आशाख खत्म हो गई तब कहीं जाकर स्वास्ती से मेरी मुलाकात होई। उसने मुझे उस सूद खोर के बारे में बताया जिसने मुझे तुम्हारे मालिक तक पहुंचाया उसने बहुत ज़्यादा कीमत मांगी और मैंने बहुत महँगा सोधा किया तुम सचमुच बहुत मुल्यवान हो तुम्हारे जीवन दर्सन और तुम्हारी मेहनत नही मुझे इस सफलता तक पूंजने की प्रेणा दी मैंने बीच में कहा मेरा नहीं मैंगीडो का जीवन दर्सन मैंगीडो का भी और तुम्हारा भी तुम दोनों का धन्यवान हम दमिश्क जा रहे हैं और मैं तुम्हे अपना पार्टनर बनाना चाहता हूँ एक मिनिट में तुम सोतंतर व्यक्ति बन जाओगे इतना कहकर उन्होंने अपने वस्तर के नीचे से एक मरदा पत्र निकाला जो मेरी गुलामी का दस्तावेश था उसे उन्होंने अपने सिर के उपर उठाया और जम कर पत्रों पर पटक दिया इसके सैंकडों टुकडे हो वे खुसी से वे उन टुकडों पर तब तक उत्ते रहे जब तक की वे ढूल नहीं बन गए मेरी आँखों में करतक गयता के आँसु छलकाए मैं जानता था कि मैं बेविलोन का सबसे खुसकिश्मत आदमी था इस कहानी में तुमने देखा कि मेरी सबसे बड़ी विपत्ती में भी काम मेरा सबसे अच्छा मितर साबित हुआ काम करने की मेरी इच्छा की बदोलत ही मैं दिवारों पर काम करने वाले गुलामों की गिंती में आने से बचा मेरे काम ने ही तुम्हारे दादाजी को प्रभावित किया इसी वज़े से उन्होंने मुझे अपना पार्टनर बनाया फिर हादान गुला ने पूछा क्या काम ही मेरे दादाजी की दोलत का रहश्य था शेरु नादा ने जवाब दिया यहें उनकी सफलता का इकलोता रहश्य था तुम्हारे दादाजी काम करने से प्रेम करते थे देवताओं ने उनकी मेहनत से खुश होकर उन्हें उदारता पूरवक पुरुसकार दिया हादान गुला ने सोचते हुए कहा मैं अब देख सकता हूँ काम ने उनके बहुत से मित्र बनाए जो उनकी मेहनत और इस से मिलने वाली सफलता से प्रभावित थे काम ने उन्हें दमिश्क में सम्मान दिलाया काम ने ही उन्हें वे सारी चीजें दिलाई जो मैं चाहता हूँ और मैं सोचता था कि काम सिर्फ गुलाम करते है शारू नादा ने कहा जिन्दगी में बहुत से आनंद है जिनका उपमोग आदमी को करना चाहिए हर आनंद की अपनी जगए है मैं खुश हूँ कि काम सिर्फ नोकरों या गुलामों के लिया रख्षित नहीं है अगर ऐसा होता तो मैं अपने सबसे बड़े आनंद से महरूम हो जाता मैं बहुत सी चीजों का आनंद लेता हूँ परन्तु काम की जगए कोई और चीज नहीं ले सकती शारू नादा और हादान गुला उंची दिवारों की छाया से निकल कर बेबिलों के कांसे के बड़े द्वार से प्रिविष्ट होने लगे उनके पास आते ही द्वार के रक्षक सावधान की मुद्रा में आ गए और उन्होंने एक सम्मानित नागरी को सलाम किया शारू नादा ने सिर तानकर अपने लंबे कारवा को द्वार से प्रिविष्ट करवाया और शहर की सड़कों पर ले गया हादान गुला ने उनमें विश्वास जताते हुए कहा मैं हमेशा अपने दादाजी की तरह बनना चाहता था परन्तु पहले कभी मुझे यह पता नहीं था कि वे किस तरह के इनसान थे आज आपने मुझे यह बता दिया है अब मैं समझ गया हूँ और मैं उनकी पहले से ज़्यादा प्रसंसा करता हूँ अब मेरा संकल्प बढ़ चुका है और मैंने यह ठान लिया है कि मैं उनके जैसा बनूँगा मुझे डर है कि मैं कभी अपना रिंड नहीं चुका पाऊंगा क्योंकि आपने उनकी सबलता की सची कुझी मुझे सूप दी है आज से ही मैं उनकी कुझी का प्रियोग करूँगा मैं उतनी ही छोटी सुरुवात करूँगा जितनी उन्होंने की थी जो मेरी हैसियत को ज्यादा सचाई से बताएगी जो रतनों और अच्छे वस्तरों से पता नहीं चलती है यह कहकर हादान गुला ने अपने कानों से रतनों के छले और अपनी उंगलियों से अंगुठियां उतार दी फिर अपने गोडे की रास छोड़ते हुए वह कार्वा के लीडर के पीछे पीछे चलने लगा प्राचिन बेविलोन के मशुहूर काम गुलामों के शरम से हुए थे जिन में इनकी दिवारें मंदीर, हैंकिंग गार्डन और बड़ी नहरें शामिल थी ज़्यादातर गुलाम युदबंदी थे इससे यह समझना आसान है कि उनके साथ एमानुए व्यभार क्यों किया जाता था इन मजदूरों में बेविलोन और इसके प्रांतों के कई नागरिक भी शामिल थे जिने अपरादों या आर्थिक मुश्किलों के कारण गुलाम के रूप में बेश दिया जाता था यह एक आम परपराथी जिसमें लोग अपने पत्नियों या बच्चों को करज कानूनी नेने या अन्य एहसानों के बदले बंदक बना लेते थे जब वादा पूरा नहीं होता था तो बंदक बने लोगों को गुलामों की तरह बेश दिया जाता था प्राचिन बेविलोन में गुलामों की परंप्राई कानून दोवारा निर्दारित थी हालनकि आज हमें वे ऐसंगत परतीत होंगी उधारन के लिए गुलाम किसी भी तरह की जायदाग का स्वामी बन सकता था वहे अन्य गुलामों का स्वामी भी बन सकता था जिस पर उसके मालिक का कोई अधिकार नहीं होता था गुलाम सोतंतर लोगों के साथ विवाह कर सकते थे सोतंतर माताओं के बच्चे भी सोतंतर होते थे शहर के अधिकां स्व्यापारी गुलाम थे उन में से कई अपने मालिकों के पार्टनर थे और अमीर भी थे धन्यवाद हिंदी ओडियो बुक डोट कॉम अध्याए ग्यारा बेविलोन का एतिहासिक वर्णन हिंदी ओडियो बुक डोट कॉम इतिहास के पन्नों में और कोई शहर बेविलोन जितना वैबव शाली नहीं है इसका नाम सुनते ही हमारे सामने दोलत और वैबव की तस्वीर खिंच जाती है यहां सोने और रतनों का बरपूर का जाना था स्वभाविक है कि यह सुनकर हम सोचेंगे कि शायद यह समरद शहर किसी उश्न कटी बंदिय भूमी पर स्थित होगा जहां जंगलों और खदानों जैसे परचूर प्राकरतिक संसादन होंगे परंतु यह सच नहीं है दरसल यह यूफरेटस नदी के किनारे पर स्थित था यह एक सपाट और सुशक गाटी में स्थित था यहां ने तो जंगल थे ने ही खदाने यहां तो इमारत बनाने के लिए पत्थर तक नहीं थे यह प्राकरतिक व्यापारिक मार्ग पर भी स्थित नहीं था बारिश इतनी कम होती थी कि फसले उगाना संभव नहीं था बेविलोन एक उत्करष्ट उधारन है जो हमें सिखाता है कि उपलव्द संसादनों का प्रियोग करते हुए मानुमियक शम्ताओं से महान लक्षय हासिल किये जा सकते हैं इस भव्यस शहर के सभी संसादन मनुश्यों द्वरा विक्सित किये गई थे इसकी समरदी इसके नागरिकों की मेहनत का परेणाम थे बेविलों के पास सिर्फ दो प्राकरतिक संसादन थे उरवर्भूमी और नदी का पानी बेविलों के इंजीनियरों ने इंजीनियरिंग के एक महान योजना बना कर बांधों और बड़ी नहरों के द्वारा नदी के पानी की दिशा बलबली ये नहरें सुष्क गाटी में दूर तक गई और उरुवर भूमी को जीवन दाई पानी से सिंचित किया यह इतिहास में इंजिनीरिंग के सबसे पहले कारणामों में से एक था इस सिंचाई तंतर के परिनाम सोरू अभूत पूर और जबरदस्ट फासल पैदा होने लगी सो भग्य से बेविलोन के समराटों ने सामराज्य के विस्तार और युद करके लूट पाट करने में ज़्यादा रूची नहीं ली हालांकि यहां के सासकों ने कई युद लड़े परंतु उन में से अधिकांस स्थानिये थे या दूसरे देशों के महतव कांक्सी विजेताओं के खिलाब थे जो बेविलोन की अथा संपती पर नजरें गड़ाई हुए थे बेविलोन के उतकरष्ट सासक इतिहास में अपनी बुद्धी आर्थिक नियोजन और न्याए के लिए विख्यात है बेविलोन का कोई समराट इतना महतव कांक्सी नहीं था कि वह पूरी दुनिया को जीतने का क्वाव देखे शेहर के रूप में बेविलोन का आस्तितो अब नहीं है जिन मानुए शक्तियों ने हजारों सालों तक शेहर को काईम रखा था और इसका विकास किया था उनके हटने के बाद शेहर जल्दी ही विरान खंडर में बतल गया इस शेहर का स्थान एसिया में स्वेज नहर के 600 मील पूरों में और परसिया खाड़ी के उत्तर में है इसका आक्षांस लगवक 30 डिगरी है जो यूमा एरिजोना का आक्षांस भी है बेविलोन का मोसम भी इस अमेरिकी शेहर की तरह ही गर्म और सुखा था यूक्रेटस की गाटी जो कभी आबाद और सिंचित थी जहां कभी भरपूर फसल पैदा होती थी आज बरबाद और विरान हो चुकी है रेतिली हावाई इतनी तेजी से बहती है कि गहास और रेगिस्तानी जुर्मुट भी बहुत कम दिखाई देते है उपजाओ खेट, विशाल सहर और सामान के लंबे कारवा अब अतीत में तफन हो चुके है अब यहाँ पर सिर्फ अर्बों के कुछ गुमंटू दल ही रहते हैं जो छोटे रेवडों को पाल कर अपना जीवन यापन करते है यह स्तिती लगबग दो हजार साल से है इस गाटी में मिट्टी की कुछ पाढ़ियां है, सदियों से यात्री उन्हें पाढ़ियां ही मानते थे आखिरकार पुरातत वविदों का ध्यान उन्सकी ओरा करसित हुआ क्योंकि कभी गबार आने वाले बारिश के तुभानों में यहां पर बर्तनों और इंटों के तूटे वे टुकडे मिले यूरोपिया और अमेरिकी संग्रालियों ने इस अभियान के लिए धन दिया इन पाड़ियों पर कुदाई का काम इस आसा से शुरू हुआ कि शायद यहां पर कुछ मिल जाए कुदाई करने से जल्दी ही यह साबित हो गया कि यह दरसल पाड़िया नहीं बलकि प्राचिन शहर थे उन्हें शहरों के मकवरे भी कहा जा सकता है बेविलोन भी इन में से एक था लगवग भी सद्यों तक हावा उन्हें इस पर रेगिस्तानी धूल डाली थी यह मुलते इंट का बना था परंतु यह मिट्टी में मिल चुका था बेविलोन का अमीर शहर आज इस हाल में है यह मिट्टी के ढहर में बदल चुका है जब तक इसकी सडकों, मंदिरों और महलों के खंडरों पर से सद्यों की धूल नहीं अटाई गई तब तक किसी को भी इसका नाम मालूम नहीं था कई वैग्यानिक मानते हैं कि बेविलोन और इस गाटी के अन्य शहरों की सब्वेता दुनिया की सबसे पूरानी सब्वेता है जिसका निश्चितु लेख मिलता है यह साबित किया जा चुका है कि यह सब्वेता लगवग 8000 साल पूरानी हो सकती है इस तीथी के निर्धारन के पीछे भी एक रोचक तथे है बेविलोन के अवशेशों में सूर्य ग्रहन का एक वर्णन मिला आदुनिक खगवलवितों ने ततकाल उस समय की गणना कर ली जब इस तरह का सूर्य ग्रहन बेविलोन में दिखा होगा इस तरह उन्होंने बेविलोन के कैलेंडर तथा आदुनिक कैलेंडर में एक संबंद साफित कर लिया इस तरह से अब यह साबित हो चुका है कि 8000 साल पहले बेविलोन में रहने वाले सुमेर वासी दिवारों से गिरे शेहरों में रहते थे हम सिर्फ अनुमान ही लगा सकते हैं कि इस से पहले इन शेहरों का अस्तितो कितनी सदियों से रहा होगा रक्षा करने वाले दिवारों के भीतर रहने वाले ये लोग बरबर नहीं थे ये सिक्षित और बुद्धिमान थे लिखित इतियास के अनुसार वे दुनिया के पहले इंजिनियर, पहले खगोलविद, पहले गनितग्य, पहले फाइननसर और लिपी का प्रियोग करने वाले लोग थे सिंचाई तंतर का उलेक पहले ही किया जा चुका है, जिसने शुष्क गाटी को क्रसी के स्वर्ग में बदल दिया था इन नहरों के अवसेश अब भी मिलते हैं, हालांकि उनका ज्यादातर हिस्सा मिट्टी से बढ़ा है कुछ का आकार तो इतना बड़ा है कि अगर उनमें पानी नए हो, तो एक दरजन घोड़े एक साथ दोड़ सकते हैं आकार में वे कोलोरोडो और यूटा की सबसे बड़ी नहरों से भी जादा बड़े हैं गाटी की भूमी को सिंचित करने के अलावा, बेविलोन के इंजिनियरों ने एक और बड़ी योजना पूरी की, एक व्रहद ड्रेनेज सिस्टम द्वारा, उन्होंने यूकरेटस और टिग्रिस नदियों के मुहनों की दलदली जमीन के एक बड़े टुकडे का पानी निका पर थी, हेरोडोटस एसे इकलोती बाहरी विक्ती है, जिनके द्वारा लिखा गया बेविलोन का वर्णन उपलवद है, उन्होंने शहर का चितरात्मक वर्णन किया है, और नागरिकों की ऐसा मन्य परंपराओं का उलेख भी किया है, उन्होंने यहां की भूमी की उलेखनि उपजवक्षमता का उलेख किया है, और इसके द्वारा उत्पन गेहुं तथा जो की परचूर फचल का भी, बेविलोन का वैबव दुनजा पड़ चुका है, परंतु इसका ज्यान अब भी सुरक्षित है, इसके लिए हम इसके रिकार्ड रखने के तरीके के वहाबरी हैं उस प्राचिन यूग में कागज का आविशकार नहीं हुआ था, इसके बजाए वे गिली मिटी पर लिखते थे, पूरा लिख लेने के बाद मिटी को आग में पकाया जाता था, ताकि वहस सक्त हो जाए, आकार में ये मरदा पत्र 6-8 इंच के लगबग होते थे, इनकी मोट दंच कताई, कवीताई, इतिहास, राजाग्या, देश के कानून, जायदाद के दस्तावेद, प्रोमीसरी नोट और यहां तक की पत्र भी लिखे जाते थे, जिनें संदेश वहाग दूसरे शेहरों तक पहुंचाते थे, इन मरदा पत्रों से हमें इन लोगों के अंतरंग और विक्तिकत मामलों के जानकारी मिलती है। बेविलोन का एक उलेख ने आस्चरिय शेहर के चारों तरफ की विशाल डिवारें थी। प्राचिन लोग उन्हें मिसर के पिरामिडों की तरह ही दुनिया के साथ आस्चरियों में से एक मानते थे। वर्नन के आधार पर यह अनुमान लगाया जाता है कि इनकी उंचाई 50-60 फूट के बीच होगी। जिसमें बाहरी और जली हुई इंटे थी और पानी की गहरी खंदक बनाकर सुरक्षा का अतिरिक्त प्रबंद किया गया था। बादवाली मशुहूर दिवारें लगवग 600 इस्वी पूरु में समराट नाबो पोलेंजर ने बनवाना शुरू की थी। उसने इतने बड़े पैमाने पर दिवारों के पूर्ण निर्मान की योजना बनाई थी कि वह इसे अपने जीवन काल में पूरा नहीं करवा पाया। यह काम उसके पूत्र नेबू शैद नेजर ने पूरा किया जिसका नाम बाईबल के इतिहास में पाया जाता है। इन बादवाली दिवारों की उन्चाई और लंबाई ए विस्वस्निय थी। विस्वस्निय सुत्रों के अनुसार वे 160 पूट उन्ची थी यानि किसी आधुनिक ओफिस की 15 मंजली इमारत बराबर उन्ची। इनकी कुल लंबाई 9 से 11 मिल के बीच होगी। दिवारों का उपरी हिस्सा इतना चोड़ा था कि 6 गोडों का रत उस पर आसानी से चल सकता था। इस विराड तंतर का बहुत कम आवसेश मिला है। सिर्फ दिवार और खंदक बचे हैं। प्रकरति के कहर के अलावा अरव वास्यों ने इसकी इंटे निकाल ली। ताकि उनका प्रियोग करके दूसरी जगे पर इमारत बना सकें। इस तरह ये दिवारे अब पूरी तरह से नश्ट हो चुकी है। बेविलोन की दिवारों पर लगबग हर विजेता की सेना ने आकर्मन किया। बहुत से राजाओं ने बेविलोन की गहराबंदी की परन्तु उन्हें हमेशा ऐस पलता ही हात लगी। उस समय की आकर्मन कारी सेनाओं को हमें कम नहीं आकना चाहिए। इतिहासकार बताते हैं कि उन में आम तोर पर दस अजार गुरसबार, 25 अजार रत, पैदल सैनिकों की 12 सो रेजीमेंट होती थी जिन में से हर रेजीमेंट में 1000 सैनिकों होते थे। अक्सर युद्ध के सामान और रास्ते में सेना के बोजन की विवस्ता करने में दो तिन साल की तैयारी की जरूरत पड़ती थी बेबिलोन का शहर किसी आधुनिक शहर की तरह विवस्तिता यहां पर सड़कें और दुकाने थी फेरी वाले अपना सामान रियाइसि इलाकों में बेचा करते थे पुजारी बहुवे बंदेरों में पूजार अरजना करते थे शहर के भीतर शाही महलों के लिए एक आंतरिक पर कोटा था जिसकी डीवारें शहर की दीवारों से भी उंची होती थी बेविलोन के निवासी कलाओं में निपूंट थे इन में स्थापत्यकला, चितरकार, बुनाई, सोने का काम और धातू के हतियारों तथा क्रिशी उक्रणों का निर्मान पर मुक थे उनके आभोशन निर्मातों के बनाई अधिकांस आभोशन कलात्मक थे आभोशनों के बहुत से नमूने बेविलोन के अमीर नागरिकों की कबर में से मिले है और संसार के सीरसस्त संग्रालियों में देखने के लिए रखे गए है जब बाकी की दुनिया पथर की नोक वाली भाडियों से पेड काट रही थी या पत्थर की नोक वाले भालों से शिकार कर रही थी और तीरों से लड़ रही थी तब बेविलोन के निवासी धातू की कुलाडियों, भालों और तीरों का प्रियोग कर रहे थे बेविलोन के लोग चतुर फाइनेंसर और व्यापारी थे उपलब्द परमानों के आधार पर वे धन के मूल आविशकारक थे और इसका आदान परदान करते थे इसके अलावा वे प्रोमिसरी नोट्स और जाइदात के लिखित ताइल्स के भी आविशकारक थे बेविलोन में शत्रू सेनाएं 540 इस्वी पूरू तक कभी प्रिवेश नहीं कर पाई जब शत्रू सेनाओं ने नगर में प्रिवेश किया तब भी वे दिवारों को नहीं जीत पाई बेविलोन के पतन की कहानी बहुत ऐसा मन्य है उस समय के महान विजेता साइरस ने बेविलोन पर हमला करने की योदना बनाई वहे इसकी अजे दिवारों को जीतना चाहता था बेविलोन के समराट नेबोनीडस के सलाकारों ने उसे सला दी कि वहे शहर की गहराबंदी होने का इंतजार ने करे बलकि शहर से बाहर निकल कर साइरस का मुकावला करे इस युद में बेविलोन की सेना पराजित हो गई और शहर चोड़ कर भाग गई इसके बाद साइरस शहर के कुले द्वार से गुसकर बेविलोन में दाखिल हुआ और उसने बिना किसी परतिरोद के शहर पर कबजा कर लिया इसके बाद शहर की शक्ती और परतिस्टा धीरे धीरे कम हो गई जब तक कि कई सद्यों में यह शहर पूरी तरह विरान नहीं हो गया इसे हवाओं और तूफानों के लिए छोड़ दिया गया ताकि वे एक बार फिर इसे रेगिस्तानी मिट्टी से ढंक दें जिससे यह मूलते बना था बेविलोन मिट्टी में मिल चुका है अब इसका पुनुरत थान कभी नहीं हो सकता परंतु सब्धेता इसके बहुत रिनी है समय ने इसके मंदिरों के गरविली दिवारों को मिट्टी में मिला दिया है परंतु बेविलोन का ग्यान आज भी कायम है झाल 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 झाल